हेलो एवरीवन, नमस्कार, आप सबका welcome है let's crack U P S C C S E में। मैं Lalit Yadav अपनी M Laxmikanth की नेक्स्ट क्लास में आप सबका welcome करता हूं। और आज की क्लास में हम Citizenship M Laxmikanth का जो चैप्टर नंबर सिक्स है Citizenship, और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है क्योंकि हाल फिलहाल में रिसेंटली आप देखोगे बहुत सारी ऐसी चीज़ें रहीं जिनको लेकर के Citizenship का इशू बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड रहा। फिर चाहे वो सी डबल ए का इशू हुआ हो, उसको लेकर के दिल्ली में, वेस्ट बंगाल में और इंडिया के बहुत सारे एरियाज में प्रोटेस्ट उसके अगेंस्ट हुआ हो, तो उन सब चीज़ों को देखते हुए इंडिया में Citizenship का जो चैप्टर है रिसेंट फ्यूचर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मे बी ट्वेंटी ट्वेंटी वन या ट्वेंटी टू के लिए तो सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं अगर पॉलिटी के कोई, तो वो Citizenship उनमें से एक है। यहाँ से क्वेश्चंस जो हैं आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों में ही आने हैं, आने की पूरी की पूरी पॉसिबिलिटी जो है वो रहने वाली है। ठीक है, तो आप सब लोग इसको ध्यान से पढ़ना है, शेयर करना है, ठीक है, लाइक शेयर करते हुए चले जाना है। चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं। जितने भी नए दोस्त जुड़े हैं, आ, आ, आपको इसमें कुछ बेसिक चीजें मेरे को बतानी है, एक मिनट दीजिए। आप में से कोई भी दोस्त अगर मेरे बारे में नहीं जानता है तो मेरा नाम Lalit Yadav है और मैंने डबल एम ए किया है लोक प्रशासन, public administration and political science से, गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूं, B Ed C TET qualified है, एमफिल किया है, गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं, पीएचडी सबमिटेड है, six time NET J R F qualified है, political science and public administration दोनों से। आपको अगर पीडीएफ चाहिए, क्लास का नोटिफिकेशन चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। वहां से आपको सारी की सारे पीडीएफ और सारे की सारी चीजें रेगुलर आपको मिलती रहेंगी। क्लास का नोटिफिकेशन भी वहां पर अवेलेबल है। आप अगर कंप्लीट यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, बेसिक टू एडवांस, एकदम बिल्कुल जीरो से और स्टेप बाय स्टेप बेस्ट तैयारी करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपका रिजल्ट जो है वो हो जाए, तो उसके लिए आप अनअकैडमी के जो सारे टॉप एजुकेटर्स हैं उन सबकी प्रॉपर क्लासेस सिलेबस के अकॉर्डिंग अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन वाले प्लेटफॉर्म पर अवेल कर सकते हैं, वहां पर आपको मिल जाएंगी। सबसे अच्छी क्वालिटी ये है कि हर सब्जेक्ट का जो बेस्ट फैकल्टी है वो वहां पर अवेलेबल है। इंडिया की जितनी भी टॉप फैकल्टीज है वो सारी की सारी अनअकैडमी पर आपको मिलेंगी, तो आप हर किसी की क्लास को एक्सेस कर सकते हैं, सभी टीचर्स की क्लास को आप देख सकते हैं।
अभी अनअकैडमी पर बहुत सारे ऑफर्स आप देखेंगे जो अवेलेबल हैं, ऑफर्स चल रहे हैं फिफ्टींथ अगस्त को लेकर के। तो जैसे फॉर एग्जांपल आपको मेंस तक का एक्सटेंशन मिलता है, अगर आप वन ईयर का यूपीएससी का कोई भी कोर्स ज्वाइन करते हैं तो मेंस तक का आपको एक्सटेंशन मिलेगा नेक्स्ट ईयर के। साथ ही आप अगर टू ईयर का कोर्स ज्वाइन करते हैं या थ्री ईयर का प्लस वाला कोर्स ज्वाइन करते हैं तो अनअकैडमी आपको वन ईयर एक्स्ट्रा फ्री में प्रोवाइड करता है। यानी कि टू ईयर का कोर्स ज्वाइन करेंगे तो third year free, fourth three year का कोर्स ज्वाइन करेंगे तो फोर्थ ईयर आपको फ्री मिलता है। वो अनअकैडमी की तरफ से श्योरिटी है कि या तो आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा इस टाइम पीरियड में, नहीं तो अनअकैडमी आपको आगे कंपनसेट करेगा एक और साल की फ्री क्लासेस देख करके, ताकि आप अपना रिजल्ट जो है वो क्रैक कर सके, रिजल्ट जो है निकाल सके। साथ ही अनअकैडमी से आपको कंप्लीट नोट्स भी अवेलेबल होते हैं, पीडीएफ में भी नोट्स अवेलेबल होते हैं। साथ ही आपको बुक्स जो हैं वो भी अनअकैडमी आपको प्रोवाइड करती है, आपके घर पर, आपके हाउस तक सारे के सारी बुक्स जो है वो पहुंचा दी जाती हैं। तो उसको बिल्कुल सभी लोग ध्यान में रखना है, ठीक है। hindi इंग्लिश दोनों में आपको मिल जाएंगे। तो बेनिफिट बहुत है कोर्सेज के। जब भी आप कोर्स ज्वाइन करें तो कॉम्बो कोर्स ज्वाइन करना, अभी बहुत अच्छा खासा डिस्काउंट हो रखा है कॉम्बो कोर्स पर। वन ईयर, टू ईयर और थ्री ईयर की ये प्राइस है, जीएस और ऑप्शनल दोनों को कंबाइंड मिला करके। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, बेनिफिट उठा सकते हैं। रेफरल कोड याद रखिएगा L Y L I V E, इस रेफरल कोड को अप्लाई करके ही आपको कोर्स ज्वाइन करना है। इसको अप्लाई करेंगे तो फीस में डिस्काउंट भी होगा और आपको एग्जाम पास होने तक प्रॉपर मेरी पर्सनल गाइडेंस भी मिलने वाली है। अभी नए ऑप्शनल जो है इलेवंथ अगस्त से स्टार्ट हो रहे हैं, कुछ एटीन्थ अगस्त से स्टार्ट हो रहे हैं। बेस्ट बेस्ट टीचर्स के सारे ऑप्शनल्स आ जाएंगे। ट्वेंटी बुक का सेट आपके पास घर पर पहुंचा दिया जाएगा। इसके अलावा आपको एक्स्ट्रा कुछ भी पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी अगर आप ये बुक्स रीड करते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग। बेस्ट बुक्स हैं जो अनअकैडमी ने रेडी किए। आप लोन पर भी अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको को लगता है कि आप वन टाइम पेमेंट नहीं कर सकते हैं तो अनअकैडमी से सब्सक्रिप्शन के लिए एजुकेशन लोन प्रोवाइड होता है, वो ले सकते हैं। उससे आप मंथली बेसिस पर आप पेमेंट कर पाएंगे और कोई फीस एक्स्ट्रा चार्ज उसका नहीं होता है, कोई हिडन चार्ज नहीं होता है, बहुत जल्दी अप्रूवल भी हो जाता है। तो उसका प्रोसीजर जानना है तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। अनअकैडमी का खुद का टेलीग्राम चैनल है जो उन्होंने बना करके दिया है, उसको ज्वाइन कीजिए। वहां पर आपको मेरी डिटेल्स मिल जाएंगी, पर्सनल डिटेल्स, तो डायरेक्ट मेरे से कॉन्टेक्ट कर लीजिएगा, मैं आपको सारी प्रोसीजर इसका समझा दूंगा, आपके लिए करवा देंगे। लोन के लिए भी आपको एक कोड लगाना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा L Y L I V E, ये रेफरल कोड आपको हमेशा अप्लाई करना है। हर संडे को आप स्कॉलरशिप टेस्ट इस रेफरल कोड से L Y L I V E ये अप्लाई करके फ्री में स्कॉलरशिप टेस्ट ग्यारह बजे हर संडे को कॉम्बैट में प्ले कर सकते हैं। आपको बहुत सारे प्राइजेस यहाँ से मिल जाएंगे।
नए बैच जो है इलेवंथ अगस्त से स्टार्ट हो रहे हैं, hindi इंग्लिश bilingual, तो इंडिया के सभी फैकल्टीज की, टॉप फैकल्टीज की सारी क्लासेज आपके लिए अवेलेबल हो जाएंगी। इसके लिए आपको करना क्या होगा, अनअकैडमी का लर्निंग ऐप आपको इंस्टॉल करना है मोबाइल में, यूपीएससी सीएससी का गोल आपको सेलेक्ट करना है और फिर ये गेट सब्सक्रिप्शन जो ग्रीन कलर में ना, इस पर आपको टच करना है। तो आपके सामने इस तरीके का एक स्ट्रक्चर ओपन हो जाएगा। अनअकैडमी पर दो टाइप के कोर्सेज हैं, एक प्लस और एक आइकोनिक। दोनों में सारी चीजें सेम है। आइकोनिक में दो फैसिलिटीज आपके लिए एक्स्ट्रा हैं। फॉर एक एग्जाम्पल, एक आपको अनअकैडमी से पर्सनल मेंटर जो है वो प्रोवाइड किया जाता है, जो आपको गाइड करता है। साथ ही आपको आंसर राइटिंग वहां पर एक्स्ट्रा मिलती है, जो थ्रू आउट आपकी जर्नी में आपको हेल्प करती है। ठीक है, तो आंसर राइटिंग करेंगे, मेंस में अच्छा नंबर आएगा। तो उसकी फीस थोड़ी सी ज्यादा है। तो ये केवल जीएस के कोर्स की फीस है जो यहाँ पर देखेंगे, इनमें ऑप्शनल ऐड करने पर फीस थोड़ी सी ज्यादा हो जाती है। हाँ, अगर आपको डिस्काउंट चाहिए, मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट, तो आप ये रेफरल कोड प्लीज अप्लाई कीजिएगा, एल वाई लाइव। इस कोड को अप्लाई करने से आपको फीस में डिस्काउंट हो जाएगा टेन परसेंट। याद रखिएगा referral code L Y L I V E, यही रेफरल कोड आपको अप्लाई करना है, फीस में टेन परसेंट डिस्काउंट और हमारी पर्सनल गाइडेंस के लिए। और मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को वन ऑन वन गाइड करता हूं, पर्सनली गाइड करते हैं। इसी चीज की रिक्वायरमेंट भी है एग्जाम पास करने के लिए कि टीचर के साथ डायरेक्ट आपका संपर्क रहे, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट रहे, टीचर अवेलेबल रहे, उनसे जब भी आपकी कोई प्रॉब्लम हो, स्ट्रेटेजी से रिलेटेड हो, कुछ भी गाइडेंस चाहिए तो आप उनसे बात कर सकें। तो इस तरीके की फैसिलिटीज आपको अवेलेबल होंगी अगर आप अनअकैडमी पर जब कोर्स ज्वाइन करेंगे ना और ये रेफरल कोड लगाएंगे। याद रखिएगा रेफरल कोड में यही लगाना है, अप्लाई करना है। क्लासेस सभी टीचर्स की मिलेंगी, रेफरल कोड इसको अप्लाई करना, गाइड मैं आपको कर दूंगा प्रॉपर, बिल्कुल एग्जाम पास होने तक, without manager, without assistant, assistant के, है ना। नॉर्मली आप सब जब भी बात करते हैं तो आपके मैनेजर असिस्टेंट से आपकी बाकी जगह पर बात होती है, लेकिन यहाँ पर जब आप कॉल करेंगे तो आपकी डायरेक्ट बात मेरे से होगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर मेरे भी मैनेजर हैं, तो वो वहां पर पीडीएफ के लिए या बाकी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन फीस वगैरह के लिए, तो वो वहां पर आपको गाइड करते हैं, वो हेल्प करते हैं। लेकिन अगर कॉल करते हैं तो डायरेक्ट आपके कॉन्टेक्ट जो है मेरे से ही होता है। तो इसलिए जरूरी है कि टीचर के साथ जुड़े, कॉन्टेक्ट में रहे, तो उसके लिए बेनिफिट होगा कि आप L Y live code apply करें तो आप डायरेक्ट कॉन्टेक्ट आपका मेरे साथ रहेगा। सेम ऑप्शनल अगर आप सेपरेटली ओनली ऑप्शनल लेना चाहते हैं तो you can go for that also, apply L Y live code for discount here also. ये मेरे ऑप्शनल कोर्सेज हैं, पीएसआईआर और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में जल्दी स्टार्ट करने वाला हूं, तो जब भी आप ज्वाइन करें। स्पेशल क्लासेस में मैंने एमसीक्यू करवाए हैं, टोटली एमसीक्यूज जो है पॉलिटी के वन थाउजेंड एमसीक्यूज जो है मैं कंप्लीट करवा चुका हूं। स्पेशल क्लासेस अनअकैडमी का एक फीचर होता है स्पेशल क्लास, फ्री क्लासेस होती है, उसमें आप एमसीक्यू से अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं, टेस्ट देख सकते हैं आप, अपना टेस्ट आपको मिलेगा कि आपको पता चल जाएगा कि आप कितने करेक्ट आंसर है आपके, कितने रॉन्ग आंसर हैं, तो वो बेस्ट है, वो ज्वाइन कर सकते हैं, उसको देख लीजिएगा। और आने वाले टाइम में वहां पर और भी मेरी बहुत सारी क्लासेस अवेलेबल होने वाली हैं, तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। उसमें भी फ्री के लिए एल वाई लाइव कोड आपको अप्लाई करना है। चलिए जी, तो आज की क्लास जो है वो स्टार्ट करते हैं। जो मेन क्लास है हमारी आज की, उसके ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं कि क्या है Citizenship.
और किस तरीके से वर्क करता है और क्यों Citizenship का इशू जो है वो इतना इंपॉर्टेंट है, नागरिकता। ठीक है, चलिए जी, तो लाइक शेयर करते हुए आ जाइएगा जितने भी दोस्त हैं। आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी जानकारी चाहिए, कोई भी चीजें जाननी है तो क्लास के एंड में कमेंट करिएगा, क्लास के बीच में नहीं। क्लास के एंड में कमेंट करेंगे, लास्ट में आपको सब चीज़ों का जवाब मिलेगा। अभी जिस क्लास के लिए आए हो उस क्लास के ऊपर फोकस करो, उसको कर लो, ठीक है, सारी चीजें हो जाएंगी। लाइव क्लास में रहा करो, लाइव क्लास में नहीं रहोगे, पुरानी क्लासेस देखने के चक्कर में रहोगे तो उनका कोई भी श्योरिटी नहीं है कि वो परमानेंट रहती हैं कि नहीं रहती हैं, क्योंकि बहुत सारी पॉलिसीज जो हैं अलग अलग इंस्टीट्यूट की अलग अलग चेंज होती रहती है। तो इसलिए फोकस करना है कि लाइव क्लास में रहें ताकि आप क्लास मिस ना करें, कॉन्सेप्ट मिस ना करें, और आपके जो डाउट्स हैं वो लाइव क्लास में ही सोल्व होंगे। क्लास के एंड में मैं आपके सारे डाउट्स लूंगा जो भी आपके डाउट्स हैं। तो चलिए क्लास स्टार्ट होने से पहले हाउस the जोश, कैसा है भाई जोश? हाउस the जोश, जोश है कि नहीं? जिंदा है, हाई है कि नहीं? लाइक शेयर करते हुए आना है, ठीक है, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इसको लाइक शेयर करना है और जोश के साथ स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो Citizenship की बात करते हैं, नागरिक की बात करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये आता है कि भाई city why citizenship, citizenship requirement required क्यों है, जरूरी क्यों है? इंसान है, सारे के सारे ह्यूमन बीइंग है, है ना, सभी के पास सेम ही चीजें हैं, दो हाथ हैं, आंख है, नाक है, कान है, बॉडी है, ठीक है। तो ऐसे में अलग अलग कंट्रीज जो हैं वो Citizenship के ऊपर इतना फोकस क्यों करती हैं, नागरिकता के ऊपर इतना ज्यादा क्यों वैल्यू दिया जाता है? कोई एक ऐसी क्यों नहीं होता कि पूरे वर्ल्ड में जितने भी ह्यूमन है उन सभी को कॉमन पूरे वर्ल्ड का सिटीजन अनाउंस कर दिया जाए? क्या रीजन है कि हर कंट्री के लिए एक अलग से सेपरेट Citizenship के रूल्स होते हैं? तो उसको समझिए। पूरे वर्ल्ड में हर कंट्री है, हर कंट्री ये चाहती है कि उसका स्ट्रक्चर जो है, उसके जो सिटीजन है उनके लिए कुछ स्पेशल फैसिलिटीज अवेलेबल हो, ताकि वो अपना मान सके उस एरिया को, उनके उसके प्रति समर्पित रह सके, ठीक है, उनके लिए बिल्कुल कमिटेड रह सके, उनके लिए वर्क कर सके, उसको आगे ले जा सके, ठीक है, एक समर्पण का भाव, एक देशभक्ति का भाव, वो चीजें रह सके। तो इन सब चीजों को देखते हुए हर जो कंट्री है वो अपने अपने सिटीजन्स के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजन करते हैं। इसीलिए Citizenship इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि अगर आप सिटीजन हैं किसी कंट्री के तो उस कंट्री में आपको स्पेशल राइट्स मिलते हैं, कुछ स्पेशल पावर्स मिलती हैं। अगर आप सिटीजन नहीं है तो उस कंट्री के अंदर आपको स्पेशल पावर्स और वो स्पेशल राइट्स अवेलेबल नहीं है, और विदाउट उन स्पेशल पावर उन उन स्पेशल राइट्स के आप ओवरऑल एज ए ह्यूमन अपना डेवलपमेंट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो जब भी Citizenship की हम बात करते हैं तो दो तरीके के लोग भारत में होते हैं। Like any other modern state, India has two kind of people, first citizen and दूसरा एलियंस।
अब ये एलियन वो वाले एलियन मत समझना जो हॉलीवुड की फिल्मों में आप देखते हो, जो यू एस ए की फिल्मों में आपको एलियंस दिखाते हैं, है ना, अलग अलग कंट्री से जो अलग अलग प्लेनेट से आते हैं और आकर के अटैक करते हैं। सब का अटैक यू एस ए पर ही होता है क्योंकि यू एस ए ही फिल्म बनाता है हॉलीवुड की, तो जितना भी अटैक दिखाता है सारा अटैक यू एस ए में ही दिखाते हैं, है ना, कि थोर आ गया, लोकी आ गया, थानोस आ गया, वगैरह वगैरह वगैरह, इस तरीके के। तो यहां पर एलियन का मतलब वो वाले एलियन नहीं है। इंग्लिश में जो विदेशी हैं, जो फॉरेनर है, जो किसी कंट्री के सिटीजन नहीं है, उनको हम एलियन बोलते हैं। ठीक है, सिंपल सा वर्ड है। कोई भी ऐसा person, any person who is not a citizen of India, है ना, is called alien. उनको हम एलियन बोलते हैं, विदेशी बोलते हैं, फॉरेनर बोलते हैं। तो अब दो तरीके के लोग हैं। सिटीजन्स कौन है इसको भी समझिएगा जब भी हम बात करते हैं, ठीक, कि citizens are full members of the Indian state and owe allegiance to it, they enjoy all civil and political right. सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि नागरिक जो है वो भारत के पूर्ण सदस्य हैं और उनके पास कंप्लीट पूरे सिविल और पॉलिटिकल राइट्स जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है वो सारे के सारे राइट्स उनके लिए एप्लीकेबल होते हैं, उनको अवेलेबल होते हैं, वो उनको एंजॉय करते हैं, उनके साथ किसी भी चीज में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है। ठीक है, सारे के सारे राइट्स जो कॉन्स्टिट्यूशन ने बनाया। और जो एलियंस हैं, जो विदेशी हैं, aliens on the other hand are the citizens of some other state and hence do not enjoy all the civil and political right. वो दूसरे देश के नागरिक हैं, विदेशी हैं, तो उनको इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन ने जितने भी प्रोविजंस हैं वो सारे के सारे, all provisions are not applicable for them. अब आप कहोगे सर ऐसा क्यों? तो थोड़ा तो डिफरेंशिएट करेगा, करना पड़ेगा ना भाई। कोई भी इंडिया का सिटीजन है वो इंडिया के लिए कमिटेड क्यों रहेगा? केवल इंडिया में ऐसी क्या फैसिलिटी मिलेगी कि वो इंडिया में ही रहे, किसी दूसरी जगह पर नहीं जाए? इंडिया के लिए एकदम बिल्कुल जिसको बोलते हैं देशभक्ति की भावना से रहे, वेलफेयर की भावना रहे, फ्रेटर्निटी की भावना रखे, है ना, वो फीलिंग के साथ, उस सेंस के साथ रहे। तो उसका रीजन ये है कि उसको यहां पर कुछ स्पेशल पावर्स, कुछ स्पेशल राइट्स अवेलेबल हैं तो वो रहेंगे। ठीक है, अगर हम फॉरेनर्स को भी इस तरीके से देने लग जाएंगे ये इक्वल राइट्स जो हम बात करते हैं, सारे के सारे पॉलिटिकल और सिविल राइट इक्वली हम फॉरेनर्स को भी दे देंगे, एलियंस को भी दे देंगे, तो फिर इंडियन का, या हम जिसको बोलते हैं इंडियन, उस सेंस को भी मतलब हम कंटिन्यू नहीं रख पाएंगे, वो सेंस ही खत्म हो जाएगी। इंडियननेस की जो सेंस है वही समाप्त हो जाएगी। कोई भी आएगा इंडिया में आएगा, किसी भी तरीके की एक्टिविटी करेगा, है ना, इंडिया के अगेंस्ट बोलेगा, इंडिया की इंटीग्रिटी के अगेंस्ट जाएगा, कोई भी काम करेगा, और हम उनको रिस्ट्रिक्ट भी नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि हमने उनको इक्वल राइट्स दे दिए।
तो इसलिए इंडिया जो है डिस्क्रिमिनेट करता है इंडियन सिटीजन्स और जो एलियंस है, जो फॉरेनर्स है, उन दोनों के बीच में, ठीक है, ताकि केवल जो इंडियन लोग हैं उनको हम कुछ एक्स्ट्रा राइट्स दें, फॉरेनर्स है उनको भी देते हैं कुछ राइट्स, लेकिन कंप्लीट सारे राइट्स नहीं मिलते। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो बहुत सारे फंडामेंट कैटेगरीज होती हैं एलियंस की भी अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो जो विदेशी नागरिक हैं, एलियंस हैं, उनको भी हम टू कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, एक फ्रेंडली एलियंस और दूसरे एनिमी एलियंस, ठीक है, एक जिसको बोलते हैं विदेशी मित्र और एक विदेशी शत्रु। अब ये फ्रेंडली एलियन और एनिमी एलियन, इसका मतलब ये मत समझना कि इसमें भी जैसे फिल्मों में दिखाते हैं, हॉलीवुड की फिल्म्स में आप देखते हो कि थोर वो फ्रेंडली एलियन होता है, है ना, लोकी वो एनिमी एलियन होता है, इस तरीके के नहीं। इसका मतलब ये है सिंपल सा कि भाई जिन कंट्रीज के साथ हमारे रिलेशन अच्छे हैं तो उन कंट्रीज के जितने भी सिटीजन हैं वो हमारे फ्रेंडली एलियन हैं, ठीक है, वो हमारे मित्रता पूर्वक विदेशी हैं, दोस्त विदेशी हैं। और जो ऐसी कंट्रीज जिनके साथ हमारी वार होती है, लड़ाई होती है, झगड़ा होता है, जो हमें पसंद नहीं करते, है ना, जो हमें खत्म करना चाहते हैं, डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं, ऐसी कंट्रीज के सिटीजन, उनको हम क्या बोलते हैं? एनिमी एलियंस, विदेशी शत्रु, ठीक है। जैसे friendly friendly aliens are the subject of those countries that have cordial relation with India. जैसे अगर फॉर एग्जांपल हम बात करें नेपाल, फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं यू एस ए, फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया, जापान, तो ये फ्रेंडली एलियंस हो गए, ठीक है। Enemy aliens on the other hand are the subjects of that country that is at war with India, they enjoy lesser rights. War किससे? जैसे पाकिस्तान, ठीक है, चाइना, ठीक है, तो मोस्टली हम पाकिस्तान को एनिमी एलियन के रूप में रखते हैं उनके सिटीजन्स को, क्योंकि उनके साथ हमेशा हमारे जो संबंध है, हमारे रिलेशन जो है वो अच्छे रहे नहीं, लगातार जो है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हमारी होती रही है। तो अब ऐसे में जो फॉरेनर लोग इंडिया में आएंगे तो ऐसी कंट्री जिनके साथ हमारे रिलेशन अच्छे हैं उनके सिटीजन अगर इंडिया में आएंगे तो हम उनका welcome करते हैं, मोस्ट welcome, आओ, अतिथि देवो भवो, है ना, पधारो हमारे देश, तो उस तरीके की चीजें होती हैं। उनको हम बहुत सारे राइट्स भी देते हैं क्योंकि हमें पता है कि उनके साथ हमारे रिलेशन अच्छे हैं, तो इनके सिटीजन्स जो हैं वो भी हमारे इंडिया के अगेंस्ट में जाकर के कोई भी वर्क नहीं करेंगे, इंडिया के साथ ही रहेंगे, सपोर्ट में रहेंगे। लेकिन अगर वार चल रही है, युद्ध चल रहा है, लड़ाई चल रही है पाकिस्तान के साथ, ऐसे में पाकिस्तान के सिटीजन इंडिया में आया घूमने के लिए, तो आप उसको क्या राइट, इक्वल राइट दोगे जो दूसरी कंट्रीज के सिटीजन्स को देते हैं? नहीं दे सकते। अगर आप उनको इक्वल राइट दोगे तो वो तो यहां पर हो सकता है जासूसी करने लग जाए, स्पाइंग करने लग जाए, हो सकता है कि इंडिया के अगेंस्ट यहां पर बहुत सारी चीजें मूवमेंट चलाने में उसमें उसका रोल प्ले करने लग जाए, ठीक है। तो उनकी एक्टिविटीज को रिस्ट्रिक्ट करना जरूरी होता है। तो उन एक्टिविटीज को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए हम उनको क्या करते हैं, कम राइट्स देते हैं। They enjoy enjoy lesser rights and the friendly aliens than the friendly aliens. Example, they do not enjoy protection against arrest and detention, article twenty two. ठीक है, गिरफ्तारी और नजरबंदी के खिलाफ आर्टिकल बाईस आपको राइट देता है ना कि भाई आपको अगर अरेस्ट किया जा रहा है तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको नियरेस्ट मैजिस्ट्रेट के पास आपको आपकी बॉडी के साथ आपको वहां पर प्रेजेंट किया जाएगा। आपको रीजन बताना होगा कि भाई वाई आपको गिरफ्तार क्यों किया गया। आपको डिटेंशन में अगर आप रख रहे हैं, प्रिवेंटिव डिटेंशन में आपको नजरबंद, आपको हाउस अरेस्ट अगर कर रहे हैं तो आपको उसका रीजन बताते हैं कि भाई क्यों कर रहे हैं। अगर आप एलियन, एनिमी एलियन है तो ये सारी की सारे राइट्स आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होते हैं। आपको किसी भी टाइम, एनी टाइम, बिना विदाउट एनी रीजन इंडिया में आपको अरेस्ट किया जा सकता है। अगर पाकिस्तान का कोई सिटीजन आ रखा है और इंडिया और पाकिस्तान के बीच में डिस्प्यूट है, कोई वार है, एग्रेशन हो रहा है, तो उस टाइम इंडिया के पास राइट है कि वो पाकिस्तान के किसी भी सिटीजन जिसके ऊपर इंडिया को लगता है कि भाई he can be और she can be potential या पॉसिबल स्पाई है ना, और possible threat to Indian security, तो वो उनको अरेस्ट कर सकते हैं without any notification, without any reason, without any giving any reason assistance के उसको अरेस्ट कर सकते हैं, पूछताछ कर सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं। तो इस तरीके के राइट्स जो ये रिस्ट्रिक्शन है ना वो लगाते हैं हम उनके ऊपर। अब कुछ और चीज है जो आपको इंडियन होने पर बहुत बेनिफिट देता है, एक्स्ट्रा बेनिफिट। आपको लगेगा अब आखिरकार हम जब इंडियन हैं, हमारे इंडिया में फंडामेंटल राइट्स हैं और भी बहुत सारी चीजें हैं, वो तो हम सब दूसरों को देते ही हैं, ठीक है, इंडिया को भी देते हैं, दूसरों को भी देते हैं, फॉरेनर्स को भी देते हैं। तो इंडियन होने का क्या फायदा है? ऐसे कौन से राइट्स हैं जो केवल इंडियन सिटीजन्स जो हैं उनके लिए हैं? तो आप देखिएगा कॉन्स्टिट्यूशन के जो सबसे मेन मेन फीचर्स हैं उनका यूज केवल ओनली इंडियन सिटीजन्स कर सकते हैं। जैसे फंडामेंटल राइट्स की अगर हम बात करें तो पांच फंडामेंटल राइट्स हैं, है ना। There are far five fundamental rights which are available only for Indian citizens, ठीक है। सबसे पहले right against discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ, है ना, धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव के विरुद्ध। इसका मतलब यह है कि अगर आप किसी पब्लिक प्लेस में जाते हैं, किसी भी पब्लिक प्लेस, तो वहां पर एंट्री आपकी रिस्ट्रिक्ट नहीं रहेगी। आप किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में सब एडमिशन लेना चाहते हैं, for example you want to do do a M B A degree from a government college, तो आपके पास अगर आप इंडिया के सिटीजन हैं तो इन बेसिस पर, इन ग्राउंड्स पर आपके साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा।
लेकिन अगर आप इंडिया के सिटीजन नहीं है, आप फॉरेनर हैं, एलियन हैं, तो आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जा सकता है, हम उनको मना कर सकते हैं। अगर कोई फॉरेनर है, कोई आ, आ, विदेशी है, ठीक है, कोई एलियन है, वो आता है इंडिया के अंदर और वो कहता है कि I want to do P H D in Sanskrit या I want to D do P H D in Indian culture and heritage, किसी भी इंडियन पॉलिटिकल स्ट्रक्चर या स्टडी करना चाहते हैं, मास्टर्स में सब एडमिशन लेना चाहते हैं किसी भी गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में, तो हमारे पास राइट है कि हम उनको मना कर सकते हैं, इनकार कर सकते हैं, ठीक है, उनको रिजेक्ट कर सकते हैं। We have the right. किस बेसिस पर? कि वो इंडिया का सिटीजन नहीं है, ठीक है। हाँ, ये अलग बात है कि हमारे पास ये भी राइट है कि हम उनको अलाउ कर दें। जैसे इंडिया में आप देखोगे ना कि जो बहुत सारी नेबरिंग कंट्रीज है उनके साथ हमारे अच्छे रिलेशन, हारमोनियस रिलेशंस के लिए हम उनको अलाउ करते हैं इंडिया में स्टडी करने के लिए, है ना, लॉन्ग टर्म वीजा भी प्रोवाइड करते हैं। लाइक अफगानिस्तान आप देखोगे, और जो मिडल एशिया के जितने भी देश हैं, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तिर्गिस्तान, इस टाइप के जो देश हैं, नेपाल, तो उनको जो सिटीजन है उनको हम इंडिया में इन्वाइट करते हैं, स्टडी करने का भी चांस देते हैं, खूब पढ़ाते हैं, रहने भी देते हैं, है ना, तो वो चीज होती है। लेकिन हम उनके साथ डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर इंडिया गेट पर जाने, इंडिया गेट पब्लिक प्लेस है, ठीक है, अगर आप इंडिया के सिटीजन हैं तो आपको वहां पर जाने से, आपको वहां पर एंट्री से आपको रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते कि आप किसी भी धर्म के हो, किसी भी रिलीजन, कास्ट, किसी भी उससे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप मान लीजिए यू एस ए से आए हैं यहां पर और इंडिया गवर्नमेंट को लगता है कि this person can be a spy और this person, इस इंसान के होने से इंडिया के सिक्योरिटी को थ्रेट हो सकता है, तो वो आपको इंडिया गेट पर एंट्री से रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। वो इंडिया गेट के पास जाने से पहले ही आपको रोक सकते हैं, आपको बोल सकते हैं कि no, you are not allowed here because you are foreigner, है ना, you are foreigner, you are alien, you have several rights in India but you don't have all the rights of which are enjoyed by Indian citizens. सारे के सारे राइट्स नहीं है। तो ये चीज आप उनके साथ कर सकते हो, इंडियन सिटीजन्स के लिए नहीं है, ठीक है। सेकंड चीज, right to equality of opportunity in the matter of public employment, article sixteen, सरकारी नौकरियों में समता का अधिकार, यह भी केवल इंडियन सिटीजन्स को ही अवेलेबल है, फॉरेनर्स को नहीं है। अब आप कहोगे कि सर इसमें क्या कर सकते हो, आर्टिकल सोलह कम से कम जॉब में तो राइट दे दो उनको। हमारे इंडियन लोग हैं वो भी तो फॉरेन में, अदर कंट्रीज में जाकर के जॉब करते हैं, बड़ी बड़ी जॉब करते हैं, है ना, साइंटिस्ट हैं, डॉक्टर हैं, मल्टी बिलियनर टाइप के लोग हैं, कंपनीज चलाते हैं, सी ई ओ हैं, पता नहीं क्या क्या। तो क्यों ना हम भी उनको यहां पर दें, राइट। आपके माइंड में आ सकता है, लेकिन ये चीज ध्यान रखिएगा कि अगर हम उनके साथ इस मामले में डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे, अगर ये आर्टिकल सोलह हम फॉरेनर्स को भी दे देंगे, तो भाई ऑलरेडी आपके पास गवर्नमेंट जॉब तो बहुत कम है, लिमिटेड सी है, कहां है इतनी ज्यादा लिमिटेड सी आती है। यूपीएससी के लिए सीट्स कितनी आई लास्ट टाइम? सेवन हंड्रेड फिफ्टी, यानी seven fifty to one thousand के अराउंड सीट्स हैं। अब उसमें भी आप अलाउ कर दोगे फॉरेनर्स को कि you can also enjoy this facility, है ना, you can also serve in India as a Indian government employee, तो वो लोग अगर आ गए तो नौकरी किसकी जाएगी, जॉब्स किसकी जाएंगी, किसका हक, किसका राइट उनके पास चला जाएगा? इंडियन सिटीजन्स का, आपका, है ना। अगर वो एप्लीकेबल कर देंगे तो सारे के सारे पाकिस्तान के, चाइना के, चाइना सोचो वो चाइना जान लगा देगा अपने सारे वहां पर लोगों को, जितने भी लोग हैं उनको पढ़ाने में, स्टडी कराने में, यूपीएससी की सिविल सर्विसेज की तैयारी करवाने में कि गो गो इन इंडिया, है ना, be a civil servant, be an I A S officer. और फिर उसके बाद किसके पास कंट्रोल रहेगा? उन्हीं के पास रहेगा, है ना। तो ये रिक्वायर्ड था, ये जरूरी था कि ये वाला राइट हम फॉरेनर्स को ना दें। तो एज ए इंडियन सिटीजन ये राइट केवल आपके पास रहेगा और किसी के पास नहीं है। तीसरा right, right to freedom of speech and expression, assembly, association, movement, residence and profession, article nineteen, यानी कि स्वतंत्रता, सम्मेलन, संघ, संचरण, निवास, व्यवसाय की स्वतंत्रता, ये भी आपके पास है। पांच फंडामेंटल राइट्स हैं, इनको याद रख लीजिएगा। Article fifteen, article sixteen, article nineteen, article twenty nine, article thirty, ये five fundamental rights, these are five fundamental rights which are available only for Indian citizens and not for alien और not for foreigners. ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको देखना है, और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहां से एमसीक्यूज में क्वेश्चंस आते हैं कि which are the fundamental rights are applicable for both Indian and foreigners, which are the uh, which of the following fundamental rights are available for only Indian citizens, और उसमें आपको ऑप्शंस अवेलेबल करा दिए जाएंगे। तो ऐसे आर्टिकल नाइन भी नाइनटीन भी उनको प्रोवाइड नहीं किया गया है। अब आर्टिकल नाइनटीन में तो ऐसा कुछ है नहीं कि वो आपका राइट आप ले लेंगे, है ना, ये तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, ठीक है, क्या है, स्पीच है, एक्सप्रेशन है, असेंबली है, एसोसिएशन का है, मूवमेंट का है। इसको भी हमने फॉरेनर्स को प्रोवाइड नहीं किया। इसके पीछे के भी कुछ रीजन है। इसका रीजन है क्या है समझिए। कोई भी फॉरेनर होगा तो वो किस कंट्री के लिए कमिटेड रहेगा? वो अपनी कंट्री, अपनी ओरिजिनल कंट्री जिसका वो सिटीजन है उसके लिए मोर कमिटेड रहेगा।
तो कभी भी कोई भी इशू होगा तो हर इशू में वो अपनी कंट्री को प्रायोरिटी पे रखते हुए उसको प्रायोरिटाइज प्रायोरिटाइज किया करेगा, प्रायोरिटी पे रखते हुए फिर अपने व्यू पॉइंट रखेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम इंडिया और पाकिस्तान के डिस्प्यूट को लेते हैं, हम पीओके फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं, अगर हम पीओके को ले लेते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है उसके ऊपर जब भी डिस्कशन करेंगे तो एज ए इंडियन हम ऑलरेडी हमेशा ये कहेंगे कि पाकिस्तान ने तो गलत तरीके से इलीगली उन्होंने उसके ऊपर कंट्रोल किया, ठीक है, P O K is our area, है ना, पाकिस्तान ने तो जबरदस्ती उस पर घुसपैठ करके कब्जा कर लिया। लेकिन अगर कोई पाकिस्तान का सिटीजन होगा तो वो ये कहेगा कश्मीर हमारा है, कश्मीर हम लेके रहेंगे, है ना, वो उनका अलग से वो रहेगा, वो इंडियंस को नीचे दिखाएंगे। तो सेम चीज है, अगर हम उनको ये राइट आर्टिकल नाइनटीन दे देंगे, freedom of speech expression, तो वो इंडिया में आएंगे और इंडिया में आकर के इंडिया के अगेंस्ट वो कुछ भी बोल देंगे और आप उसको गिरफ्तार भी नहीं कर पाओगे, अरेस्ट भी नहीं कर पाओगे, ठीक है। और हो सकता है कि उनकी स्पीच के कारण यहां पर राइट्स हो जाएं, दंगे हो जाएं, हिंदू मुस्लिम दंगे, सेंसिटिव इशू वो कर दे, ठीक है। हो सकता है कि फॉरेनर लोग यहां पर लोगों को इकट्ठा कर करके फिर एक इस तरीके का मूवमेंट चला ले इंडिया के अगेंस्ट ही, है ना। तो वो इंडिया की इंटीग्रिटी के अगेंस्ट होगा, इंडिया की सिक्योरिटी के अगेंस्ट होगा, इंडिया के नेशनल इंटरेस्ट के अगेंस्ट होगा। तो इसलिए आर्टिकल नाइनटीन हमने केवल इंडियन सिटीजन्स को प्रोवाइड किया है, फॉरेनर्स को, एलियंस को हमने ये प्रोवाइड नहीं किया है, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। एक और चीज है, दो आर्टिकल्स और हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, article twenty nine and thirty cultural and educational rights, ये भी केवल इंडियंस के पास ही है। और इसमें आप देखेंगे कि जो भी माइनॉरिटीज हैं बेसिकली वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट एस्टेब्लिश कर सकते हैं, रन कर सकते हैं, एडमिनिस्टर कर सकते हैं, ठीक है, अपने कल्चर, अपनी लैंग्वेज उसके सेफगार्ड कर सकते हैं। तो इस तरीके के राइट हम फॉरेनर को नहीं देते, क्योंकि फॉरेनर आएंगे तो वो तो ऑलरेडी माइनॉरिटी में ही रहेंगे इंडिया में, कोई भी फॉरेनर आएगा वो माइनॉरिटी में ही होगा, ठीक है। तो ऐसे में अगर वो आकर के कहे कि मैं यहाँ पर एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट एस्टेब्लिश करना चाहता हूँ तो उसकी परमिशन हम नहीं दे सकते, ठीक है। लेकिन इसका एक इनडायरेक्ट वे जो है ना निकाल लिया है। इनडायरेक्ट वे कैसे निकला समझिए, जुगाड़ देखते ना आप, तो फॉरेनर भी काफी जुगाड़े हैं। अभी नाइनटीन नाइंटी वन के बाद से क्या होता है, इसको समझिएगा ध्यान से। नाइनटीन नाइंटी वन जो है उसके बाद से इंडिया में एल पी जी की पॉलिसीज आई, उदारीकरण, वैश्वीकरण, निजीकरण, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। जब ये पॉलिसीज इंडिया में आती हैं तो उसके बाद इसके थ्रू इंडिया में क्या आता है, एफ डी आई, एफ डी आई आता है, ठीक है, इंडिया में आता है एफ डी आई।
फॉरेनर फॉरेन कंट्रीज जो है जो है वहां की कंपनीज है वो इंडिया में इन्वेस्ट करती हैं। अब एजुकेशन के मामले में भी आप देखोगे तो बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर में या माइनॉरिटीज के भी बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है, तो वहां पर भी देखोगे तो उनको फंड ले सकते हैं, उनके पास ये परमिशन है कि they can arrange funds for their proper functioning of institution, है ना, for their safeguard of for the safeguard of their language, their culture. तो फॉरेन फंडिंग बड़ी आती है, विदेशी कंपनियों की फंडिंग बहुत आती है, तो वो उन फंडिंग के अकॉर्डिंग थोड़ा सा इन चीज में अपना भी इंप्रेशन डालने में थोड़ा सा कामयाब हो जाते हैं, पर ये उनको राइट नहीं है कि वो यहां पर आकर के अपना खुद का इस तरीके की चीजें ओपन कर सके। तो ये तो हो गए फंडामेंटल राइट्स। तो please write down in comment box which are the five fundamental rights available only for Indian citizens, जो केवल भारतीय नागरिकों के लिए हैं। पांच ही फंडामेंटल राइट्स हैं जो इंडियन सिटीजन्स के लिए ही अवेलेबल हैं, बाकी सभी फंडामेंटल राइट्स इक्वली अवेलेबल हैं फॉरेनर्स और इंडियंस के लिए। फाइव फंडामेंटल राइट्स, आर्टिकल जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि आपको याद हो जाए, fifteen, article sixteen, article nineteen, article twenty nine, article thirty. These are the five fundamental rights, most important part of this chapter, available only for India, Indian citizen. Very good, uh, sophisticated sisters Pallav Mitra, Arjun, Viraj, Deepak, Manisha, Pukh, Ramban, Dev, Viraj, Rahul, Ankita, Shaurya, math Sothar, Palak, Niharika, Swati, Muneshwar, Soni, Jaydev, Lucky, Viraj, Vishnu, Abdul, Deepak, on, Vaishnavi. Very good, very good. जिनका भी नाम मैं नहीं ले पाया उनके लिए माफी चाहेंगे, जो भी मेरे को पहले आया आंसर उनका मैंने आंसर नाम ले दिया। वेरी गुड, क्लैपिंग आप सभी के लिए। ये चीज इसको ध्यान रखना है आपके पास, ये पांच फंडामेंटल राइट्स है जो केवल इंडियंस के पास है, ठीक है। और भी बाद में क्या, आर के सिंह, श्वेता, पिंकी, दीपक, मनवीर, एकता, रमन, आरजू, रूपा, ओम, निकिता, जया देवा, ठीक है ठीक है, रवि, बस हो गया हो गया, thank you thank you, very good. इस तरीके से चीजों को नोट्स बनाते चले जाने कि ये है। अब क्या हम फॉरेनर्स को केवल इन्हीं पांच चीजों के बेस पर हम डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं? क्या इसके अलावा कुछ और भी है इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में जो केवल इंडियन सिटीजन्स के लिए है, फॉरेनर्स के लिए नहीं है? तो वो भी है, बहुत सारी ऐसे प्रोविजंस हैं जो रिक्वायर्ड है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं कि right to vote in elections to the Lok Sabha and state legislative assembly, India के अंदर वोटर कौन हो सकता है? Who can be a voter in India? उसकी फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट कंडीशन क्या है? He should be, he और she should be a citizen of India, Bharat के नागरिक होने चाहिए। तो अगर आप भारत के नागरिक नहीं है तो आपको राइट टू वोट नहीं मिलेगा। लोकसभा राज्यसभा और विधानसभा, इन दोनों की बात कर रहे हैं, ना केवल लोकसभा और विधानसभा, ये क्योंकि बुक थोड़ी सी अपडेट नहीं हुई है। सेवनटीन जब हम बात करते हैं, जो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट हुआ और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ, इनके साथ साथ जो लोकल गवर्नमेंट है ना, लोकल गवर्नमेंट मतलब पंचायती राज, म्यूनिसिपैलिटीज, उनके इलेक्शन में भी आप वोट नहीं डाल सकते हैं। तो राइट टू वोट आपके पास नहीं है। अब आप कहोगे sir right to vote only Indians के पास होने का बेनिफिट क्या है, विदेशियों के फॉरेनर्स को हम क्यों नहीं दे, उससे क्या हमें नुकसान हो सकता है, क्या क्या उसके जो है कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। तो समझिए, अगर मान लेते हैं राइट टू वोट हम ऑल सभी सिटीजन्स को दे देते हैं, कंप्लीट ओवरऑल वर्ल्ड में दे देते हैं, केवल इंडिया के सिटीजन्स के पास नहीं होते, तो आपको क्या लगता है कि चाइना, पाकिस्तान, अमेरिका ये रुकने वाले होते हैं? जब भी इलेक्शन होते सबसे पहले चाइना और पाकिस्तान अपने सारे सिटीजन्स को भेज देते हैं इंडिया के अंदर कि जाओ वोट करो। और किसके लिए वोट करते वो? ऐसी गवर्नमेंट के लिए जो इंडिया के अगेंस्ट होती, ठीक है, अपनी ही उन्हीं की एक गवर्नमेंट बन जाती, इंडिया का तो काम तमाम खत्म हो जाता, मामला ही समाप्त, इंडिया इंडिया होता ही नहीं, ठीक है। तो राइट टू वोट तो सबसे प्राइमरी चीज है किसी भी डेमोक्रेसी में, सबसे इंपॉर्टेंट चीज अगर कोई है तो वो वोटिंग है। Right to vote, power, source of power peoples के पास, जनता के पास, सिटीजन्स के पास है ना, तो वो होना बहुत जरूरी है। तो फॉरेनर को हम नहीं दे सकते, इंडियन सिटीजन्स के पास रहेंगे, ठीक है। दूसरा, right to contest for the membership of the parliament and the state legislature. आप इलेक्शन लड़ भी नहीं सकते हैं, ठीक है, वोटर तो हैं, साथ ही जब आपको इलेक्शन कंटेस्ट करना है, चाहे आप राज्यसभा के लिए हो, लोकसभा के लिए हो, फिर चाहे आप स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए हो, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए हो, इवन लोकल गवर्नमेंट जो इसमें नहीं दिया गया है, इसमें आप लोकल गवर्नमेंट भी जोड़ लेना है, ठीक है, पंचायती राज म्यूनिसिपैलिटीज, उनमें आपको अगर खड़ा होना है, if you want to become a M P, है ना, एम पी, एम एल ए, चचा विधायक हैं हमारे, and if you want to serve for your constituent assembly, people of your constituency, है ना, if you want to work for the betterment of the people of your constituency, है ना। अब वो अलग बात है कि वो बेटरमेंट दिखाने का कुछ और होता है, खाने का कुछ और होता है ना, कहने का कुछ और, रियलिटी में कुछ और। नॉर्मली सो केस तो ये किया जाता है कि yes I want to become a M L A, I want to become a M P. हम पूछेंगे वाई, तो कहेंगे because I believe in social work, I want to do something good, something good for society. People are very poor, uneducated. I want to do something good for them. I want to provide education. I want to provide quality health. I want to provide employment for them. That's why I want to become M P and M L A.
These are the words of all the M Ps and M L As, but in reality all knows, हर कोई जानता है सच्चाई क्या है, वास्तविकता क्या है, किसका डेवलपमेंट होगा। After winning the election, whenever you go to meet your representative, सबसे पहली चीज क्या होगी, आपको मिलने ही नहीं दिया जाएगा, ठीक है। You are not allowed to meet him. Now he become V V V V I P. So you have to take appointment and you will get a chance to meet him after several months. और उसमें भी जब आप जाओगे उनको बोलोगे, do you remember me sir, I have voted for you, you came to my house, you asked for your my support, you asked to vote for you, and you promised me that you will give a proper education, you will uh, build a school in our village. Sir, I came to remember you uh, uh, about your promise, है ना, please make a school. फिर वो कहेगा, who are you, why are you coming here, है ना, I don't know you, go, भगा दिया जाएगा। <laughs> तो वो वो अलग चीज होती है, ठीक है। लेकिन रियलिटी क्या है कि अगर आपको इलेक्शन में लड़ना है, अगर आप पार्लियामेंट में, स्टेट लेजिस्लेचर में और लोकल गवर्नमेंट में अगर आप एक रिप्रेजेंटेटिव बनना चाहते हैं, if you want to do good for your society, if you want to be in a powerful position, then you have to be a citizenship citizen of India. आपको भारत का नागरिक ही होना पड़ेगा। अगर आप इंडिया के सिटीजन नहीं है, भारत के नागरिक नहीं है, तो आप इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर सकते। ना केवल ये, बल्कि हमारे जो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफिसेज हैं, जैसे कि eligibility to hold certain public offices, that is president of India, vice president of India, only Indian citizens can, Indian citizens के अलावा राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति नहीं बन सकते। जजेस of Supreme Court, High Court, governor of states, attorney general of India, advocate general of state, highest level of executive post है ना, जो है, जो गवर्नमेंट की जो सबसे मेन मेजर पोस्ट होती है, उनके लिए भी आप तभी एलिजिबल होंगे जब आप इंडिया के सिटीजन हैं, अदर नहीं बन सकते। नहीं तो अगर ऐसा होता कि अगर फॉरेनर को भी बोलते कि ठीक है भाई तुम भी आ जाओ, तुम भी राष्ट्रपति बन जाओ, तो सारे के सारे जितने भी अदर कंट्रीज के जितने भी अनसेटिस्फाइड लीडर्स हैं वो यहां पर इंडिया में आकर के वो यहां पर ट्राई करते, चलो let's try in India, let's become president, ठीक।
अगर फॉरेनर आते, अगर उनको हम राइट दे देते कि you can be become जज इन सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, तो हमारी पूरी की पूरी जुडिशरी सिस्टम जो है वो बायस्ड हो जाती, बायस्ड इन नेचर होती, उसके ऊपर इन्फ्लुएंस हो जाता अदर कंट्री की का। तो इसलिए रिक्वायर्ड था, जरूरी था कि केवल ओनली सिटीजन्स के लिए रहे। इसीलिए तो इंपॉर्टेंट है, इसीलिए तो इंडिया की सिटीजन इंपॉर्टेंट है, ताकि आप ये सारे फीचर्स, ये सारी चीजें यूज कर सके। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज और भी है जो आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करते हैं कि आ, ना केवल इनके अलावा बल्कि कुछ और भी प्रोविजन है जिनको आपको देखना है, उन प्रोविजंस को भी मैं समझ समझा देता हूं जो यहां पर अवेलेबल नहीं है, शायद अभी प्रोवाइड नहीं किए गए, दिए नहीं गए हैं। For example, if you want to become I A S, if you want to become I P S, if you want to become I F S, All India Services, ठीक है, All India Services A I S, तो आपको इंडिया का सिटीजन होना पड़ेगा। अगर आप इंडिया के सिटीजन नहीं है तो आप I A S, I P S, I F S नहीं बन सकते, कंटेस्ट नहीं कर सकते। गवर्नमेंट जो गवर्नमेंट सेक्टर जो है ना, उसके लिए आपको इंडिया का सिटीजन होना मैंडेटरी है, ठीक। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखिएगा, ठीक। तो ये भी है आपके पास सिटीजन। तो देखिए, समझिए, एज ए सिटीजन आपके पास कितने राइट हैं। आपके पास बहुत सारे राइट्स हैं जो आपको इंडियन सिटीजन होने के नाते आपको मिलते हैं, जो आपको अलग करते हैं दूसरे देशों के नागरिक से। इसीलिए इंडिया की Citizenship आपके लिए बहुत जरूरी है। और एक और चीज है, समझिए कि जब हम सी डबल ए का इशू लेते हैं ना, सी ए ए का, Citizenship अमेंडमेंट एक्ट जो आया दो हज़ार उन्नीस वाला जो इशू हुआ, तो मैक्सिमम जितने भी कंट्रीज के जो अवैध निवासी हैं या उनके जो सिटीजन हैं, वो इंडिया में ही आकर के माइग्रेट क्यों करते हैं? इंडिया से भी अच्छी कंडीशन है, इंडिया से भी रिच कंट्रीज है, अमेरिका है, फ्रांस है, ब्रिटेन है, जापान है, जर्मनी है, लोग वहां पर क्यों नहीं जाते? अरब कंट्रीज हैं, वहां क्यों वो माइग्रेट नहीं करते? ओनली इंडिया में ही माइग्रेट क्यों करते हैं? इंडिया में ही आकर के क्यों सिटीजन बनना चाहते हैं? तो उसका रीजन यही है, फंडामेंटल राइट्स, ठीक है। इसका रीजन क्या है? Fundamental rights. और फंडामेंटल राइट्स में right to equality, right to religious of freedom of your religion, तो ये कुछ ऐसे फंडामेंटल राइट्स हैं जो किसी के बीच में भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते, डिस्क्रिमिनेट नहीं करते, और सबसे ह्यूमनली कंडीशंस जो अगर प्रोवाइड करते हैं तो वो इंडिया में होती हैं। तो इसीलिए आप देखेंगे ना, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और भी कई सारी नेबरिंग कंट्रीज के, नेपाल से भी आप देखेंगे, श्रीलंका से भी आप देखेंगे, ठीक है, तो उनकी ट्राई, उनकी कोशिश यही रहती है कि वो इंडिया में आकर के कैसे भी करके इंडियन सिटीजन बन जाए, ताकि best of the best fundamental rights उनको अवेलेबल हो सके। बाकी कंट्रीज में ऐसे अवेलेबल नहीं है फंडामेंटल राइट्स। आप सऊदी अरब चले जाएं, पाकिस्तान चले जाएं, वहां पर इस तरीके के कंप्लीट राइट्स आपको नहीं मिलेंगे।
आपको माइनॉरिटीज के लिए तो राइट्स ही नहीं है वहां पर। अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो पाकिस्तान का करिकुलम आप देखना, स्कूली स्कूल का जो करिकुलम है उस करिकुलम में जैसे एन सी ई आर टीज होती है इंडिया के लिए, वैसे उनकी भी स्कूल की गवर्नमेंट बुक्स होती हैं। उन गवर्नमेंट बुक्स में ऑफिशियली ये मेंशन है कि माइनॉरिटीज are, जो माइनॉरिटीज जो है वो नीचे प्रकार की हैं, उनके साथ डिस्क्रिमिनेट किया जाना चाहिए, they are not equal to our religion. तो वहां से उनको शुरुआत से ही सिखाया जाता है, तो डिस्क्रिमिनेशन हो गई। लेकिन इंडिया में नहीं होता है। चाइना में चले जाओ, आपके पास आर्टिकल नाइनटीन जैसी फ्रीडम है, वहां पर नहीं है चाइना के सिटीजन्स के पास। नॉर्थ कोरिया में चले जाओ, आर्टिकल नाइनटीन जैसी फ्रीडम वहां पर आपके पास अवेलेबल नहीं है। गवर्नमेंट के अगेंस्ट आप कुछ भी बोलोगे आपको तुरंत ऑन the spot पकड़ करके गायब कर दिया जाएगा। Six inch above six inch down, खल्लास, पता भी नहीं चलेगा कहां चलेगा, आपकी हिस्ट्री तक डिलीट कर दी जाएगी। लेकिन इंडिया में राइट्स जो हैं वो सबसे मेजर रोल प्ले करते हैं, रिटर्न में है, कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है, क्लियर प्रोविजंस करता है, ठीक है। तो इसीलिए मैक्सिमम अदर कंट्रीज के जो पीपल है वो चाहते हैं कि वो आए, इंडिया में रहे, इंडिया में सिटीजन बने, ठीक है। इसीलिए सी डबल ए का जो इशू था वो हुआ, इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे अगली क्लास में, जब ये बेसिक बेसिक आप कुछ कॉन्सेप्ट जो आप अंडरस्टैंड कर लेंगे इसका Citizenship का। इसके बाद की जब नेक्स्ट क्लास होगी जो कल होगी वन पी एम पर, उसमें हम बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे सी डबल ए के बारे में कि what is C double A, है ना, कितनी बार सी डबल ए आया, इसके साथ साथ N C R N N P R क्या है, ठीक है, और एन आर सी क्या है, what is N R C, N P R, ठीक, और डिबेट्स क्यों हैं, केवल हमने तीन कंट्रीज को ही क्यों इंक्लूड किया सी डबल ए के लिए, केवल हमने कुछ सिक्स रिलीजन्स को ही क्यों इंक्लूड किया, मुस्लिम को क्यों इंक्लूड नहीं किया इसके अंदर, है ना, क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनल है या अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इन सभी चीजों के ऊपर, इन सभी डिबेट्स के ऊपर आपके लिए बहुत डिटेल्ड एक क्लास में है, आपके लिए रेडी करके रहा हूं, वो मैं आपके लिए इस क्लास के बाद आपको लेकर के आएंगे। अभी हमें मेन मेन फीचर्स उससे पहले पता होने चाहिए कि सिटीजन्स को आखिरकार राइट क्या है, ठीक है, क्या क्या सिटीजन्स के पास राइट है। तो चलिए अब इनके साथ साथ जब आप सिटीजन हैं, आपके पास राइट है, तो ध्यान रखना राइट्स के साथ साथ आपके पास ड्यूटीज भी होती हैं, कर्तव्य भी होता है। फॉरेनर्स जो हैं उनके पास ड्यूटीज नहीं है, ठीक है, क्योंकि उनको हमने सारे फंडामेंटल राइट्स, सारे कंप्लीट राइट्स नहीं प्रोवाइड किए, तो उनके पास इंडिया के लिए कोई ड्यूटीज भी नहीं है। They are like guest in our country, but as a Indian citizen we have to follow some fundamental duties. Along with the above rights, the citizens also owe certain duties towards the Indian state, as for example, paying taxes, respecting the Indian national flag and national anthem, है ना, defending the country and so on. देश की रक्षा करना, राष्ट्रगान के ऊपर उसकी रिस्पेक्ट करना, नेशनल फ्लैग की रिस्पेक्ट करना, नेशनल एंथम के टाइम रिस्पेक्ट करते हुए आप एकदम बिल्कुल अटेंशन सीधे खड़े हो जाना, ठीक है। कोई भी डिस्टरबेंस आप उसमें नहीं कर कर सकते, किसी को आप रोक नहीं सकते कि भाई don't sing national anthem. लेकिन ये फॉरेनर्स पर एप्लीकेबल नहीं है। अगर आपका नेशनल एंथम चल रहा है, आप एज इंडियन सिटीजन है, तो आपकी ड्यूटी है कि आप अपने प्लेस पर खड़े होकर के उसको रिस्पेक्ट दें, बावन सेकंड का ही है। लेकिन अगर कोई फॉरेनर है तो उसके लिए रिक्वायरमेंट नहीं, मैंडेटरी नहीं है, वो उसके विल है, वो चाहे तो नेशनल एंथम के टाइम स्टॉप हो सकता है और नहीं चाहे तो घूम सकता है, देख सकता है, है ना। चाहे तो आप क्या करके गुदगुदी भी कर सकता है कि let's see, है ना, वो आर रियल इंडियंस, जो आप हिलेगा नहीं। <laughs> तो उनके ऊपर ये ड्यूटीज भी नहीं है, उनके लिए जरूरी नहीं है कि वो टैक्स पे करें। टैक्स किसको देंगे? टैक्स अपनी कंट्री को देंगे, ठीक है। नेशनल फ्लैग उसको रिस्पेक्ट करना रिक्वायर्ड नहीं है, दूसरी विदेशी कंट्री के जो आते हैं वो इस ड्यूटी से फ्री है। इसके साथ साथ एक और चीज है इन इंडिया, एक और आप देखना एक अलग सेपरेशन आपको देखने को मिलेगा इंडिया और अफ्रीका अफगान। अब उसमें अगर हम बात करते हैं कि अमेरिका, उनके राइट्स में और इंडिया के राइट्स में क्या अंतर है। In India both a citizen by birth as well as naturalised citizens, मतलब जो बाद में उन्होंने इंडिया में Citizenship Lee, are eligible for the office of president, while in U S A only citizen by birth and not a naturalized citizen is eligible for the office of president. ये डिस्क्रिमिनेशन है। इंडिया के अंदर अगर कोई फॉरेनर, फॉरेन का कोई पर्सन है, वो मान लीजिए उसको पसंद आ गया इंडिया, फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं कि आप एक वेल एजुकेटेड पर्सन हैं, अच्छे हैं, पढ़े लिखे हैं, हैंडसम हैं, यंग हैं, आप घूमने जाते हैं ब्रिटेन में, ब्रिटेन में घूमने गए और पढ़े लिखे हैं, तो वहां पर ब्रिटेन की कोई लड़की है, वो आपको पसंद आ जाती है, वो भी आपको पसंद करने लगती है, दोनों प्यार में पड़ जाते हैं और दोनों डिसाइड करते हैं कि ठीक है भाई हम शादी करते हैं, मैरिज करते हैं, ठीक है, शादी कर ली आपने। उसके बाद आप इंडिया में Citizenship के लिए एप्लीकेशन डालती हैं, वो जो फीमेल है, तो इंडिया की Citizenship उनको मान लीजिए प्रोवाइड कर दी जाती है, तो इंडिया की सिटीजन बाद में बने। उसके बावजूद भी उस वुमेन के पास, उस लेडी के पास ये राइट आ जाएगा कि she can become the president of India, वो भारत का राष्ट्रपति बन सकती है। ठीक है, वो बाई बर्थ इंडिया की सिटीजन नहीं है, अभी बनी है रिसेंट में, लेकिन उसके पास पावर आ गई कि वो इंडिया की प्रेसिडेंट बन सकती है। लेकिन अमेरिका में यहां पर यह बहुत बड़ा डिस्क्रिमिनेशन है। रीजन है, समझिए, ठीक है, रीजन क्या है कि अमेरिका में सबसे ज्यादा पावरफुल पोस्ट जो मेन एग्जीक्यूटिव है वो प्रेसिडेंट है। तो ऐसे में वो चाहते हैं कि केवल ऐसा पर्सन जो स्टार्टिंग से ही अमेरिकन हो, अमेरिकन ब्लड हो जिसके अंदर, जो कंप्लीटली डेडिकेटेड हो यू एस ए के लिए, वो ही वहां का प्रेसिडेंट बने। तो जो बाई बर्थ अमेरिकन सिटीजन है ओनली वही, उन्हीं को ही अलाउड है कि वो अमेरिका में प्रेसिडेंट बन सकते हैं। अगर आप इंडिया से गए, ठीक है, वर्क कर रहे हैं, अमेरिका की Citizenship आपने ले ली, तो आपके पास मैक्सिमम सब राइट मिलेंगे, right to vote, right to work, health, education, all rights are available for you, but you can't become the president of America, U S A. आप अमेरिका का यू एस ए, आप गवर्नर बनेंगे, बहुत सारी पोस्ट पर इलेक्ट हो सकते हैं, लेकिन आप यू एस ए के प्रेसिडेंट नहीं बन पाएंगे। तो ये एक डिस्क्रिमिनेशन जो है वो आपको वहां पर लगेगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट चीज देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजंस क्या है। The constitution deals with the citizenship from article five to article eleven under part two. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट लाइन है, ये आपकी नोट्स में अंडरलाइन कर लेना है। इस चैप्टर में बहुत सारी चीजें हैं जो मैं आपको स्किप कराने वाला हूं, है ना। We have to skip because they are not that much important. तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो उनको हम स्किप करेंगे, जो इंपॉर्टेंट है उसी को ही हम यहां पर देखेंगे। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना है। आर्टिकल फाइव टू इलेवन जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में वो Citizenship को डील करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट टू उसके अंदर ये है। अब इसमें एक चीज ध्यान रखना है कि ये परमानेंट प्रोविजंस नहीं है Citizenship के लिए। जो Citizenship के लिए प्रोविजन हुए ना, उसके लिए बाद पार्लियामेंट को पावर दी गई, ठीक है, ये ध्यान से रख सुनिए। However it contains neither any permanent nor any elaborate provisions in the in this regard. तो परमानेंट और डिटेल्ड प्रोविजन नहीं है। It only identifies the person who becomes citizens of India at its commencement, that is twenty-six January nineteen fifty. It does not deal with the problem of acquisition or loss of citizenship uh, subsequent to its commencement. Simple सा है कि आर्टिकल फाइव से इलेवन जो है वो इनिशियल आर्टिकल थे Citizenship के टाइम, क्योंकि उस टाइम हमारी पार्लियामेंट बनी नहीं थी, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, तो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन ने ही हमारी as a acting parliament, temporary parliament के टाइप में वर्क किया। तो उस टाइम हमारे लिए बहुत रिक्वायर्ड था, जरूरी था ये बताना कि इंडिया में सिटीजन कौन है, एट प्रेजेंट इंडिया में सिटीजन कौन है।
तो आर्टिकल फाइव टू इलेवन में केवल उन्हीं का ही प्रोविजन किया गया है कि छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी जब हमारा संविधान लागू हुआ, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ, कमेंसमेंट हुआ, उस टाइम इंडिया का सिटीजन कौन होगा। उसके बाद इंडिया में Citizenship कैसे मिलेगी, है ना, कैसे इंडिया की Citizenship को आप छीन ली जाएगी, देना पड़ेगा, उन सब के प्रोविजन के लिए पावर दे दी गई पार्लियामेंट को कि पार्लियामेंट have to decide. ठीक, ये चीज प्रोविजन जो है वो कर दिया गया। It empowers the parliament to enact a law to provide for such matters and any other matters relating to to citizenship, इसको दे दिया गया। ठीक है, और उसी को ध्यान में रखते हुए accordingly the parliament has enacted the Citizenship Act nineteen fifty five which has been amended from time to time, time to time amend हुआ है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट लाइन है, ये आपको नोट्स में लिख लेना है कि Citizenship प्रोवाइड करने की पावर जो है वो हमारे पास पार्लियामेंट के पास है। ठीक है, संविधान ने संसद को दी है। तो फिर आर्टिकल फाइव टू इलेवन क्या बोलता है, इनमें क्या रिलेवेंस है, तो इसको समझते हैं। ठीक है, इनमें बेसिकली बेसिकली कुछ चीजें दी है जिनको आप यहां पर स्किप कर देना है, इनको यहां पर स्किप कर दीजिए, मैं आपको वहां पर बत, इनको एक ओवरऑल जिस्ट बताते हैं, इसको आप स्किप कर दीजिए क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा आपको कंफ्यूजन रहेगा और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, बहुत टफ लैंग्वेज में इसमें आपको लिए बताया गया है, तो इसको इजीली बाद में समराइज किया गया है, उस समराइज को समझते हैं, वो मैं आपको बताता हूं। ठीक है, यहां से ये इंपॉर्टेंट है, ये वाली लाइनें हैं, इनको आप स्किप कर देना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट नहीं है। ये समझना है, to sum up these provisions deal with the citizenship of first persons domiciled in India. Simple सी चीज है, इसको इजी लैंग्वेज में मैं आपको समझ जाता हूं कि ट्वेंटी सिक्स्थ जैन, ठीक है, नाइनटीन फिफ्टी, इस दिन भारत का नागरिक कौन होगा? तो ऐसे पर्सन जो इंडिया में ही बोर्न हुए हो, पैदा हुए हो, इंडिया में ही रहे हो, है ना, उनके मम्मी पापा, फादर मदर सब लोग जो है इंडिया से ही रहे हो, जिनके पास इंडिया का डोमिसाइल रहे हो, वो इंडिया के सिटीजन रहेंगे। फिर सेकंड कैटेगरी है पर्सन माइग्रेटेड फ्रॉम पाकिस्तान। अब आप कहोगे सर माइग्रेटेड फ्रॉम पाकिस्तान का मतलब क्या है, तो उसको समझिए। नाइनटीन फोर्टी सेवन में क्या हुआ, इंडिया और पाकिस्तान दो अलग अलग कंट्रीज बनी, ठीक है, एक इंडिया बना और एक पाकिस्तान बना। जब इंडिया और पाकिस्तान बना तो हमने बाउंड्रीज डिवाइड कर दी। तो जब बाउंड्रीज डिवाइड की तो जितने भी लोग थे, जितने भी सिटीजन्स थे, उनको हमने एक चॉइस दी, सबको चॉइस दिया कि आप या तो पाकिस्तान में जाना चाहते तो पाकिस्तान में चले जाएं, आप इंडिया में आना चाहते तो इंडिया में आ जाएं, है ना। आप अपनी मर्जी से जिस भी कंट्री में जाओगे वहां की Citizenship आपको मिल जाएगी, आपको बस एक इस टाइम पीरियड में जाना पड़ेगा। तो आपने देखा ना, इंडिया से बहुत सारे लोग ट्रेन के अंदर पाकिस्तान में गए, पाकिस्तान से बहुत सारे लोग हैं ट्रेन में इंडिया में आए। इंडिया से पाकिस्तान जाने वाले पीपल्स की पॉपुलेशन कम थी, पाकिस्तान से इंडिया में आने वाले जो पीपल थे, लोग थे, उनकी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा थी, मिलियंस में थी उस टाइम। तो गवर्नमेंट ने उनके लिए बहुत सारे कैंप लगाए थे उस टाइम। अगर आपने मूवी देखी हो भाग मिल्खा भाग, बहुत बेहतरीन मूवी, बहुत अच्छी मूवी देखना, भाग मिल्खा भाग देखना। आप देखना पिंजर, एक मूवी है पिंजर, बहुत क्लासिक, जो पार्टीशन का, Citizenship का इशू है उसको लेकर के बहुत क्लियर और बहुत ही रियलिस्टिक पिक्चराइजेशन आपको देखने को मिलेगा। पिंजर, भाग मिल्खा भाग, उसमें आप देखना। तो ये ऐसे में जो भी लोग नाइनटीन फोर्टी सेवन में जिन लोगों को चॉइस दिया गया कि भाई आप पाकिस्तान से इंडिया में आ सकते हैं, तो जितने भी लोग पाकिस्तान से माइग्रेट करके इंडिया में आए तो उनको भी हमने हमारी Citizenship दी कि ठीक है भाई, you are Indian citizen from now on. Third category थी a person migrated to Pakistan but later return. ये बड़ी इंटरेस्टिंग कैटेगरी थी, इसको समझते हैं। क्या हुआ, इंडिया पाकिस्तान का विभाजन हुआ, डिवाइड हुए, सबको चॉइस मिली कि या तो पाकिस्तान चले जाओ या इंडिया में आ जाओ। अब इंडिया में बहुत सारे लोग थे, उनको लगा कि पाकिस्तान नई कंट्री बनी है, बहुत अच्छा कंट्री होगी, बहुत अच्छी देश, अच्छा देश होगा। और काफी सारे ऐसा भी हुआ कि जब पार्टीशन हुआ तो रिलेटिव्स, फैमिलीज वो भी डिवाइड हो गई। एक ही परिवार के कुछ रिलेटिव्स इंडिया की साइड में रह गए, कुछ रिलेटिव पाकिस्तान की साइड में चले गए। तो सबने सोचा, बहुत सारे लोगों ने, कि क्यों ना एक साथ ही रहे, अलग अलग क्यों रहे, हम ही चले जाते हैं पाकिस्तान। तो वो लोग पाकिस्तान गए, ठीक है, पाकिस्तान गए तो पाकिस्तान की Citizenship उनको मिल गई। लेकिन पाकिस्तान में कुछ टाइम तक रहे और कुछ टाइम तक रहने के बाद उनको अपनी वतन की याद आई, है ना, तेरी मिट्टी में मिल जावा, मिट्टी की खुशबू, ए वतन ए वतन, जोश आ गया, देशभक्ति जाग गई, पता चल गया कि ना पाकिस्तान जो है हमारा मुल्क नहीं है। उस समय बोलते ना पाकिस्तान हमारो मुल्क ना है, है ना, हमारा मुल्क हिंदुस्तान है, है ना, हमें वापस जाना है, हम वापस जाना चाहते हैं, we want to go back to our मुल्क इंडिया। उनको याद आ गई कि भाई ठीक है भाई, पाकिस्तान में सिस्टम अच्छा नहीं है, यहां पर हमारे इंटरेस्ट जो है सेफ नहीं है, हमारी लाइफ सेफ नहीं है, तो हमने गलती की पाकिस्तान में आकर के, हम वापस जाना चाहते हैं, we want to return. Pinjar movie देखना इसके लिए, Pinjar, Pinjar movie, Manoj Bajpayee, excellent brilliant acting है उसमें, है ना, उर्मिला मातोंडकर, ब्रिलियंट एक्टिंग देखना, उससे आपको एक बहुत अच्छा आइडिया मिलेगा इस पर्टिकुलर जो पॉइंट को मैं आपको बता रहा हूं उसको देख से।
तो वो वापस आए, इंडिया ने कहा कि ठीक है, इंडिया ने उनको ये भी चॉइस दे दी कि चलो कोई बात नहीं भाई, सुबह का भूला शाम को वापस आ जाए तो उसको भूला नहीं कहते हैं, है ना, नाराज होकर के चले गए, आ जाओ। जैसे आप लोग कई बार करते हो ना, आपकी फैमिली में रहते हो, आपकी फैमिली से आप डिमांड करते हो कि I want to buy a bike, I want to buy a car, और आपकी फैमिली कहती है कि यार रुक जाओ, है ना, our pocket doesn't allow to buy a car now, जो तुम डिमांड कर रहे हो, और फिर तुम नाराज हो जाओ, है ना, या फिर तुम्हारा किसी के साथ प्यार मोहब्बत हो जाओ, you fall in love, deep love में किसी के साथ, और तुम अपने फैमिली को कहो कि I want to marry this girl, I want to marry this boy, और आपकी फैमिली आपको अलाउ नहीं करे कि ना यार मत करो अभी, और फिर आप गुस्से गुस्से में चले जाओ, you are not my family, है ना, you are not fulfilling my demand, आप हमारी मांगे पूरी नहीं कर रहे, I am going, मैं छोड़ करके जा रहा हूं, मैं भाग रहा हूं, है ना, और आप चले गए छोड़ करके। आप गुस्से गुस्से में, जोश जोश में चले तो गए फैमिली को, परिवार को छोड़ करके, फिर आपको रियलाइज हुआ यार how can I survive now, I don't have money, I don't have house, I don't have any financial support, what can I do now, what are the options available. फिर उसको लगेगा यार वापस जाना पड़ेगा, let's go back, चलो वापस चलते हैं, है ना, बहुत हो गया वापस। फिर आप एक दिन दो दिन के बाद वापस आते हैं या उसी टाइम वापस आ जाते हैं, फैमिली को बोलते हैं कि भाई गलती हो गई, फिर फैमिली आपको एक्सेप्ट कर लेते हैं कि ठीक है कि कोई बात नहीं, आ जाओ, आ गए। तो सेम यही कंडीशन यहां पर थी, जो जो इंडिया के सिटीजन थे जो पाकिस्तान में गए कि पाकिस्तान के सिटीजन बनेंगे, पाकिस्तान में रहेंगे, फिर उनको अच्छा नहीं लगा वहां पर तो वो वापस आ गए। तो वापस आ गए तो इंडियन ने बोला कि कोई बात नहीं, मोस्ट welcome, आ जाओ, आपका भी स्वागत है, अतिथि देवो भव है ना, सर्वधर्म समभाव, आ जाओ। तो उनको भी हमने इंडिया की Citizenship प्रोवाइड की। ये हुआ। एक और था कि persons of Indian origin residing outside India. अब उस टाइम एक और कैटेगरी थी इंडिया के अंदर, काफी सारे जो ब्रिटिशर्स थे, ठीक है, ब्रिटिशर्स बहुत क्रूअल थे, एडमिनिस्ट्रेशन बहुत क्रूअल था, बहुत ज्यादा राइट्स आपके पास थे नहीं, राइट्स बहुत ज्यादा क्या राइट्स ही नहीं थे। तो ऐसे में क्या होता था कि इंडिया के जो लोग थे वो एजुकेटेड होने लगे, पढ़ने लगे, वेस्टर्न एजुकेशन जब उन्होंने देखी तो उन्होंने वेस्टर्न और बहुत सारी अदर कंट्रीज के सिविलाइजेशन को समझा, अंडरस्टैंड किया, देखा, उनके स्ट्रक्चर को देखा, उनकी डेमोक्रेसी, उनके राइट्स को अंडरस्टैंड किया। तो उनको लगा कि यार इंडिया is not safe, वो इंडिया में नहीं रहना चाहते थे। तो उन्होंने क्या किया, बिजनेस करने के लिए वो अदर कंट्री में चले गए, वहां की Citizenship उन्होंने ले ली। या कोई मदर फादर इंडिया के हैं, उन्होंने अपने बच्चे को पढ़ने के लिए अदर कंट्री में भेज दिया। या ब्रिटिशर्स के डर से, उनके फियर से वो यहां से इंडिया को छोड़ करके किसी अदर कंट्री में जाकर के रहने लग गए, है ना। कोई अरब कंट्री में चला गया, कोई जापान, कोई कहीं पर चला गया, कोई कहीं पर, अलग अलग कंट्रीज में चले गए।
क्योंकि उस टाइम फियर था, उनको डर था कि भाई इंडिया में रहेंगे तो कोई बेनिफिट नहीं है, राइट्स भी नहीं है, हमारी लाइफ को भी थ्रेट है, ब्रिटिशर्स तो बड़े क्रूअल हैं। लेकिन नाइनटीन फोर्टी सेवन में हम इंडिपेंडेंट हो गए, आजाद हो गए। और जब आप आजाद हो गए तब जितने भी लोग जो भारत से बाहर किसी दूसरी कंट्री में गए हुए थे, तो उनके दिल में, उनके अंदर भी फिर से, अंदर से तो इंडियन होते हैं ना भाई, हम कहीं पर भी चले जाएं, by heart we are Indians only, India के साथ हमारा कनेक्शन हमेशा रहता है। तो जब उन सबको पता चला कि इंडिया अब फ्री हो गया है, ब्रिटिशर्स गए, तो उनके दिल में भी प्यार जागा, है ना, आ अब लौट चले उस तरीके से। तो आ अब लौट चले वाला दौर शुरू हुआ, वो आने लगे इंडिया में, वापस आने लगे। उन्होंने कहा कि भाई हम तो डर के गए थे अंग्रेजों से, लेकिन अब अंग्रेज चले गए तो हम तो इंडिया में ही रहना चाहते हैं, we want to be in India only. तो हमने उनके लिए भी प्रोविजन कर दिया कि भाई ठीक है, जो लोग भारत से बाहर रह रहे हैं, अगर छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी तक आप लोग इंडिया में आते हैं, आप भी इंडिया के सिटीजन हो जाएंगे। ठीक है, ये सारी की सारी चीजें आपको यहां पर देखने को मिल जाती हैं। हाँ, वो अलग बात है कि कहीं पर दुबई गया हुआ है सर और दो तीन लाख रुपए लेते हैं मंथ का, ओह ओह लाख रुपए देख लो बस, मतलब मुंह में पानी आ जाता है लोगों के कि यार दुबई गए हैं, दो तीन लाख रुपए लेते हैं, कमाते हैं। भाई इंडिया के हिसाब से दो तीन लाख है, दुबई के हिसाब से तो बहुत कम पैसा है। अगर वो वहां पर रहते हैं, वहां पर उनका जो खर्चा है, वहां की जो सिचुएशन है, बहुत पैसा उनका वहां पर खर्च हो जाता है। और वहां पर उनको राइट्स नहीं है, गुलाम की तरह रहना पड़ता है, डर के रहना पड़ता है, फियर में रहना पड़ता है। आप चले जाओ अब यू ए ई और उनकी जब अगर बात करते हो ना, रिलीजियस रिलीजन के आपके पास फ्रीडम नहीं है, किसी भी टाइम कभी भी आपके साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन हो जाता है बहुत ज्यादा। जो राइट्स आपको आपकी कंट्री प्रोवाइड कर सकती है ना, वो कहीं नहीं मिल सकता। अपने देश से बड़ा अच्छी चीज कोई नहीं है, है ना। जो हमारा देश है, अपने देश से अच्छी चीज, अच्छी फैसिलिटीज कहीं नहीं है, दुनिया में नहीं है। वो अलग बात है कि हम भागे रहते हैं, आगे पीछे जाते हैं, कनाडा जाएंगे, कनाडा, है ना, कोई जर्मनी जाएगा, कोई ब्रिटेन जाएगा, कोई यू एस ए जाएगा, जैसे पढ़ लिख लेंगे, खूब पढ़ेंगे, खूब लिखेंगे, है ना, जैसे ही अच्छी डिग्री मिल जाएगी फिर जाएंगे तुरंत यू एस ए की Citizenship लेने के लिए, ऑस्ट्रेलिया की Citizenship लेने के लिए, कनाडा, है ना, कनाडा जाएंगे, उत्थे बल्ले बल्ले करेंगे, हैं वहां पर। लेकिन वहां पर चले जाओगे ना तो आप सिटीजन भी बन जाते हो, तो भी वहां के लोग आपको इक्वल ट्रीट नहीं करते हैं। आज भी सिचुएशन है, ध्यान रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया में, यू एस ए में जो बहुत सुपर, बहुत डेवलप्ड कंट्रीज हैं, वहां पर आज भी जो एशियन पीपल हैं, जो वहां के सिटीजन बन गए हैं, रह रहे हैं, वर्क कर रहे हैं उन्हीं के लिए काफी टाइम से, जनरेशंस वहां पर होगी, लेकिन आज भी उनको देखा जाता है you are, these are Asians, black black peoples, not equal to us, है ना, our race हमारे साथ नहीं है, उनके साथ बहुत सारे वायलेंट एक्टिविटीज होती हैं। तो हमारे इंडिया से अच्छा तो कुछ नहीं है भाई, अब वो अलग बात है कि आप लोग कहीं पर भी चले जाओ, लेकिन जो इसीलिए आप देखना कि मैक्सिमम लोग जो है ना वो इंडिया में रिटर्न आना चाहते हैं, वापस आना चाहते हैं। और जो हमने बाद में उनके लिए जो प्रवासी भारतीय, जो इंडियन डायस्पोरा है, वो इसमें बड़ा रोल प्ले करता है, बड़ा कनेक्शन जोड़ करके रखता है उनको, क्योंकि वो कनेक्टेड रहना चाहते हैं इंडियन रूट्स के साथ। ठीक, तो ये चीज है। तो ये सारे के सारे मेन मेन फीचर्स हैं जो आपको इंपॉर्टेंट है, जो आपको अपनी बुक के अंदर रख लेना है, जो समअप आपको करके दिया है। बाकी के जो उसमें डिटेल में जो चीजें बताई गई वो काम की नहीं थी, उनको आपको स्किप कर देना है। तो ये तो हो गया Citizenship एक्ट का। अब कुछ और भी अगर आप बात करते हैं कि प्रोविजन है जो सिटीजन से रिलेटेड है, Citizenship से रिलेटेड है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, वो इंपॉर्टेंट है, उनको देख लेना है। और उनको क्या देखते हैं, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि the other constitutional provisions with respect to the citizenship are as follows. पहला, no person shall be a citizen of India or be deemed to be a citizen of India if he has voluntarily acquired the citizenship of any foreign state. India में क्या है ना, सिंगल Citizenship है, ड्यूल Citizenship का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। अगर आपको लगता है by birth, a person born in India on or after January twenty six nineteen fifty but before July one nineteen eighty seven is a citizen of India by birth irrespective of the nationality of his parent. ठीक है, तो जिसका जन्म हुआ भारत के अंदर हमारे संविधान लागू होने के बाद और उन्नीस सौ सतासी से पहले, इस टाइम पीरियड में कोई भी पर्सन जो भारत के अंदर जन्म हुआ जिसका, ठीक है, तो वो भारत का क्या होता है, सिटीजन माना जाएगा, चाहे उसके मम्मी पापा किसी भी कंट्री के हों। हम उनको चॉइस देंगे कि अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा इंडिया का सिटीजन रहे तो वो कर सकते हैं। A person born in India on or after first July nineteen eighty seven is considered as a citizen of India only if either of his parents is a citizen of India at the time of his birth. ठीक है, तो इसका मतलब सिंपल सा है कि नाइनटीन एटी सेवन के बाद कोई भी पर्सन इंडिया में बाई बर्थ Citizenship तब मिलेगी जब उनके मम्मी या पापा में से किसी एक का पास, किसी एक के पास इंडिया की Citizenship हो। अगर फादर या मदर में से किसी एक के पास Citizenship नहीं है इंडिया की, तो उसको बाई बर्थ Citizenship नहीं मिलेगी। दो हज़ार चार में इसमें एक और चेंज कर दिया गया, ठीक है, एक और जब अमेंडमेंट हुआ तो उसमें यह कर दिया गया कि अब आपके जो इंडिया में बाई बर्थ उन्हीं को मिलेगा जिनके दोनों पेरेंट्स, मम्मी पापा, वो इंडिया के सिटीजन होंगे, ठीक है, या इंडिया का सिटीजन हो और कोई इलीगल इमिग्रेंट ना हो, ठीक है, कोई फॉरेनर हो सकता है, लीगली इंडिया में रह रहा हो सकता है, ठीक है, इलीगली ना आया हो, जबरदस्ती घुसा ना हो भारत में, ठीक है, तो ये सब लोगों को आपको बाई बर्थ से इंडिया की Citizenship मिल जाती है। तो सिंपल सा प्रोविजन अभी इंडिया में यही है कि अब आपके मम्मी या पापा अगर आपके इंडिया के सिटीजन हैं तो आपके पास इंडिया की Citizenship मिल जाएगी। अगर आपके मम्मी पापा में से, मदर फादर में से एक इंडिया का सिटीजन है, दूसरा इंडिया का सिटीजन नहीं है और वो इलीगल इमिग्रेंट भी नहीं है, ठीक है, तो भी बाई बर्थ आपको इंडिया की Citizenship जो है वो मिल जाएगी। ठीक, क्लियर। चलते हैं, नाइनटीन एटी सेवन है, फोर्टी सेवन का कहां आ गए तुम? फोर्टी सेवन के लिए तो बता ही दिया ना, वो तो कॉन्स्टिट्यूशन ने आर्टिकल फाइव टू इलेवन में दे दिया। आर्टिकल फाइव टू इलेवन में प्रोविजन कर तो रखा है फोर्टी सेवन वालों के लिए। अब फोर्टी सेवन कहां आएगा? एटी सेवन आएगा। असम अकॉर्ड के बाद की बात करते हैं, इसको मैं हम एक्सप्लेन करेंगे जब हम सी डबल ए के ऊपर डिस्कशन करेंगे बहुत, ठीक है, ये चीज है। अब ये भी ध्यान रखना है कि करंट में अगर कोई आ, आपको लगता है जैसे प्रोविजन था पहले कि नाइनटीन फिफ्टी से नाइनटीन एटी सेवन तक कोई भी इंडिया में अगर बर्थ हुआ तो इंडिया का सिटीजन बन सकता है, लेकिन अब अगर इंडिया के अंदर कोई फॉरेनर है, कोई फॉरेन डिप्लोमेट है, वो इंडिया में आए, घूमने फिरने आए, पति पत्नी आए, प्रेग्नेंट है, उनका बच्चा, उनकी डिलीवरी इंडिया में होगी, तो उनको इंडिया की Citizenship नहीं मिलेगी। ठीक है, नाइनटीन एटी सेवन से पहले होते तो उनको मिल सकती थी, उनके पास चॉइस थी कि वो अपने बच्चे को इंडिया की Citizenship दे सकते हैं, लेकिन अब इंडिया की Citizenship उनको नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि इंडिया की Citizenship बाई बर्थ लेने के लिए या तो मम्मी को या पापा को इंडिया का सिटीजन होना मैंडेटरी है, या दोनों को होना जरूरी है। और अगर एक इंडिया का सिटीजन है दूसरा नहीं है तो दूसरा इलीगल इमिग्रेंट नहीं होना चाहिए। ठीक, ये है। कोई भी जो एनिमी एलियन है, जैसे मान लीजिए पाकिस्तान के कोई व्यक्ति है, वो आगे, उसको भी नहीं मिलेगी, ठीक, उनको भी राइट नहीं है। दूसरा है जिसको हम बोलते हैं बाय डिसेंट, ठीक, वंश के आधार पर, वंश परंपरा। वंश मतलब जैसे आप हुए, आपके बच्चे हुए, आपके बच्चों के बच्चे हुए, आपके बच्चों के बच्चों के बच्चे हुए, उस तरीके की उसको हम बोलते हैं वंश परंपरा। A person born outside India on or after January twenty six fifty but before December ten nineteen ninety two is a citizen of India by descent if his father was a citizen of India at the time of his birth. एक ये भी प्रोविजन है कि कोई भी पर्सन जिसका जन्म, जिसका बर्थ नाइनटीन नाइंटी टू से पहले और नाइनटीन फिफ्टी, छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी के बाद किसी भी कंट्री में हुआ हो, कहीं पर भी हुआ हो, किसी भी देश में हुआ हो, उसको भी हम इंडिया का सिटीजन मानेंगे अगर उनके फादर इंडिया के सिटीजन है। अब इस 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 मैटर को लेकर के बड़ा इशू हुआ जेंडर, क्योंकि हमारे जो मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन वो उसका एस्टेब्लिशमेंट हो चुका था और महिला ने फिर उन्होंने आपत्ति उठाई, इसके ऊपर क्वेश्चन उठाया कि ये प्रोविजन जो है ये तो जेंडर डिस्क्रिमिनेट करता है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन से जुड़ा हुआ है, इसको चेंज करने की जरूरत है, रिक्वायरमेंट है। पापा होगा तभी नागरिकता मिलेगी, मम्मी ने क्या बुरा कर लिया भाई, why not mother also. ठीक है, ये क्या मतलब हुआ कि पापा इंडिया का सिटीजन होना चाहिए तभी मिलेगी, मम्मी इंडिया की सिटीजन है और फादर कोई अदर कंट्री का सिटीजन है तो नहीं मिलेगी। तो इसके खिलाफ उन्होंने आवाज उठाई, तो इसमें अमेंडमेंट किया गया और अभी प्रोविजन ये है कि इंडिया का कोई भी, उसका मदर और पेरेंट्स में कोई भी हो, फादर हो या मदर हो, अगर वो इंडिया के सिटीजन है इस टाइम पीरियड में और उनका बर्थ कहीं बाहर कंट्री में हुआ है तो उसको भी हम वंश के आधार पर, डिसेंट के बेसिस पर इंडिया में Citizenship प्रोवाइड कर देते हैं। ठीक है, ये भी सिंपल सी चीज है। अब एक और है कि a person born outside India on or after December nineteen ninety two is considered as a citizen of India if either of his parents is a citizen of India at the time of his birth. ठीक है, तो सेम वही चीज मैंने बता दिया कि नाइनटीन नाइंटी टू के बाद से अगर आप फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि आप घूमने गए, आप स्टडी करने गए, स्टडी वीजा पर गए आप ऑस्ट्रेलिया, और आपको वहां पर ऑस्ट्रेलियन लड़की पसंद आ गई। ठीक है, आप लड़के हैं, आपको वहां पर जाकर के लड़की पसंद आ गई ऑस्ट्रेलियन, अब पसंद आ गई, प्यार मोहब्बत हो गया, बच्चा हो गया, प्यार की निशानी आ गई। अब प्यार की निशानी आपकी आ गई, आपका गिफ्ट आ गया बच्चा, तो उस टाइम आप तो इंडिया के सिटीजन हैं, ठीक है, लेकिन आपके बच्चे का बर्थ हुआ इंडिया के बाहर और उसकी मदर भी इंडिया की सिटीजन नहीं है, लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आपको ये राइट देता है कि अगर आप चाहते हैं तो उसको इंडिया के सिटीजन बना सकते हैं, उसके पास राइट रहेगा कि आप ऑस्ट्रेलिया में रहना चाहते हैं, उसका सिटीजन बनाना चाहते हैं तो उनकी Citizenship एक्ट के अकॉर्डिंग देखो, लेकिन इंडिया में आपके पास राइट है क्योंकि आपके पापा हैं वो इंडिया के सिटीजन हैं। ठीक है, अगर मम्मी होती, कोई लड़की गई ऑस्ट्रेलिया पढ़ने गई, कोई लड़का पसंद आ गया, वहां पर बच्चा हो गया, तो उनके पास भी राइट रहता है कि उस बच्चे को इंडिया की Citizenship मिल जाएगी, इंडिया की Citizenship जो है वो वहां पर प्रोवाइड कर दी जाए। तो ये है, ठीक है, एक को नागरिक होना चाहिए, तो ऐसे आपका बच्चा जहां पर आप चाहोगे वहां की Citizenship आपको मिल जाएगी। ठीक है, अब इसके साथ साथ एक और चीज है, ध्यान रखिए कि जन्म के बाद आपका पंजीकरण जरा करवाना जरूरी है, ठीक है। December two thousand four onwards, a person born outside India shall not be a citizen of India by descent unless his birth is registered at the Indian consulate within one year of the date of birth or with the permission of the central government after the expiry of the said period. तो सेम वही है कि आपको वहां पर वो करना पड़ेगा, इंडियन काउंसुलेट के पास जाकर के रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि देखो भाई मैं इंडिया का सिटीजन हूं, but my wife is not Indian citizen, she is Gori ma'am, Gori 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 Gori, है ना, we both fell in love and our love product जो है is our child, so I <laughs> want to I want to make him a Indian citizen, so I came here to register his name, है ना, his birth. तो तुम वहां पर रजिस्टर करवाना मैंडेटरी है, ध्यान रखना, क्योंकि आप लोग पढ़ने वाले हो, स्टडी करने वाले हो, भरोसा नहीं है ना, आप लोग कभी भी जा सकते हो बाहर वर्क करने चले जाओ, I F S बन गए, मान लीजिए I F S बन गए, इंडियन फॉरेन सर्विस में गए और आप बाहर जाकर के घूम रहे हो, है ना, कुछ भी हो सकता है भाई। तो आप रजिस्टर करवा लेना, है ना, विद इन वन ईयर बच्चा जब हो जाए तो within one year Indian consulate के पास जाकर के रजिस्ट्रेशन जरूर करवा लेना, नहीं तो इंडिया की Citizenship नहीं मिलेगी उस बच्चे को, ये प्रॉब्लम रहेगी, इसको ध्यान रख लेना है। चलिए आगे चलते हैं। और ठीक, उसमें भी आपको एक बेसिक सी कुछ फॉर्मेलिटीज पूरी करनी पड़ती हैं, आपको एक अंडरटेकिंग देनी पड़ती है राइटिंग में कि उनके पास जब आवेदन कर रहे हैं तो उनके बच्चा जो है, उनके जो चाइल्ड है, ठीक है, चाइल्ड के पास किसी भी कंट्री का पासपोर्ट नहीं है, वो पैदा हो गया लेकिन उसके पास पासपोर्ट नहीं है किसी भी कंट्री का, तो आप देंगे तो आपको इंडिया की Citizenship जो है वो मिल जाएगी। अब अगले पर हम चलते हैं, ठीक। Further a minor who is a citizen of India by virtue of descent and is also a citizen of any other country shall cease to be a citizen of India if he does not renounce the citizenship or nationality of another country within six months of his attaining full age। ठीक है, इस चीज को समझिए किसका मतलब क्या है, इसको मैं बस एक्सप्लेन करता हूं एग्जाम्पल के तौर पर। मान लीजिए किसी का जन्म हुआ, ठीक है, इसको समझिए कि फादर जो है, फादर जो है वो मान लेते हैं इंडियन है, ठीक है, मदर है, मदर जो है उसको हम बात कर लेते हैं कि वो है यू एस ए की। अब इन दोनों में क्या हो गया, दोस्ती होगी, प्यार हो गया, इनका हो गया बच्चा, तो इसके बच्चे का हो गया बर्थ। अब ये बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया, ठीक है, इनका बर्थ हुआ यू एस ए में, तो मान लेते हैं कि इसको यू एस ए की Citizenship मिल गई, ठीक है, लेकिन इन्होंने इंडियन काउंसलेट में भी रजिस्ट्रेशन करवा रखा है, ठीक है। उस टाइम पासपोर्ट नहीं बनाया है, पासपोर्ट बनने में टाइम लगता है ना, एटीन प्लस होने पर आपका पासपोर्ट बनता है। तो मान लीजिए कि you Indian consulate में रजिस्टर करा दिया कि ठीक है देखो भाई एक पर्सन जो है ना वो इंडिया से है, दूसरा विदेश से है, तो हम इसका इंडिया के इंडियन काउंसलेट में रजिस्ट्रेशन करा देते हैं। रजिस्ट्रेशन उन्होंने करवा दिया, लेकिन उन्होंने Citizenship नहीं ली अभी भी इंडिया की, ठीक है, इंटरेस्ट नहीं दिखाया। यू एस ए की Citizenship उसको मिल गई। अब वो बच्चा थोड़ा बड़ा होता है, ग्रो करता है, ठीक है, और ग्रो करता करता लेस देन एटीन इयर्स, वो अठारह साल से पहले, यानी जिसको बोल बोलते हैं बालिग होना, मैच्योर होना, अडल्ट होना, वो अडल्ट नहीं है अभी। अडल्ट होने से पहले ही वो चाहते हैं कि भाई अमेरिका में हमें नहीं लग रहा सही, हम इंडिया की Citizenship लेना चाहते हैं, जाना चाहते हैं। तो ऐसे में उनको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उनको जो नेशनैलिटी है ना दूसरे देश की, वो छोड़नी पड़ेगी, ठीक है, छोड़नी पड़ेगी, उनकी नेशनैलिटी छोड़ देंगे और फिर उसके बाद वो इंडिया के सिटीजन बन सकते हैं, इंडिया की Citizenship जो है अडोप्ट कर सकते हैं। तो बड़ा होने के बाद भी आपके सामने एक प्रोविजन है, ठीक है, क्लियर। चलिए, ये भी एक प्रोविजन उनके पास रहता है। अगला है रजिस्ट्रेशन से, बाई रजिस्ट्रेशन, तो पंजीकरण से भी आप इंडिया की Citizenship ले सकते हैं। By registration, the central government may on an application registered as a citizen of India any person not being an illegal migrant if he belongs to any of the following categories, namely कुछ कैटेगरीज इंडिया ने डिसाइड किया है, अगर उन कैटेगरीज से अगर कोई पर्सन है उसको हम रजिस्ट्रेशन के थ्रू भी इंडिया की Citizenship दे सकते हैं। बस वो इलीगल इमिग्रेंट नहीं होना चाहिए, इलीगल इलीगल माइग्रेंट जो है वो नहीं होना चाहिए। सबसे पहला क्या, a person of Indian origin who is ordinarily resident in India for seven years before making an application of registration. मान लेते हैं कि इंडिया का कोई पर्सन है, विदेश में चला गया, अमेरिका अच्छा लगा अमेरिका में रहने लग गया, या कनाडा अच्छा लगा कनाडा में रहने लग गया, वहां की Citizenship ले ली। अब उसको अपने देश की मिट्टी की खुशबू याद आई, तेरी मिट्टी में मिल जाऊं गाना सुना ना, मिट्टी की खुशबू, वापस आया, वतन की याद आई, वापस आ गया, खेतों की याद आई, वापस आ गया, सात साल से इंडिया में ही रह रहा है, ठीक है, तो उसको भी ये राइट है कि वो यहां पर एप्लीकेशन दे सकता है, आवेदन दे सकता है कि भाई मैं वापस इंडिया का सिटीजन बनना चाहता हूं, तो उसको इंडिया की Citizenship दे सकते हैं, रजिस्ट्रेशन के थ्रू इंडिया की गवर्नमेंट कर सकती है। A person of Indian origin who is ordinarily resident in any country or place outside undivided India, ठीक है, कोई भी भारतीय मूल का व्यक्ति जो अविभाजित भारत, जब हमारा कोई ऐसा पर्सन, जब हमारा इंडिया पाकिस्तान के बीच में डिवीजन नहीं हुआ था, अलग नहीं हुए थे, ठीक है, बिफोर फोर्टीन अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन की बात कर रहे हैं, वो उस टाइम से ही अगर कहीं बाहर किसी अदर कंट्री में रह रहा है तो उसको भी हम रजिस्ट्रेशन के थ्रू हमारे इंडिया की Citizenship दे देते हैं। उनके लिए प्रोविजन जो है वहां पर आर्टिकल फाइव से इलेवन में है इंडिया के, लेकिन वो प्रोविजन केवल छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी तक के लिए थे कि अगर तब तक अगर वो इंडिया में वापस आ गए तो, तो उनको Citizenship मिल जाएगी। लेकिन कई लोगों ने डिसीजन लेने में देरी कर दी, हो सकता है कि उनको बहुत टाइम लग गया हो, उनको अब याद आ रहा हो, उनको रियलाइजेशन अब हो रहा हो कि भाई हमें तो इंडिया में ही रहना चाहिए, तो अभी भी वो पंजीकरण रजिस्ट्रेशन के माध्यम से आ सकते हैं। लेकिन अभी तो इसका चांस जो है वो इतना रहेगा नहीं, क्योंकि नाइनटीन फोर्टी सेवन और नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद से अगर हम बात कर लेते हैं अभी के करंट सिनेरियो का, तो कोई भी पर्सन मान लेते हैं नाइनटीन फोर्टी सिक्स में भी पैदा हुआ कहीं बाहर, है ना, इंडिया के सिटीजन रहा हो लेकिन बाहर चला गया हो मम्मी पापा के साथ, नाइनटीन फोर्टी सिक्स में नाइनटीन फोर्टी सेवन में एक साल का भी होगा, तो आज के टाइम में देखोगे तो सेवेंटी फाइव ईयर्स प्लस हो जाएगा वो, है ना। तो बहुत ही कम लोग ऐसे मिलेंगे कि सेवेंटी फाइव सेवेंटी एज में जिंदा रहेंगे, लेकिन उनके लिए प्रोविजन था कि आप बाई रजिस्ट्रेशन इंडिया में आ सकते हैं, किसी भी टाइम आपको हम Citizenship प्रोवाइड कर देंगे, ये है, ठीक है। A person who is married to a Indian citizen to a citizen of India and is ordinarily resident in India for seven years before making an application for registration. अब भाई ऐसा थोड़ी होता है कि इंडिया के लोग ही विदेशियों के साथ शादी करते हैं, विदेशी लोगों को भी इंडिया के लोग पसंद आते हैं, हम में भी कोई कमी थोड़ी है इंडियंस में। इंडियंस भी बड़े अच्छे होते हैं, हट्टे कट्टे होते हैं, जवान होते हैं, खूबसूरत होते हैं। राजीव गांधी खूबसूरत ही थे, ठीक है, बढ़िया थे, ठीक है। ऐसे ही और भी आप न्यूज़पेपर में खबरें सुनते होंगे, आजकल बहुत सारी न्यूज़पेपर में इस तरीके की न्यूज आती होंगी फोटोज के साथ कि गोरी मैम को पसंद आया भारतीय लड़का, है ना, गोरी लड़की ने की भारतीय लड़के के साथ शादी, इस तरीके की फोटो आपको देखने को मिलती होगी, इस तरीके की पिक्चर्स। स्माइल देखो, दांत देखो, मतलब खुशी अलग से झलकती है देखते क्यों हो, हो गोरी मैम के साथ शादी हो गई है। तो ऐसा होता है। तो मान लीजिए कोई पर्सन है जो विदेशी है, वो भारत के किसी Citizenship सिटीजन के साथ शादी कर लेता है, तो उसके पास भी राइट है कि वो इंडिया का सिटीजन बने। जैसे सोनिया गांधी आप देखेंगे, ठीक है, कहां से आए, इंडियन के साथ शादी करी, तो उनके पास भी राइट है कि वो इंडिया के सिटीजन बने, तो इंडिया की Citizenship उन्होंने ली, रजिस्ट्रेशन के बेसिस पर होती है वो, ठीक है, पंजीकरण के माध्यम से वो जो है आ, शादी जो है, नागरिकता जो है उनको मिलती है, वो इसी के बेसिस पर मिलेगी। लेकिन इसके लिए आपको कम से कम सात साल तक भारत में रहना पड़ेगा, सेवन ईयर्स तक इंडिया में रहना पड़ेगा। सात साल भारत में रहोगे तो आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो, ये बन सकते हो। Minor childrens of person who are citizen of India, ठीक है, भारत के जो नागरिक है उनके नाबालिग बच्चे जो कहीं बाहर गए हों, वहां पर पैदा हो गए हों, तो उनको कर सकते हैं। A person of full age and capacity whose parents are registered as citizen of India, कोई भी इंडिया का ऐसा पर्सन जिसके मम्मी पापा इंडियन है लेकिन वो बाहर चला गया, वो अपने आप को कूल ड्यूड समझता हो, यो ब्रो, है ना, I want to live in U S A, Washington D C, Los Angeles, है ना। और फिर उसको बाद में समझ में आया कि ना ये वाली जिंदगी नहीं है, वापस इंडिया में ही जाना पड़ेगा, वहीं पर दाल गलेगी हमारी, यहां पर दाल नहीं गलने वाली है। वहां पर हर गली मोहल्ले में ऐसे यो ब्रो घूमते हैं, लेकिन इंडिया में आ जाएगा तो बस पॉपुलर हो जाएगा, छा जाएगा, wow what a cool dude you are, है। उसको लगता है कि भाई इंडिया में आना चाहिए, तो वो भी रजिस्ट्रेशन के बेसिस पर इंडिया की Citizenship ले सकता है, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो आपको इंडिया की Citizenship के एक्ट में प्रोविजन मिलते हैं, ठीक है। A person of full age and capacity who or either of his parents were was earlier citizen of independent India and is ordinarily resident in India for twelve months immediately before making an application for registration, ये भी यहां पर आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इनको भी ये मिलता है, ठीक है। चलिए, अब भारतीय मूल का व्यक्ति किसको बोलते हैं, इंडियन ओरिजिन का पर्सन किसको बोलते हैं? A person shall be deemed to be of Indian origin if he or either of his parents was born in undivided India or in such other territory which become part of India after August fifteen nineteen forty-seven. Undivided India और नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद जो टेरिटरी, जैसे हमने गोवा लिया, पुडुचेरी, ठीक है, दमन एंड दीव, उनको हमने बाद में एक्वायर किया, बाद में हमने उनको अडोप्ट किया, तो उसके वो सिटीजन रहे हो, ठीक है, वहां पर बोर्न हुए हो, तो वो सब लोगों को हम इंडियन ओरिजिन का पर्सन जो है वो मानते हैं। फिर चाहे वो उसके बाद कहीं पर भी चले गए हो, किसी भी कंट्री में जाकर के रह रहे हो, कितने भी टाइम से रह रहे हो, उनको हम इंडियन ओरिजिन का पर्सन जो है वो बोलते हैं, ठीक। और इन सभी को जब इंडिया की Citizenship के लिए जब आप आवेदन करते हैं तो आपको एक शपथ, एक आपको ओथ लेनी पड़ती है इंडियन सिटीजन के लिए, Citizenship के लिए। एक और है जिसको हम बोलते हैं by naturalisation. The central government may on an application grant a certificate of naturalization to any person not being an illegal migrant if he possesses the following qualification. हमारी जो केंद्र की सरकार है वो भी कई लोगों को हम बोलते हैं प्राकृतिक रूप से नेचुरलाइजेशन के रूप से नागरिकता दे सकती है अगर उसके पास कुछ चीजें हों। That he is not a subject or citizen of any country where citizens of India are prevented from becoming subjects or citizens of that country by naturalization. यानी कोई ऐसी कंट्री का नागरिक ना हो जहां पर इंडियन सिटीजन्स के पास ये राइट ना हो।
जैसे को तैसा वाला हिसाब है। अगर इंडिया के सिटीजन को किसी अदर कंट्री में नेचुरल नेचुरलाइजेशन के साथ, उसमें भी बेसिकली रजिस्ट्रेशन ही है, वही होता है, तो उसके प्रोसेस से आपको अगर वहां पर Citizenship मिल सकती है तो उस कंट्री के सिटीजन को इंडिया में भी नेचुरलाइजेशन से Citizenship मिल जाएगी। अगर वहां पर नहीं मिलती है, इंडिया के सिटीजन को वहां पर ये राइट नहीं है, तो अदर कंट्री के सिटीजन को भी ये राइट इंडिया में नहीं मिलेगा। सिंपल से पाकिस्तान जैसे फॉर एग्जांपल आ गया, that if he is a citizen of any country he undertakes to renounce the citizenship of that country in the event of his application for Indian citizenship being accepted. ठीक है, अगर कोई पर्सन ये कहता है कि भाई मैं अभी करंट में दूसरी कंट्री का सिटीजन हूं, लेकिन जैसे ही मेरे को इंडिया की Citizenship मिलेगी मैं अदर कंट्री की Citizenship छोड़ दूंगा, तो ऐसे पर्सन को भी नेचुरलाइजेशन के बेसिस पर इंडियन गवर्नमेंट Citizenship दे सकती है। That he has either resided in India or been in the service of a government in India or partially the one and partially the other throughout the period of twelve months immediately proceeding for the date of application. अगर वो भारत में रह रहा हो, भारत की सरकार में काम कर रहा हो, ठीक है, तो एप्लीकेशन से रजिस्टर जो एप्लीकेशन देने से पहले बारह महीने तक कंटिन्यूअस ट्वेल्व मंथ तक इंडिया में रहो, तो उसको भी इंडिया की Citizenship जो है वो प्रोवाइड करने का प्रोविजन गवर्नमेंट कर सकती है। ठीक है, वो उसका राइट नहीं है कि होगा ही होगा, कर सकती है, वो अप्लाई कर सकता है, फिर वो इंडिया की गवर्नमेंट है वो डिसाइड करेगी करना है कि नहीं करना। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें हैं और ये बेसिक से चीजें, इसको आप अगर स्किप भी करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको आत्मा को शांति नहीं मिलेगी अगर मैं नहीं पढ़ूंगा तो तो मैं आपको एक बार रीड करके बोल देता हूं। That during the fourteen years immediately proceeding said period of twelve months he has either resided in India or been in the service of government in India or partially the one and partially the other for period amounting in the aggregation not less than eleven years। ठीक है, यानी कि टोटल ग्यारह साल तक वो भारत में रहा हो, इलेवन इयर्स तक, लास्ट फोर्टीन इयर्स के अंदर। सिंपल सा मतलब यह है कि अगर कोई पर्सन है वो चौदह साल के अंदर वो इंडिया में आया, इंडिया से गया, इंडिया में आया, इंडिया से गया, है ना, वीजा लिया, आया, काम किया, जॉब की, वर्क की किया, तो लास्ट फोर्टीन इयर्स में उसका इंडिया के अंदर रहने की जो टोटल दिन है वो आपके पास इलेवन इयर्स होने चाहिए कम से कम। ठीक है, इतने साल तक भारत में रहना चाहिए, और उसमें भी जो इमीडिएट ट्वेल्व मंथ है वो नॉन स्टॉप रेगुलर इंडिया में होना चाहिए, तब उसको आप ये Citizenship यहां पर प्रोवाइड कर सकते हैं। गुड करेक्टर होना चाहिए, अच्छा करेक्टर होना चाहिए। ठीक है, संविधान की आठवीं अनुसूची में जो कोई भाषा है, जो एट्थ शेड्यूल में जो लैंग्वेज है, उनमें से किसी के बारे में उसको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, ये सब बेसिस उनको देते हैं। इसीलिए आप देखना कि बहुत सारे इंडिया में जैसे ये प्रोविजन है ना, यहाँ पर इस प्रोविजन के लिए आप देखोगे तो इंडिया में बहुत सारे फॉरेनर्स आते हैं, और वो बहुत सारे फॉरेनर्स इंडिया में आकर के क्या करते हैं, वो इंडिया की कोई लैंग्वेज की स्टडी करते हैं, इंडियन लैंग्वेज की स्टडी करते हैं। और इंडियन लैंग्वेज की स्टडी करने के बाद एक दो लैंग्वेज hindi भी सीख जाते हैं, इंग्लिश तो आती है, ठीक है, और लोकल रीजनल लैंग्वेज भी सीख लेते हैं एक दो, संस्कृत के ऊपर भी फोकस करते हैं। फिर वो लोग भी एप्लीकेशन डालते हैं इंडिया के अंदर कि हाँ भाई ठीक है, देखो हम इतने टाइम से रह रहे हैं, इंडिया की एट शेड्यूल, हमारा करेक्टर गुड है, एट शेड्यूल की लैंग्वेजेस को जानते हैं, तो हमें भी यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट जो है हमारे इंडियन की Citizenship दे दी जाए। एक मूवी है उसका नाम है मोहल्ला अस्सी, आप देखना, सनी देओल की मूवी है, मोहल्ला अस्सी है। उस मोहल्ला अस्सी नाम की मूवी को देखना, उसमें इस तरीके का कॉन्सेप्ट आपको मिलेगा। उसमें एक बाबा हो, एक फॉरेनर होती है, वो इंडिया के अंदर आती है पहले, और फिर इंडिया में आती है, बनारस के अंदर आती है शायद, और बनारस में आने के बाद वो देखते हैं कि यहाँ पर रिलीजन के बेस पर आप बहुत अच्छी इनकम कर सकते हो। रिलीजन जो है इंडिया के लोगों को ब्लाइंड कर देता है। तो फिर वो बड़ा ही दिमाग लगा करके चालाकी से क्या करती है, एक इंडिया वहां पर एक पर्सन होता है जो मीडिएटर होता है बेसिकली, जो आपको हाउस वगैरह रेंट पर दिलवाने का काम करता है कमीशन बेसिस पर, और शायद वो बार्बर होता है, बार्बर। तो वो फॉरेनर वहां पर आकर के स्टडी करती है, कुछ साल रहती है, कुछ लैंग्वेज सीखती है, और फिर उस बार्बर के साथ वो शादी कर लेती है, विवाह कर लेती है, और फिर बाबा बन जाता है उसका बार्बर, है ना, वो बार्बर बाबा बन जाता है, बार्बर बाबा, ठीक है। और फिर उसके बाद वो कैसे इंडिया के अंदर पैसा अर्न करते हैं, रिस्पेक्ट अर्न करते हैं, वो दिखाया। तो वो भी वो मूवी देखोगे तो वहां से भी आपको एक आइडिया जो है वो पता चलेगा कि कैसे इंडिया में फॉरेन पर्सन जो है, जो विदेशी लोग हैं, वो किस तरीके से उनको इंडियन Citizenship जो है प्रोवाइड कर दी जाती है। ये भी आपको मोहल्ला अस्सी नाम है उस मूवी का, उसको देख लेना, ठीक है। बाकी ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इनको स्किप कर सकते हैं। जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसके आगे मैं नोट्स वही बनाना जहां पर मैं ये लिखूं इंपॉर्टेंट I am P, जितने भी, ये केवल मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं क्योंकि बुक के अंदर है तो आपको अंडरस्टैंड हो जाए, समझ जाओ, उस हिसाब से मैं बता रहा हूं। इंपॉर्टेंट वही है जिसके आगे मैं लिखूंगा इंपॉर्टेंट, उसी को ही नोट्स बनाना है, उसी को ही हाईलाइट करना है, ठीक है। जिसके आगे मैं इंपॉर्टेंट ना लिखूं तो उसको हाईलाइट नहीं करना, ठीक है, ना ही उसके नोट्स बनाना। ये बाकी चीजें बस मैं आपको केवल समझाने के लिए, to make you understand better, तो मैं आपको वो बोल रहा हूं, इस चीज को आप समझते हुए चलना है, ठीक है। चलिए ये चीजें हैं, ठीक है, इसको आप स्किप कर सकते हैं, आपके काम का नहीं है, ठीक, स्किप कर सकते हैं इन चीजों को। सिंपल सी एक चीज थी, उसको बहुत कॉम्प्लिकेशन कर दिया गया है। एक और है कि by incorporation of territory if any foreign territory becomes a part of India, ठीक है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको बना लेना। The government of India specifies the persons who among the people of territory shall be the citizen of India. अगर मान लेते हैं कि इंडिया ने कोई टेरिटरी एक्वायर की, इंडिया के पास आई, तो वहां का जो सिटीजन है ना वो भी इंडिया का सिटीजन हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल हमने देखो, अगर हम बात करते तो आपने देखा कि पौंडीचेरी, ठीक है, फिर हमने देखा गोवा, फिर हमने देखा दमन एंड दीव, है ना। तो ये सभी ऐसे एरियाज थे जिनके ऊपर पुर्तगीज और फ्रेंच उनका कंट्रोल था आफ्टर इंडिपेंडेंस भी, आजादी के बाद भी। तो time to time after a several time of period हमने इनको इंडिया में मिलाया, तो वो हमारे एक्वायर्ड एरियाज में आ गए थे। तो वहां के जो सिटीजन होते थे ना, तो पहले उनको फ्रांसीसी, फ्रेंच Citizenship, पुर्तगीज Citizenship, इस तरीके की चीजें उनके पास होती थी, तो उनको हमने इंडिया की Citizenship दे दी। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि अभी करंट में अगर हम पाकिस्तान को एक्वायर कर लें, ठीक है, पूरा पाकिस्तान एक्वायर कर लिया जाए, वो टेरिटरी हमें मिल जाए, तो पाकिस्तान के जितने भी सिटीजन होंगे वो सारे इंडिया के सिटीजन हो जाएंगे। नेपाल को एक्वायर कर लें, नेपाल के सिटीजन इंडिया के सिटीजन हो जाएंगे। बांग्लादेश को एक्वायर कर लें, है ना। तो ये एक सिस्टम है Citizenship के लिए, ठीक है। अब कुछ स्पेशल प्रोविजंस भी हैं असम अकॉर्ड को लेकर के, है ना। Special provisions as to citizenship of persons covered by the Assam Accord, और वो क्या है उसको भी देख लेना है। असम समझौता जो है नाइनटीन एटी फाइव में, उसको देख लेते हैं कि क्या हुआ था, किस तरीके से था। असम अकॉर्ड थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इंडिया में जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं वो टाइम टू टाइम आते रहे हैं, बहुत आते हैं, और सबसे ज्यादा इलीगल वो इलीगल माइग्रेंट्स जो आ रहे हैं वो बांग्लादेश से आए हैं। क्या हुआ इसको समझिए ध्यान से। नाइनटीन सेवेंटी वन में नाइनटीन सेवेंटी वन के अंदर क्या होता है कि इंडिया और पाकिस्तान की वार होती है, ठीक है, वार होती है इंडिया और पाकिस्तान। तो उस टाइम बांग्लादेश नहीं था, ये ईस्टर्न पाकिस्तान था, इसको हम बोलते थे पश्चिमी पूर्वी पाकिस्तान। तो बांग्लादेश को सेपरेट, इसको इंडिपेंडेंट, इसकी आजादी के लिए वो वार, वो फाइट हुई। अब जब वो वार हुई ना, तो जो वेस्टर्न पाकिस्तान था, जो पश्चिमी पाकिस्तान, जो मेन पाकिस्तान है, उनकी आर्मी ने, उनकी मिलिट्री ने यहाँ के जो लोग थे, सिटीजन थे, जो बांग्ला के, बांग्लादेश के जो नागरिक थे, उनके ऊपर बहुत ज्यादा क्रूअल, क्रूएली उनके पास साथ उनके साथ बिहेव किया। एक साथ लाइन में खड़ा करके गोलियों से मारा गया उनको। जो भी मिल जाता, जो भी बांग्ला मुक्ति के साथ जुड़ा हुआ था, जो भी सेपरेट बांग्लादेश की डिमांड करता था, हर किसी को ढूंढ ढूंढ करके गोली से मारा गया। तो ऐसे में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुई, तो लोगों को सिक्योरिटी नहीं फील हुई, लोगों को लगा यार बांग्लादेश में रहेंगे तो मारे जाएंगे। तो बहुत बड़ी पॉपुलेशन जो है वो माइग्रेट करके इंडिया में आई नॉर्थ ईस्ट के अंदर, और नॉर्थ ईस्ट में भी मैक्सिमम जो पॉपुलेशन थी वो आकर के आई असम के अंदर, ठीक है। असम और इन्हीं में नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट थे, मेघालय, असम और इनमें के अंदर आई।
अब उसमें एक और प्रोविजन था I L P का, इनर लाइन परमिट। तो इनर लाइन परमिट के कारण बहुत सारे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स में ये लोग नहीं जा पाए, तो मैक्सिमम ने आकर के शरण ली, जगह ली असम के अंदर। तो ऐसे में असम के अंदर जो हमारा जननांकीय ढांचा था, जो डेमोग्राफी थी ना, आप देखोगे तो उसमें बहुत बड़ा चेंज आ गया। इंडियन सिटीजन और बांग्लादेशी माइग्रेंट्स, उनकी पॉपुलेशन जो है बहुत लगभग लगभग पैरेलल से होने लगी। लाखों में, मिलियंस में लोग यहां पर आकर के रहे। जब ऐसे में हुआ तो असम के जो मूल निवासी थे, जो ओरिजिनल वहां के रेजिडेंट थे, उनको यह थ्रेट हुआ कि भाई अगर इतनी बड़ी पॉपुलेशन अगर यहां पर आ गई तो असम के रिसोर्सेज के ऊपर भी कंट्रोल हो जाएगा उनका, ठीक है, रिसोर्सेज के ऊपर, एम्प्लॉयमेंट पर भी कंट्रोल हो जाएगा। और अगर इनको Citizenship दे दी गई तो वोटिंग में, इलेक्शन के टाइम वोटिंग में भी इनका कंट्रोल रहेगा, इनका बड़ा रोल रहेगा। तो जो मेन वहां के जो मूल निवासी थे, मेन रेजिडेंट थे, उनको वोटिंग राइट, उनके वोट्स की वैल्यू जो है वो इतनी रहेगी नहीं। तो इंडिया की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इनके आगे पास आसपास घूमेंगी, इनको ज्यादा वैल्यू करेंगी। जो मेन वहां के असम के जो निवासी थे उनको इतनी ज्यादा वैल्यू देगी नहीं। तो असम में इसके लिए बहुत बड़ा प्रोटेस्ट हुआ बहुत पहले से ही। अभी भी अगर आप देखोगे ना, जो दो हज़ार उन्नीस का जो सी डबल ए है, जो सी डबल ए है, Citizenship अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार उन्नीस, इसको लेकर के भी अगर इंडिया में सबसे ज्यादा कोई वॉयलेंट अगर प्रोटेस्ट अगर हुआ है तो वो असम के अंदर ही हुआ है। इसको मैं जब कल की क्लास आपके लिए लूंगा ना, इसमें मैं Citizenship अमेंडमेंट एक्ट को एक्सप्लेन करूंगा कि इंडिया में किस किस टाइम आया, कैसे कैसे आया। वो फ्री एंड क्लास रहेगी, उसमें कोई पी पी टी नहीं होगी, उसमें मैं आपको राइट डाउन करके चीजें टाइमलाइन के साथ एक्सप्लेन करूंगा। बहुत मजेदार क्लास होने वाली है, इंटरेस्टिंग सी क्लास रहेगी, उसको ज्वाइन करना। तो उसमें मैं समझाऊंगा कि ओनली असम के अंदर ही इतना ज्यादा वॉयलेंट प्रोटेस्ट क्यों हुआ। इंडिया के अदर एरियाज में भी हुआ, लेकिन वहां पर छोटा छोटा कुछ कुछ प्लेसेस में, जैसे दिल्ली में शाहीन बाग वाले इलाके में हुआ है ना, वेस्ट बंगाल के कुछ एरियाज में हुआ, बाकी जगह पर नहीं हुआ, बाकी जगह पर मामला ठीक था। लेकिन असम के अंदर अभी भी वॉयलेंट प्रोटेस्ट जो है वो कंटिन्यू है। इवन लॉकडाउन में भी वो इस चीज को प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो उसका रीजन ये था कि यहां पर इतनी बड़ी पॉपुलेशन अगर आकर के असम के अंदर रहेगी तो वहां के जो मूल निवासी हैं, जो ओरिजिनल जो वहां के सिटीजन हैं, जो वहां के रेजिडेंट हैं, उनके राइट्स जो है ना वो कम हो जाएंगे, वो कॉम्प्रोमाइज हो जाएंगे, उनके रिसोर्सेज, उनकी जॉब्स वो कॉम्प्रोमाइज हो कॉम्प्रोमाइज हो जाएंगे। तो यही चीज नाइनटीन सेवेंटी वन में भी हुई, बड़े पॉपुलेशन असम में आई। अब वो असम में आ तो गए, अब वो वापस नहीं जाना चाहते थे।
उन्होंने कहा कि यार बांग्लादेश में जाएंगे तो भाई हम वहां नहीं जाना चाहते क्योंकि हमारी लाइफ सेफ नहीं है, अब हम इंडिया में आ गए, अब यहीं पर रहना चाहते हैं। तो इंडिया तो इंडिया है, इंडिया तो सबका welcome करता है। तो इंडिया ने कहा कि चलो इनको भी Citizenship दे देते हैं। तो उसको लेकर के काफी डिस्प्यूट हुआ, लड़ाई झगड़ा हुआ। तो गवर्नमेंट, इंडिया गवर्नमेंट और असम जो है उसके बीच में एक समझौता होता है जिसको असम अकॉर्ड हम बोलते हैं नाइनटीन एटी फाइव का, और उसमें कुछ प्रोविजन कर दिए जाते हैं। क्या प्रोविजन करते हैं? सबसे पहला provision, all persons of Indian origin who came to Assam before the January one nineteen sixty six from Bangladesh and who have been ordinarily residents in Assam since the date of their entry into Assam shall be deemed to be citizen of India as from the January nineteen sixty six। ठीक है, तो उन्होंने क्लियर कर दिया कि नाइनटीन सिक्सटी सिक्स से पहले जो भी पर्सन इंडिया में आए, असम के अंदर बांग्लादेश से आए, वो सब इंडिया के सिटीजन जो हैं वो कहलाएंगे, उन सभी को भारत का नागरिक कहा जाएगा। ठीक है, सबसे पहली चीज। तो ये तो हो गए जो पुराने आए थे, ठीक है, मामला सुलट गया, ये हो गया, क्योंकि उस टाइम और भी बहुत सारे प्रोविजन थे ना, तो ये मामला मान लिया गया कि चलो ठीक है आगे मान लिया, क्योंकि हमारे पास एक प्रोविजन था आ, आजादी के साथ नाइनटीन फिफ्टी तक हमने एक प्रोविजन किया था ना, कोई भी ऐसा पर्सन जो इंडिया का है वो पाकिस्तान में चला गया है ना, तो वो पाकिस्तान से इंडिया में आ सकता है, Citizenship मिल जाएगी। तो बांग्लादेश वो पाकिस्तान का ही पार्ट था नाइनटीन सेवेंटी वन तक, तो उसी प्रोविजन को बेसिकली एक तरीके से हमने एक्सटेंड कर दिया Citizenship एक्ट के अकॉर्डिंग, और हमने कहा कि भाई नाइनटीन सिक्सटी सिक्स जनवरी तक जो आए वो तो इंडिया के कंप्लीट सिटीजन माने जाएंगे, लेकिन नाइनटीन सिक्सटी सेवन के बाद, सिक्सटी सिक्स के बाद every person of Indian origin who came to Assam on or after the January nineteen sixty six but before the March twenty fifth nineteen seventy one from Bangladesh and who has been ordinarily resident in Assam since the date of his entry into Assam and who has been detected to be a foreigner shall register himself, है ना। तो उन्होंने कहा कि नाइनटीन सेवेंटी वन तक जितने भी लोग हैं, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स से सेवेंटी वन तक जितने भी लोग इंडिया में आए उनको एक बार अपना रजिस्ट्रेशन इंडिया में करवाना पड़ेगा, ठीक है, और अपने प्रवेश के समय से ही वो असम में निवासी रहे तो उनको एक बार अपना रजिस्ट्रेशन यहां पर करवा देना पड़ेगा। एंड और रजिस्टर करने के बाद such a registered person shall be deemed to be a citizen of India for all purposes as from the date of expiry of period of ten years from the date of detection as a foreigner, ठीक है।
तो सिंपल सा इनको कहा कि इतने टाइम के लोग अगर आएंगे, अगर वो रजिस्टर करवा लेते हैं, ठीक है, तो रजिस्टर करवाने के बाद उनको हम एक स्टेटस दे देंगे और आफ्टर रजिस्ट्रेशन के दस साल के बाद उनको इंडिया की Citizenship के सारे के सारे चीजें जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। But in the intervening period of ten years he shall have the same rights and obligation obligations as a citizen of India excepting the right to vote. Assam की जो पॉलिटिकल पार्टीज थी उनका मेजर इशू, मेजर कंसर्न यही था कि बांग्लादेश से ज्यादातर लोग आए, अगर उनको Citizenship दे दी तो यहां पर एक दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो ज्यादा डोमिनेंट हो जाएंगी, इंडियन पॉलिटिकल पार्टीज को नहीं पार्ट मिल पाएगा। तो उनके इस इशू को सोल्व करने के लिए एक कर दिया गया कि भाई ये जितने भी नाइनटीन सेवेंटी वन तक जितने भी आए असम के अंदर, जो बांग्लादेश के साथ जब जब वो वार का जब मामला था, तो ट्वेंटी फिफ्थ मार्च शायद जो डेट है यहां पर आपकी जो दी गई है है ना, वही दी गई है, March twenty fifth nineteen seventy one. उस टाइम तक जितने भी लोग आ गए हैं उन लोगों को अब हम वापस तो भेज नहीं सकते, वो जा नहीं रहे, ह्यूमन इनह्यूमन हो जाएगा। तो हम एक काम करते हैं कि हम उनको इंडिया की Citizenship के सारे बेनिफिट्स दे देते हैं, लेकिन टेन इयर्स के लिए, अगले दस साल के लिए वो वोट नहीं डाल सकेंगे, उनके पास राइट टू वोट नहीं होगा। बाकी सब राइट होंगे, फंडामेंटल राइट्स होंगे, गवर्नमेंट की स्कीम्स एप्लीकेबल होंगी, सब चीजें मिलेंगी, आइडेंटिटी कार्ड सब बनेगा, लेकिन वो वोट नहीं डाल सकेंगे टेन इयर्स के लिए। दस साल के बाद डालेंगे, क्योंकि दस साल का टाइम पीरियड बहुत होता है, इस टाइम पीरियड में वो घुल मिल जाएंगे और इंडियन सिटीजन और जो इंडिया के जो मूल निवासी और ये सब आपस में मिल करके एक अच्छा हार्मोनी वाला एनवायरनमेंट क्रिएट कर लेंगे। तो ये वाला प्रोविजन उसमें किया गया था, बाकी सारा मामला ठीक था। अब एक और इशू है, उस इशू को हम थोड़ा सा देख लेते हैं जो बहुत मेजर इशू है, इंपॉर्टेंट इशू है कि भारत की नागरिकता कैसे जा सकती है, ठीक है, इंडिया की Citizenship कैसे जा सकती है, ठीक है। एक सेकंड दीजिए, ये कौन सा हो गया भाई। चलिए जी, तो जरा हाउस the जोश बताएं, कैसे है जोश है कि नहीं, क्या हाल चाल है अभी आपका? अब एक इंपॉर्टेंट सी चीज और आने वाली है, हाउस the जोश, कैसे है जोश, बने हुए हैं कि नहीं?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यही हाई जोश आपको रखना है और इसी हाई जोश के साथ क्लास में बने रहना है, ठीक है। जोश कम नहीं होना चाहिए लाइफ में, यही है, जोश जितना ज्यादा जोश बस उतना आगे आपको सारी चीजें होती रहेगी। तो जोश के साथ बने रहना है, ठीक है। और जितने भी नए दोस्त आते हैं वो क्लास को लाइक शेयर जरूर करा करो यार, आप शेयर नहीं करते हैं क्लासेस को, है ना, लाइक शेयर करते रहा करो। जितनी भी जगह आपके दोस्त मिले, आपको कोई भी मिले तो शेयर जरूर करना है। चलिए तो अब बात कर लेते हैं कि Citizenship खत्म कैसे होती है। अभी तक तो हमने देखा कि Citizenship मिलती कैसे है, अब Citizenship का एंड भी तो हो जाता होगा। तो एंड होने के तरीके क्या है? केवल तीन ही तरीके हैं इंडिया के अंदर। इंडिया का अगर हम बात करते हैं तो जो Citizenship एक्ट है नाइनटीन नाइंटी फाइव का, वो तीन वे बताता है इंडिया में जो Citizenship के लूजिंग का है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लीजिएगा। यहां से क्वेश्चन जो है आता है, इसका मेन मेन क्या है उनको हम समझ लेते हैं, ठीक है। सबसे पहला है जिसको हम बोलते हैं रिनाउंसिएशन, दूसरा टर्मिनेशन एंड थर्ड जो है वो डिप्रिवेशन। तो सबसे पहले की अगर हम बात करते हैं रिनाउंसिएशन का मतलब क्या है कि any citizen of India of full age and capacity can make a declaration renouncing his Indian citizenship. Upon the registration of that declaration that person ceases to be a Indian citizen of to be a citizen of India. ठीक है, सिंपल सा मतलब है कि आप इंडिया के सिटीजन हैं, नागरिक हैं, और अब आपको लगता है कि भाई ना, मैं इंडिया का सिटीजन नहीं रहना चाहता, मेरे को पसंद नहीं है, या मैं किसी अदर कंट्री का सिटीजन बनना चाहता हूं। या मान लेते हैं कि आपको पसंद आ गया वेस्ट इंडीज, क्रिस गेल वगैरह टाइप की वेस्ट इंडीज की क्रिकेट टीम आई खेलते हुए, आपने देखा कि यार ये तो बड़े कूल है, मस्ती मजाक करते रहते हैं, गाना वाना गाते रहते हैं, एंटरटेनिंग है, बीच वाला कंट्री है, चलो वेस्ट इंडीज चलते हैं, त्रिनिदाद एंड टोबैगो, जमाइका, वहां पर सेंट लूसिया, उस जगह पर जाकर के अपना घर बसाते हैं, ठीक है, वहां के सिटीजन बनते हैं। तो अगर मान लीजिए आपको कहीं और कंट्री की Citizenship लेनी है तो आपको इंडिया की Citizenship एक डिक्लेरेशन से आप छोड़ सकते हैं, त्याग कर सकते हो कि ठीक है भाई अब से मैं इंडिया का सिटीजन नहीं हूं क्योंकि मैं दूसरी कंट्री की Citizenship लेना चाहता हूं या मैं वहां का सिटीजन बन रहा हूं, मामला खत्म। तो इससे आप एक कर सकते हैं, सिंपली चला जाएगा, ठीक है। दूसरा क्या है, अग, अगर हम बात करते हैं कि कोई भी पर्सन, ठीक है, इस तरीके की चीजें आप करोगे, ये आपके लिए काम का नहीं है कि युद्ध में व्यस्त हो और वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है।
Further, when a person renounces his Indian citizenship, every minor child of that person also loses Indian citizenship. यानी कि मान लेते हैं कि आप बड़े हैं, आपका बच्चा हो रखा है, दस बारह साल का है, सात आठ साल का है, सोलह साल का है, एक दो महीने का, जितना भी जो भी माइनर है, लेस देन एटीन ईयर्स का एज है, तो उनकी Citizenship भी चली जाएगी। अगर आपने इंडिया की Citizenship छोड़ी तो उनकी Citizenship भी चली जाएगी, उनको भी Citizenship नहीं रहेगी। But however, when such a child attains the age of eighteen, he may resume Indian citizenship. तो आपने एक वो प्रोसेस देखा था ना, रजिस्ट्रेशन है ना, नेचुरलाइजेशन, तो उसके बेसिस पर अगर आप एटीन ईयर्स के हो जाते हो तो आप इंडिया की Citizenship ले सकते हो, रिज्यूम कर सकते हो, ठीक है। ये है। दूसरा जिसको हम बोलते हैं by termination, when an Indian citizen voluntarily या consciously, knowingly and without duress, undue undue influence or compulsion acquires the citizenship of another country, his Indian citizenship automatically terminates. This provision, however, does not apply during a war in which India is engaged. Simple सा है कि कई सारे लोग वो कहें कि भाई हम इंडिया के भी सिटीजन रहना चाहते हैं, हम अदर कंट्री के भी सिटीजन रहना चाहते हैं, इंडियन सिटीजन और फॉरेन सिटीजन दोनों की Citizenship नहीं छोड़ना चाहते, तो ऐसा नहीं हो सकता। इंडिया में तो आप एक ही सिटीजन हो सकते हो, या तो इंडियन या फॉरेनर। तो ऐसे में अगर आप इंडिया के सिटीजन हैं और आपने किसी अदर कंट्री की Citizenship ले ली और आपने डिक्लेयर नहीं किया कि मैं इंडिया की Citizenship छोड़ रहा हूं, तो ऑटोमेटिकली भी टर्मिनेट हो जाएगी, रहोगे ही नहीं। इंडिया में सिंपल सा कॉन्सेप्ट है भाई कि या तो हमारे या हमारे नहीं, ठीक है, हमारे हो तो हमारे बन करके रहोगे, ठीक, दो लोगों के नहीं हो सकते हो, दो जगह के सिटीजन आप हो ही नहीं सकते हो, क्लियर सा प्रोविजन है उसके अंदर, ठीक है। एक और बाय डिप्रीवेशन, इसका मतलब क्या, वंचित। It is a compulsory termination of Indian citizenship by the central government if Bharat की केंद्रीय सरकार भी आपकी नागरिकता को टर्मिनेट करवा सकती है। इसका रीजन है if the citizen has obtained the citizenship by fraud, ठीक है, फर्जी तरीके से नागरिकता ली हो। अब आप कहोगे कि सर फ्रॉड से कैसे नागरिकता ले ली, तो आजकल तो सारे काम फ्रॉड से हो ही जाते हैं। हो सकता है गलत रॉन्ग डॉक्यूमेंट्स दिखा दिया हो, हो सकता है कि वो रजिस्ट्रेशन के थ्रू इंडिया में आने चाह रहा हो, इंडिया की Citizenship ले रहा हो, और उसने डॉक्यूमेंट्स में दिखाया हो कि उसके मदर और फादर वो इंडिया के सिटीजन रहे हैं, और बाद में पता चले वेरिफिकेशन के बाद कि भाई उसको उस टाइम तो Citizenship मिल गई, लेकिन इन फ्यूचर कभी गवर्नमेंट को पता चले कि भैया इसने डॉक्यूमेंट गलत प्रोवाइड किए, तो वो हो सकता है उसको उसकी Citizenship से हटा सकते हैं। एक और तरीका है फ्रॉड टाइप की इंडिया की Citizenship. आपको एक बहुत सिंपल सा वो बताता हूं। आपने जम्मू एंड कश्मीर का नाम सुना होगा, जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, इसको समझिए।
अभी यूनियन टेरिटरी है, लेकिन अगर हम इसकी बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर की नाइन, अगर हम बात करते हैं टू थाउजेंड नाइनटीन इससे पहले की, और इसमें भी कहां से इकतीस अक्टूबर thirty first ten two thousand nineteen, इससे पहले की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर एक फुल फ्लेज स्टेट होता था इंडिया का, और उसमें ड्यूल Citizenship का प्रोविजन था, एक जम्मू कश्मीर की Citizenship और एक इंडिया की Citizenship. जम्मू कश्मीर की जो असेंबली थी उसके पास ये राइट थे कि वो ये डिसाइड कर सकती है कि जम्मू कश्मीर का सिटीजन कौन होगा। अब जो भी जम्मू कश्मीर का सिटीजन होगा वो इंडिया का सिटीजन तो ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट होगा ही होगा, हमारे एक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने क्लियर प्रोविजन कर रखा था, ठीक है। लेकिन जो इंडिया का सिटीजन है वो जम्मू कश्मीर का सिटीजन नहीं होगा, ये जम्मू कश्मीर ने अपने Citizenship के एक्ट में डाला हुआ था। उसमें बहुत एक खतरनाक तरीके का प्रोविजन था, इसको समझिए कि जे एंड के का अगर मान लेते हैं इसका कोई सिटीजन है, ठीक है, और ये क्या है, विमेन है, ये क्या है, महिला है। अब इस विमेन की शादी करनी है भाई, एक एज के बाद शादी तो होती है, विवाह तो करना है, जरूरी है, कंपलसरी है, शादी का लड्डू है, खाओगे है ना, खाया तो भी पछताया, नहीं खाया तो भी पछताया, तो लोग सोचते तो खा करके ही पछता ले, चलो करके ही देख लेते शादी में ऐसा क्या है, क्या बेनिफिट मिल जाते हैं। तो मान लेते हैं कि एक ये विमेन है, ये अगर इसकी मैरिज होती किसके साथ, इंडियन सिटीजन के पास, इंडियन सिटीजन, तो जैसे ही इसका विवाह, इसकी शादी किसी भी इंडियन सिटीजन के साथ होती, जम्मू कश्मीर के अलावा, मान लीजिए महाराष्ट्र का कोई पर्सन है, उसके साथ इसने शादी कर ली, पसंद आ गए, तो इसकी जम्मू कश्मीर की Citizenship जो है वो खत्म हो जाती थी। उसकी जो ड्यूल Citizenship थी, उसके जम्मू कश्मीर में जितने भी राइट्स थे वो सारे कंप्लीटली खत्म हो जाते थे। अब वो केवल इंडिया की सिटीजन बनकर के रह सकती थी। ये एक प्रोविजन था, चलो मान लिया ठीक है, कुछ नहीं। लेकिन एक दूसरा बड़ा खतरनाक प्रोविजन था, और वो प्रोविजन था, उसको समझिएगा, वो बहुत ही खतरनाक था, जो फ्रॉड Citizenship के लिए इसने काम किया। अगर ये विमेन शादी कर ले किसके साथ, पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के किसी मैन के साथ इसकी मैरिज हो जाती है, उसके साथ अगर इसका विवाह हो जाता तो उल्टी धारा आप देखिए कितना, वो पाकिस्तान के किसी भी पर्सन के साथ शादी करती है तो उस पाकिस्तान के पर्सन को जम्मू कश्मीर की Citizenship मिल जाती। ये पाकिस्तान का पर्सन है ना, ये सिटीजन बन जाता। किसका सिटीजन बन जाता? जे एंड के का।
अब जे एंड के का सिटीजन बन गया तो ऑटोमेटिकली इंडिया का भी सिटीजन बन गया। और इंडिया के article nine five to eleven में और भी बाकी जगहों पर Citizenship एक्ट में नाइनटीन फिफ्टी फाइव का जो एक्ट है, नाइनटीन फिफ्टी फाइव का एक्ट है, उसमें हमने क्लियरली मेंशन किया है कि एनिमी एलियंस उनको Citizenship देने के प्रोविजन में हमारे पास काफी टफ वो रहता है, उनको नहीं देते हम, प्रायोरिटाइज नहीं करते, राइट्स भी नहीं देते। अब पाकिस्तान का जो हमारे दुश्मन देश है, वार हो चुकी है, उस कंट्री का कोई भी पर्सन इंडिया की Citizenship ले गया बड़े आराम से, और उसको कुछ नहीं करना पड़ा। उसने क्या किया, उसने केवल शादी की, विवाह किया। तो बेसिकली तो ये तो एक फ्रॉड हो गया ना इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के साथ। अब जम्मू कश्मीर की बताओ गजब की थी, अच्छा ही हुआ, अब जो विभाजन हुआ तो ये मामला खत्म हो गया, इस तरीके की चीजें खत्म हो गई। बड़ा डिस्क्रिमिनेशन, बहुत मतलब समझ में नहीं आता उन्होंने किस क्या सोच करके ये प्रोविजन किए, और इसका बेनिफिट उठाया पाकिस्तान के जो सेपरेटिस्ट लोग थे, जो टेररिस्ट लोग थे, जितने भी सेपरेटिस्ट टेररिस्ट जो इंडिया में आकर के इलीगल एक्टिविटीज कराना चाहते थे, इंडिया की यूनिटी इंटीग्रिटी को थ्रेट करते थे, उन लोगों ने इंडिया में आकर के रहने के लिए बाकायदा गैंग बनाया जाता था, गैंग है ना। जम्मू कश्मीर की विमेन्स के को उनको पैसा दे करके, ठीक है, या जबरदस्ती डरा धमका करके उनके साथ शादी की जाती, ठीक है, और शादी कर जैसे विवाह मैरिज हुई, शादी हुई, जम्मू कश्मीर का सिटीजन बन गया, जम्मू कश्मीर का सिटीजन बन गया मतलब इंडिया का सिटीजन बन गया, इंडिया का सिटीजन मिल गया मतलब उसको फंडामेंटल राइट्स मिल गए, फंडामेंटल राइट्स मिल गए इंडिया, इसका मतलब इंडिया में किसी भी स्टेट किसी भी जगह पर जाकर के रह सकता है, घूम सकता है, ट्रेवल कर सकता है, स्पीच दे सकता है, एक्सप्रेशन दे सकता है, कर सकता है, बिलीफ हो सकते हैं, जॉब कर सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर में आई ए एस I P S बन सकता है। और who knows कि ये जो पर्सन जो यहां पर आया जम्मू कश्मीर की वुमेन से मैरिज करके, ये पाकिस्तान का स्पाई हो हो सकता है पाकिस्तान ने अपनी स्पाई को भेजा हो कि जाओ भाई शादी करो, भारत का नागरिक बनो, सरकारी नौकरी लो, मौलिक अधिकारों को फायदा उठाओ, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा मतलब एक तरीके जिसको बोलेंगे ना गड़बड़ घोटाले टाइप का प्रोविजन था, फ्रॉड। तो ये भी एक फ्रॉड के रूप में ही कंसिडर कर सकती है गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट चाहेगी तो ऐसे पर्सन, अभी तो कंट्रोल थोड़ा सा हालात सिचुएशन थोड़ी सी ऐसी है कि थोड़ा मैनेज करने में लगे कि सिचुएशन ना बिगड़े, लेकिन अगर मेरे को लगता है कि इस तरीके का मामला, ये मैटर जब गवर्नमेंट के उसमें आएगा तो गवर्नमेंट ऐसे सिटीजन्स को जिन्होंने इस तरीके से इलीगली इस तरीके का इस वे का यूज करते हुए इंडिया की Citizenship ली है, तो वो उसको भी टर्मिनेट करने की कोशिश करेगी, उनको भी टर्मिनेट करके वापस भेजेगी। क्योंकि बहुत सारे जम्मू कश्मीर में आप देखोगे टेररिस्ट सेपरेटिस्ट जो अगेंस्ट इंडिया वॉइस रेस करते हैं, इंडिया के खिलाफ आवाज उठाते हैं, उनका एक जमावड़ा सा बन गया। कहां से आए सारे के सारे मैक्सिमम पाकिस्तान से, ठीक है, क्लियर सी बात है। तो ये एक प्रोविजन है, समझे। तो जम्मू कश्मीर का जब उसके बाद से रीऑर्गेनाइजेशन होता है दो हज़ार उन्नीस के बाद, तो ये प्रोविजन भी खत्म हो गया। अब अब केवल एक ही सिंगल Citizenship है इंडिया में। इंडिया जम्मू कश्मीर की अब अलग अलग ड्यूल Citizenship नहीं है। अब इस तरीके के फ्रॉड तरीके से आप इंडिया की Citizenship नहीं ले सकते। बहुत सारे मेरे ख्याल से थाउजेंड ऑफ पीपल्स ने, हजारों लोगों ने, और बाकायदा देखो हमने एक, हमारे दोस्त हैं बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं, उन लोगों ने इंटरव्यू किए थे, ठीक है, वो जम्मू कश्मीर में और कई जगह पर इंटरव्यू करते रहते हैं, तो उनको रियलिटी भी इसकी पता है। तो उन्होंने कई बार इस चीज के बारे में भी उन्होंने बहुत मुश्किल से इंटरव्यू किए कईयों से, तो उनको पता चला, उन्होंने बताया मेरे को कि जम्मू कश्मीर में प्रॉपर इस तरीके से माफिया चलता था, गैंग चलता था, जो जम्मू कश्मीर की जो सिटीजन है, जो लड़कियां हैं, है ना, उनको पाकिस्तान के सिटीजन के साथ शादी करने के लिए, मैरिज करने के लिए प्रोवाइड करवाते थे, पैसा दे करके या फैमिली के ऊपर प्रेशर बना करके, डरा धमका करके, ठीक। और एक बार जब उनकी मैरिज हो जाती, शादी हो जाती पाकिस्तान के सिटीजन के साथ, तो वो जम्मू कश्मीर में आकर के ही अपना पूरी प्रॉपर्टी वगैरह खरीद करके वहीं आकर के एस्टेब्लिश हो जाते, और उसके बाद कुछ टाइम के बाद तलाक दे देते, और तलाक देने के बाद उसी विमेन को, उसी महिला को दोबारा से किसी और पाकिस्तान के टेररिस्ट ग्रुप से या सेपरेटिस्ट ग्रुप के साथ, पर्सन के साथ फिर से मैरिज करवा दी जाती। वो भी आता फिर जम्मू कश्मीर में, फिर वो भी सिटीजन बन गया, फिर वो भी इंडिया का सिटीजन। तो प्रॉपर एक प्रोपेगेंडा बहुत लंबा वो चला, बहुत लंबी साजिश, जो स्कैम जिसको कह सकते हैं ना, ऐसा चला इंडिया के अंदर। पाकिस्तान से बहुत बड़ी पॉपुलेशन में इस तरीके से लोग आए, और उसके बाद फिर लोग अभी भी कहते हैं कि यार जम्मू कश्मीर का क्यों तुमने रीऑर्गेनाइज किया, वाई, है ना, क्यों किया, और समझ में नहीं आता कि भाई क्यों किया, किस लिए किया, करेक्ट किया, सही किया। अगर वो नहीं होता तो अभी तक तो और कबाड़ा हो जाता, है ना। सारे पाकिस्तान के आतंकवादियों को ला करके भरना थोड़ी है यहाँ पर भाई, तुम इंडिया के अगेंस्ट जाकर के काम करोगे, फिर उसके बाद वहां पर फिर तुम बोल रहे हो कि India is not our country, है ना, India is terror, India Pakistan is better country than India. Pakistan में चले जाओ, क्यों आ रहे हो? ठीक है, सिंपल सा चीज है, इसको समझना है। ठीक, पिछली क्लास में कर दिया भाई स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट नाइनटीन फिफ्टी six, पुरानी क्लास देख करके आओ, उसमें कर दिया। एक और तरीका है, the citizen has shown disloyalty to the constitution of India, Bharat के संविधान के प्रति अनादर जताया हो, यानी कि इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस को ना मानता हो, फाड़ देता हो, है ना, और इस तरीके से लोगों में उसका कोई वीडियो बना करके डाल दे कि I don't follow Indian constitution, ये देखो मैं फाड़ देता हूं इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को, मैं नहीं मानता इस संविधान को, बकवास है, रद्दी है। तो इस बेसिस पर, क्योंकि आपने डिसरिस्पेक्ट किया, ठीक है, और आपने दूसरे लोगों को भी उकसाया इस चीज के लिए, तो उस बेसिस पर भी गवर्नमेंट आपकी Citizenship जो है आपसे ले सकती है, वापस छीन सकती है। The citizen has unlawfully traded or communicated with the enemy during a war.
ये तो मतलब बहुत बड़ा क्राइम हो गया। हमारी लड़ाई चल रही है किसी के साथ और हमारा कोई नागरिक है, सिटीजन है, वो दूसरे देश के साथ जिसके साथ युद्ध हो रहा है उसके साथ ट्रेड कर रहा है, बिजनेस कर रहा है, ठीक है, उसके साथ बातचीत कर रहा है, इंडिया के अंदर की इंफॉर्मेशन वहां पर पहुंचा रहे हैं, जासूस जिसको बोलते हैं आप, गुप्तचरी जो बोलते हैं, ठीक है, तो ऐसे पर्सन की Citizenship भी इंडिया की गवर्नमेंट उससे छीन सकती है। वो बोल सकती है कि भाई तुम्हें इतना ही पसंद है दूसरा देश जिसके साथ हम वार कर रहे हैं, तुम्हें उसी के साथ इतना कम्युनिकेशन है, उसको अपने इंडिया की इतनी इंफॉर्मेशन देनी है, सीक्रेट इंफॉर्मेशन उन तक पहुंचानी है, इंटरनल सिचुएशन उन तक बताने की इतना ही शौक है, तो उन्हीं के पास जाओ, वहीं रहो ना। इंडिया में सिटीजन बनकर क्यों रह रहे हो भाई? तो इंडिया में रहोगे तो कम से कम कंट्री के प्रति तो लॉयल रहो। आपकी कंट्री आपको सब कुछ प्रोवाइड करती है, क्या नहीं प्रोवाइड करती, हर चीज आपको मिलता है, है ना। हाँ, और तो ऐसे में अपने देश के लिए देशभक्त होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अपनी कंट्री में जो कुछ गलत चीजें हैं उनके अगेंस्ट वॉइस वॉइस रेज करना वो भी गलत नहीं है। जो गलत चीजें उनके खिलाफ आवाज उठाओ, लेकिन ये कहना कि ये करना कि भाई इंडिया तेरे टुकड़े होंगे, इंडिया को काट देंगे, इंडिया को मार देंगे, इंडिया को खत्म कर देंगे, है ना, पाकिस्तान अच्छा है, पाकिस्तान होना चाहिए, तो भाई अगर ऐसा है तो फिर वहीं चले जाओ। गवर्नमेंट का भी सीधा सा फंडा यही कि भाई अगर आपको नहीं पसंद तो चले जाओ, फिर यहां पर क्यों रह रहे हो, यहां पर क्यों गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप लेते हो, गवर्नमेंट का क्यों पैसा लेते हो, जॉब गवर्नमेंट की क्यों करते हो, गवर्नमेंट पॉलिसीज के अकॉर्डिंग क्यों वो चीजें करते हो। तो अगर ये चीजें हैं तो मत करो ना। तो ये सिंपल से प्रोविजन ये बोलता है, ये सारे के सारे प्रोविजन दे रखे हैं कि भाई ऐसा चीज अगर कभी होगी तो गवर्नमेंट आपसे Citizenship ले सकती है, आपको ये चीजें नहीं करनी, ठीक। तो ये सारी की सारी चीजें हैं, क्लियर। आगे चलते हैं। कई चीजें कई बार हो सकता है कि मैं कुछ बोल रहा हूं तो आपको थोड़ा सा एक्सट्रीम लगे, लेकिन एज ए इंडियन ये कुछ चीजें होनी चाहिए हमें, एक्सट्रीम होनी चाहिए। अगेंस्ट इंडिया कोई भी चीज हो नहीं बर्दाश्त करनी होगी नहीं, है ना। अगर है तो अगेंस्ट इंडिया अगर कोई करता है तो फिर वो सहन होती नहीं है, सच में नहीं होती है। वो इंडियन फीलिंग है, क्योंकि सब कुछ इंडिया से ही मिला है, सब कुछ इंडिया ही प्रोवाइड कर रहा है, हर कुछ कर रहा है, है ना। और उसके बावजूद आप उसके अगेंस्ट जा रहे हो, कोई गलत चीज है उसके खिलाफ आवाज उठा रहे हो, वो बहुत सही है कि भाई भ्रष्टाचार है, करप्शन है, उसके अगेंस्ट उसको सुधारने के लिए आवाज उठा रहे हो, है ना, और बाकी चीजें उनके खिलाफ रेस कर रहे हो कि भाई इनको प्रॉपर सही करो, लेकिन कंप्लीट इंडिया के अगेंस्ट, और उसमें ये उनका मोटिव ये रहे कि डिस्ट्रॉय इंडिया, है ना, यूनिटी, इंटीग्रिटी, उसको कंप्लीटली खत्म कर दो, तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है। राइट जो एक्सप्रेशन का जो आर्टिकल नाइनटीन का जो आपके पास राइट है, उसका आप इस तरीके से यूज नहीं कर सकते कि आप इंडिया की इंटीग्रिटी, इंडिया की यूनिटी उसको थ्रेट पहुंचाओ, तो वो एक्सेप्टेबल होगी नहीं। और एज ए इंडियन मेरे को लगता है किसी को नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम यहां पर है ना, एज ए इंडियन हम कोई पंजाबी, हरियाणवी, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीरी है ना, असमी, वो नहीं है, हम इंडियन है, सभी इंडियन है। तो कंप्लीट यूनाइट, एक यूनिटी के साथ रहेगा इंडिया, तभी ग्रो करेगा, तभी हम सबके राइट्स जो है सिक्योर रहेंगे, सेफ गार्ड रहेंगे। तो ये चीजें आपको हमेशा रखना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। The citizen has within five years after registration और naturalisation been imprisoned in any country for two years. यानी कि इंडिया में आपने रजिस्टर करवा लिया, आपने Citizenship ले ली, और Citizenship लेने के पांच साल के अंदर अंदर आपको यहां पर कोई ना कोई सजा हो गई, जेल हो गई, आपने किसी के साथ फिरौती की ले ली, अपहरण कर लिया, मर्डर कर दिया, आपने बहुत सारे क्राइम होते हैं, लड़ाई झगड़ा किया, और उसके कारण आपको सजा हो गई दो साल की कहीं पर भी पूरे वर्ल्ड में, तो भी आपकी Citizenship ले सकती है। क्यों? क्योंकि Citizenship का एक, जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, नेचुरलाइजेशन करते हैं, तो उसका सिंपल सा उसमें एक क्लोज है कि गुड करेक्टर होना चाहिए, अच्छा करेक्टर होना चाहिए। और अगर विद इन फाइव ईयर आपको सजा होगी, जेल हो गई, दो साल की हो गई, तो इसका मतलब करेक्टर सही नहीं है, क्योंकि टू ईयर से मोर, दो साल से ज्यादा की सजा तो बहुत ज्यादा जो गंभीर अपराध है उन्हीं अपराधों में मिलती है। The citizen has been ordinarily resident out of India for seven years continuously. अगर भारत से बाहर आप सात साल तक लगातार रह रहे हैं तो भी आपकी Citizenship जो है वो ली जा सकती है। लेकिन एक चीज इसमें एक क्लोज है, समझिए, जो शायद बुक में नहीं दिया गया है या इस पी पी टी में नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप भारत से बाहर चले गए, फॉर एग्जाम्पल आप पढ़ने चले गए, आप स्टडी करना चाहते हैं, आप पोस्ट ग्रेजुएशन करने गए और आप ऑस्ट्रेलिया में चले गए पोस्ट ग्रेजुएशन करने के लिए, अब पी जी किया आपने दो साल, उसके बाद आपको लगता है कि यार एक साल थोड़ा यहां पर जॉब करते हैं, वर्क करते हैं, पैसा अरेंज करते हैं और आगे हायर स्टडीज करेंगे, पी एच डी वी एच डी करेंगे, तो एक दो साल रहे, जॉब करी आपने, फिर आपने पी एच डी में एडमिशन ले लिया, चार पांच साल आपने पी एच डी चलाई, तो आपके ऑलमोस्ट मिलाकर के ऐसे सात आठ साल हो गए। तो आप कंटिन्यूअस रह रहे हो वहीं पर ही ऑस्ट्रेलिया के अंदर, पढ़ रहे हो, स्टडी कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस आपकी Citizenship चली ही जाएगी। ये सेवन इयर्स उन सब के लिए है जो विदाउट एनी रीजन के रह रहे हैं। विदाउट एनी रीजन का मतलब कि वो स्टडी करने नहीं गए वहां पर, इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से कोई जॉब वहां पर नहीं कर रहे, किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या इंटरनेशनल एन जी ओ उसमें वर्क नहीं कर रहे। अगर ये कंडीशन है, अगर आप किसी इंटरनेशनल एन जी ओ में काम कर रहे हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हैं, आप इंडियन गवर्नमेंट के अंडर उसके थ्रू वर्क कर रहे हैं, या आप कहीं पर स्टडी कर रहे हैं, पढ़ने के लिए गए हैं, या आप वहां पर बिजनेस कर रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, और आपने इन्फॉर्म कर रखा है इंडिया की गवर्नमेंट को कि भाई देखो मैं ये ये काम कर रहा हूं यहां पर, तो आपकी Citizenship नहीं जाएगी। लेकिन इनके बिना, आप बिना किसी रीजन के सात साल से रह रहे हैं, विजय माल्या, नीरव मोदी टाइप के लोग बहुत सारे और भी, या आपको पसंद आ गया घूमने फिरने चले गए आप कि भाई यहीं रहेंगे, भाई खूब पैसा है, बाप दादा ने खूब दौलत कमा करके दे रखी है, यहीं उड़ाएंगे, डॉलर में कमाएंगे, डॉलर में उड़ाएंगे, ठीक है। तो गवर्नमेंट आपकी Citizenship छीन सकती है। ये जरूरी नहीं है कि कंपलसरी है कि खत्म ही हो जाएगी, वो कर सकती है। इसमें आवा प्रो, जो प्रोविजन है वो इस तरीके से। तो सिंगल Citizenship ये भी देख लेते हैं, ये भी सिंपल सा ही है कि इंडिया में अगर हम बात करते हैं तो इसको हम थोड़ा सा यू एस ए के साथ कंपेयर करेंगे। यू एस ए के साथ कंपेयर करते हुए इसको देखते हुए चलते हैं, इसको ध्यान से समझिएगा। जितने भी हमारे प्यारे मित्र हैं यहाँ पर, सारे अच्छे से दोस्त हैं। एक सिंपल सा चीज देख लेते हैं। Though the Indian constitution is federal and envisages a dual polity, जैसे हम सेंटर और स्टेट देखते हैं ना इंडिया में, फेडरल स्ट्रक्चर है, यहाँ पर आप ऊपर देखोगे तो यूनियन है, ठीक है, यहाँ पर देखोगे तो स्टेट्स हैं, अट्ठाईस स्टेट्स हैं, तो दोनों में अलग अलग अपनी अपनी गवर्नमेंट है, कुछ सब्जेक्ट है, फ्रीडम है इनके पास गवर्न करने का, है ना, फेडरल स्ट्रक्चर है। It provides for only a single citizenship that is Indian citizenship. केवल भारत की नागरिकता है, दोहरी नागरिकता नहीं मिलती, ठीक है। स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के लिए अलग से कोई Citizenship नहीं है इंडिया में, केवल एक ही सिंगल Citizenship आपको मिलती है और वो है इंडिया, इंडियन। हम सभी इंडियन हैं और इंडियन Citizenship हमें यहां पर मिलेगी, ठीक है, ये हमें मिलती है। लेकिन अगर हम बात करते हैं अमेरिका में, the other federal states like U S A and Switzerland on the other hand adopted the system of double citizenship. America और स्विट्जरलैंड, अगर आप मैप देखो, जैसे यहां पर ये यू एस ए है, तो वहां पर ड्यूल Citizenship आपको मिलती है। यानी कि जो ये स्टेट्स है, फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं कैलिफोर्निया, तो कैलिफोर्निया वहां का जो एक स्टेट है ना, तो इस स्टेट की Citizenship भी रहेगी और एक कंप्लीटली यू एस ए उसकी Citizenship भी उसके पास रहेगी, ठीक है। तो दोहरी नागरिकता, ड्यूल Citizenship उनके पास होती है। जैसे इंडिया में जम्मू कश्मीर का जो मामला था, तो जम्मू कश्मीर का इशू आपने देखा तो ड्यूल Citizenship आपने देखी, दोहरी नागरिकता देखी, <clears throat> लेकिन वो एक एक्सेप्शन था जो हमने बनाया था, वो एक्सेप्शन भी हमने जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के थ्रू उसको खत्म कर दिया दो हज़ार उन्नीस में, अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में। अब इंडिया में सिंगल Citizenship है। अब इसका ड्यूल Citizenship होने का मतलब क्या होता है, इसका समझिएगा। In U S A each person is not only a citizen of U S A but also the particular state to which he belongs. Thus he owes allegiance to both and enjoys dual sets of right, one set conferred by the national government and another by the state government. ठीक है, तो उनके पास दो तरीके के राइट्स होते हैं, एक स्टेट गवर्नमेंट जो राइट देती है जो, और एक सेंट्रल गवर्नमेंट राइट देती है। जैसे इंडिया में था, इससे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होता है, डिस्क्रिमिनेशन होता है, ठीक है। इससे क्या होता है, प्रॉब्लम होती है, डिस्क्रिमिनेशन होता है, बहुत सारी चीजें हो जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, इंडिया में जम्मू कश्मीर में ड्यूल Citizenship थी, तो उस ड्यूल Citizenship में डिस्क्रिमिनेशन था कि इंडिया के अदर स्टेट का, अदर देन जम्मू कश्मीर, कोई भी स्टेट का पर्सन वहां की जम्मू कश्मीर की Citizenship नहीं ले सकता, प्रॉपर्टी नहीं बाई कर सकता, ठीक है। जम्मू कश्मीर की विमेन के साथ अगर शादी करेगा, विवाह करेगा, तो जम्मू कश्मीर का सिटीजन नहीं बनेगा। इवन जो जम्मू कश्मीर की जो महिला है, वुमेन है, उसकी Citizenship भी खत्म हो जाएगी और वो केवल इंडिया की रह जाएगी, जम्मू कश्मीर की नहीं रहेगी। लेकिन पाकिस्तान के साथ अगर शादी होगी तो पाकिस्तान वाले को इंडिया की Citizenship मिल जाएगी। तो प्रॉब्लमेटिक था ना, डिस्क्रिमिनेशन था, कुछ अलग स्पेशल फैसिलिटीज उनके लिए थी। तो ड्यूल तरीके के, दोहरे तरीके के राइट होते थे। सेम यू एस ए के अंदर है, हर स्टेट के सिटीजन को अपने स्टेट में कुछ स्पेशल राइट्स हैं, इक्वल राइट्स नहीं है। हो सकता है कि टेक्सास में किसी पर्सन के पास जो राइट है वो राइट तो वो ठीक है, किसी के पास जो राइट है वो राइट अलास्का के किसी पर्सन के पास ना हो। जो फेडरल राइट है, जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन ने दिए, वो तो सभी के पास सेम है, ठीक है। लेकिन जो स्टेट ने राइट दिए वो अपने ही पर्सन को दिए। जैसे हो सकता है इसके पास पावर होगी, एरिजोना के पास ये पावर रहेगी कि एरिजोना के जितनी भी जॉब्स है उसमें केवल ओनली एरिजोना के पर्सन वर्क करेंगे, किसी अदर स्टेट को हम वहां पर एंट्री नहीं दे सकते। लेकिन इंडिया में अगर आप बात करोगे तो इंडिया में क्योंकि सिंगल Citizenship है तो पूरे इंडिया में सारे के सारे राइट इक्वल हैं, आप सभी के साथ इक्वल हैं, आपके साथ गवर्नमेंट सेक्टर में डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता, है ना, आप एलिजिबल हैं। अब ये अलग बात है कि सोशल जस्टिस को देखते हुए रिजर्वेशन आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। जैसे हम अगर स्टेट्स की बात करते हैं तो अगर आप किसी भी स्टेट में चले जाओगे तो पंद्रह परसेंट सीटें जो है ना वो ऑल इंडिया कैटेगरी के लिए रहती हैं, ऑल इंडिया कैटेगरी के लिए रिजर्व रहती हैं। आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स अगर आप देखते हैं, मान लीजिए फॉर एग्जांपल आप बिहार से हैं, आप बिहार के डोमिसाइल आपके पास है, लेकिन आप स्टडी करना चाह रहे बैंक कर्नाटका में जाकर के, और कर्नाटका की कोई एक अच्छी सी यूनिवर्सिटी में आप जाकर के स्टडी करना चाहते हैं। अब कर्नाटका की कोई भी यूनिवर्सिटी होगी तो उनके लिए मैंडेटरी है वो फिफ्टीन परसेंट सीट जो है वो ऑल इंडिया कैटेगरी के लिए ओपन रखेंगी, ठीक है। सभी को मौका मिलेगा, सभी को चांस मिलेगा उसमें टेस्ट करने का, काम करने का। इवन गवर्नमेंट जॉब्स भी अगर आप देखोगे तो उसके लिए भी सेम यही चलता है। आप कंप्लीटली केवल अपने स्टेट के लिए रिजर्व नहीं कर सकते, स्टेट के रेजिडेंट्स के लिए रिजर्व नहीं कर सकते, पूरे इंडियन सिटीजन्स के पास ये राइट है कि आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये इस तरीके की प्रोविजंस जो है वो आपके पास मिलेंगे। साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, हेलो हेलो हेलो, हेलो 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 हेलो, अभी साउंड ठीक है? अभी साउंड ठीक है क्या? साउंड ठीक है अभी मेरी? अच्छा, बीच बीच में ब्लर हो जाती है, रुक जाती है। चलिए ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। देखो, मैं यही आपको समझाना चाह रहा था कि इंडिया में किसी भी स्टेट में आप जाओगे तो आपके पास इक्वल राइट्स हैं, आपके पास किसी भी चीज को लेकर के डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता कोई भी स्टेट जो है वो आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर में आपके पास सारे के सारे इक्वल राइट्स रहते हैं। लेकिन क्योंकि यू एस ए में ड्यूल Citizenship है, दोहरी नागरिकता है, तो वहां के जो स्टेट्स हैं वो एक दूसरे के साथ भेदभाव कर सकते हैं, बहुत सारी चीजों में डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, वो ये डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं कि टेक्सास जो है इसकी जितनी भी गवर्नमेंट जॉब होगी वो ओनली फॉर टेक्सास के सिटीजन्स के लिए होंगे, किसी और को नहीं देंगे। या ये भी प्रोविजन कर सकते हैं कि टेक्सास के गवर्नमेंट जॉब ये न्यू मैक्सिको, ठीक है, और एरिजोना और टेक्सास, इन तीन के स्टेट के लोग ही इसके लिए एप्लीकेबल कर अप्लाई कर सकते हैं, बाकी स्टेट्स को नहीं देंगे। तो स्टेट गवर्नमेंट के पास भी पावर है, ठीक है। तो स्टेट के पास ड्यूल पॉलिटी, ड्यूल Citizenship, उसके कारण डिस्क्रिमिनेशन होता है, प्रॉब्लम होता है, हर जगह सेम चीजें नहीं होती हैं। लेकिन इंडिया में इस तरीके से नहीं है, ठीक है। इंडिया में तो आप पूरे इंडिया में कहीं पर भी चले जाओ, आपको ऐसा थोड़ी मिलेगा कि आप भाई महाराष्ट्र के हैं तो आप I P S बन सकते हैं और आप केरला के हैं तो आप I P S नहीं बन सकते। आपके लिए तो सारे इक्वल हैं, कहीं पर भी चले जाओ। सेंट्रल जॉब और state job, even state jobs में भी, स्टेट जॉब्स में भी आप देखोगे तो पंद्रह परसेंट सीट जो है ना वो आपको ऑल इंडिया कैटेगरी के लिए रिजर्व कर जो है फ्री छोड़नी पड़ती है। जैसे बहुत सारे स्टेट्स को ये पावर दी गई है कि भाई आप अगर चाहते हैं कि आप अपने सिटीजन्स का डेवलपमेंट करें तो अपने सिटीजन के डेवलपमेंट के लिए उनके लिए कुछ स्पेशल फीचर्स, स्पेशल प्रोविजन कर सकते हैं, कुछ सीटें रिजर्व कर सकते हैं गवर्नमेंट जॉब में, ठीक है। तो मैक्सिमम स्टेट्स में देखोगे तो जो स्टेट की जॉब्स हैं, सरकारी नौकरियां हैं राज्य की, उसमें पचासी परसेंट सीटें उस पर्टिकुलर सीट स्टेट के लिए रहती हैं। लेकिन जो पंद्रह परसेंट सीट हैं वो ऑल इंडिया कैटेगरी के लिए रखी जाती हैं, ठीक है, विदाउट एनी रिजर्वेशन। सब जनरल में कैटेगरी में फाइट करेंगे वहां पर, चाहे आप किसी भी स्टेट के हो, आपको इक्वल चांस है कि आप वहां पर जाकर के वर्क करें, आप वहां पर जाकर के एग्जाम क्रैक करें, क्लियर करें, ठीक है। तो ये सारा का सारा प्रोविजन आपको देखने को मिलता है। तो इंडिया में थोड़ा इस तरीके से अलग है, ठीक है। तो भारत में सिंगल Citizenship है, किसी के साथ कोई भेदभाव, कोई डिस्क्रिमिनेशन हम करते ही नहीं है। और कुछ अपवाद हैं, अब कुछ अपवाद आप कहोगे कि क्या है, तो कुछ एक्सेप्शंस को जानना बहुत जरूरी है। अब ऐसा नहीं है कि इंडिया में हर किसी को इक्वल ही राइट मिले। कुछ स्पेशल एक्सेप्शंस हर मामले में होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप जब देखते हैं ना कि जब आप केमिस्ट्री पढ़ते हैं तो केमिस्ट्री में बहुत सारे एक्सेप्शंस आपको मिलते हैं, एक्सेप्शंस होते हैं, अपवाद होते हैं। और state centre centre state relation जो है उसमें आप देखोगे तो वहां पर भी पांच एक्सेप्शंस हैं कि सेंटर जो है वो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट्स पर रूल मेकिंग का काम कर सकती है, पांच उसमें। जब हम सीट्स की बात करते हैं तो जैसे हमने सीट डिफाइन कर रखी है लेजिस्लेटिव असेंबली की, मिनिमम सिक्सटी होती है होगी, लेकिन उसमें भी हमने कुछ स्टेट्स के लिए एक्सेप्शन दिए हैं कि भाई वहां पर फोर्टी भी हो सकती है, थर्टी भी हो सकती है। तो ऐसे ही कुछ एक्सेप्शंस हमारे यहाँ पर भी हैं जिसमें इक्वल राइट्स नहीं होते हैं। कुछ को हम थोड़ा सा एक्सेप्शन देते हैं क्योंकि वो रिक्वायर्ड है कंट्री की डेवलपमेंट के लिए, कंट्री की ओवरऑल ग्रोथ के लिए। और उसके अंदर अगर हम बात करें तो वो कौन है? सबसे पहला, the parliament under article sixteen can prescribe residence within a state or union territory as a condition for certain employments or appointments in that state or union territory or local authority or other authority within the state or union territory। यानी कुछ ऐसी जॉब्स, उन जॉब्स के लिए पर्टिकुलर स्टेट का रेजिडेंट होना आपके लिए कंपलसरी जो है वो कर सकती है। लेकिन उसमें भी आप देखोगे तो पंद्रह परसेंट सीट जो है वो ऑल इंडिया कैटेगरी के लिए आपको रखनी पड़ती है। आप चाहे राजस्थान पुलिस की अगर भर्ती हो रही है तो राजस्थान पुलिस में राजस्थान ये कर सकती है कि भाई पचासी परसेंट जो है वो राजस्थान के ही रेजिडेंट होंगे, राजस्थान का ही डोमिसाइल होगा तो वही एप्लीकेबल होंगे। लेकिन पंद्रह परसेंट वहां पर भी आपको ऑल इंडिया कैटेगरी रखनी पड़ेगी। आर्टिकल सोलह रिजर्वेशन का प्रोविजन करता है। एक और भी चीज कर सकते हैं, इसको आप आगे हम आ, थोड़ा सा आगे निकाल देते हैं, स्किप कर देते हैं, अगले पर चलते हैं। The constitution under article fifteen prohibits discrimination against any citizen on grounds of religion, race, caste, sex or place of birth and not on the ground of residence. निवास स्थान के आधार पर आपके साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता, ऐसा नहीं कहता है, ठीक है। आपके साथ केवल यही पांच आपको दिए गए कि धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं होगा, ठीक है, आपके लिंग के आधार पर नहीं होगा, आपकी जाति के आधार पर नहीं होगा, आपके मूल वंश के आधार पर नहीं होगा, किसी जगह पर आपने जन्म लिया है उसके आधार पर आपके साथ भेदभाव नहीं होगा। लेकिन आप किस जगह पर रह रहे हैं, कहां के आप निवासी हैं, मूल निवासी हैं, किस राज्य के मूल निवासी हैं, उस आधार पर डिस्क्रिमिनेशन किया जा सकता है, उस आधार पर आपके साथ भेदभाव किया जा सकता है, और वो होता भी है। जैसे गवर्नमेंट स्कूल, गवर्नमेंट कॉलेज, उसमें आप यही प्रोविजन देखोगे। आप किसी भी यूनिवर्सिटी में, जैसे महाराष्ट्र की किसी यूनिवर्सिटी में चले जाओ तो पचासी परसेंट सीटें जो है महाराष्ट्रन्स के लिए रहती हैं, पंद्रह परसेंट ऑल इंडिया के लिए रहेंगी, ठीक है। मूल निवासी, वही ग्राउंड ऑफ रेजिडेंस, उसके आधार पर डिस्क्रिमिनेट कर दिया गया।
ठीक है। ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब्स के लिए भी ये चीजें कर दी गई। तो ये सारी की सारी चीजें की जा सकती हैं। कुछ एक्सेप्शन है हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में जो रेजिडेंस के बेस पर आपको डिस्क्रिमिनेशन करने का वो देते हैं, ठीक है। शैक्षणिक शुल्क में छूट देता है, है ना, concession in fees for education to its residents, ये चीजें आपको यहां पर दी जा सकती हैं। अब एक और है, इसको भी समझना, और इसमें क्या है, the freedom of movement and residence under article nineteen is subjected to the protection of interest of any scheduled tribe. In other words, the right of outsiders to enter, reside and settle in tribal areas is restricted. Of course, this is done to protect the distinctive cultural language, customs and manners of scheduled tribes and to safeguard their traditional vocation and pro property against exploitation. इसके मतलब I L P वाला जो सिस्टम है वो यहां पर एप्लीकेबल हो जाता है। इनर लाइन परमिट आप देखोगे इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में चार स्टेट हैं, चार ऐसे स्टेट हैं जहां पर इनर लाइन परमिट का सिस्टम चलता है। इनर लाइन परमिट का मतलब यह है कि आप इंडिया के सिटीजन हो, ठीक है, तो उसके बावजूद भी आपको उन स्टेट्स के अंदर एंट्री करने के लिए, अंदर जाने के लिए आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा, उसमें अपनी डिटेल्स डालनी पड़ेगी, परमिशन लेनी पड़ेगी वहां की लोकल अथॉरिटी से, उनकी परमिशन के बाद ही आप वहां पर एंट्री कर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं कर सकते। और वहां पर बहुत सारी एक्टिविटीज आपके लिए रिस्ट्रिक्टेड हैं, जैसे कई सारे एरियाज को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है कि भाई ये ट्राइबल एरियाज यहां पर आप जा नहीं सकते हैं ना, नेचुरल एनवायरनमेंट वो रहता है, आप उधर नहीं जा सकते हैं, कई सारी चीजों को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है। जबकि आर्टिकल नाइनटीन आपको फ्री मूवमेंट इन इंडिया इसका राइट देता है कि भारत में कहीं पर भी जा सकते हो, कहीं पर भी बस सकते हो, रिसाइड, ठीक है, कोई भी बिजनेस कर सकते हो, ये राइट देता है। लेकिन उसमें भी एक्सेप्शन है, यही एक्सेप्शन की जो ट्राइबल एरियाज हैं उनके कल्चर को प्रो, प्रोटेक्ट करने के लिए, उनके प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनके इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने के लिए आप उन ट्राइबल एरियाज में जाकर के प्रॉपर्टी बाई नहीं कर सकते। I L P वाला एरिया जितने भी जो हमारे चार स्टेट्स हैं, कमेंट बॉक्स में नाम लिख करके बताइए जल्दी से, जितने भी हमारे दोस्त हैं I L P का नाम जरूर, कौन कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जिसमें I L P system applicable है, जल्दी से नाम लिख करके बताइए, ठीक है, जल्दी से बताइए। I L P आपका ये होमवर्क है, क्लास ओवर होने के बाद वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको ये बताना है कि कौन कौन से स्टेट इंडिया में ऐसे हैं जहां पर इनर लाइन परमिट सिस्टम जो है वो एप्लीकेबल है।
ठीक है, होमवर्क है आप सभी के लिए, उसको मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना है। मैं सबके कमेंट्स रीड करता हूं, क्लास के बाद जो कमेंट करते हैं तो उसमें आपके उसके ऊपर कई बार लाइक आएगा, वो लाइक मैं ही करता हूं। लाइक आया उसका मतलब समझना कि मैंने रीड कर लिया और मैंने फिर पहचान लिया। मैं पहचान लेता हूं कि कौन कौन से सीरियस स्टूडेंट है तो सच में सीरियसली स्टडी करते हैं, तो वो सब लोग आंसर जरूर देना। तो वहां पर आप देखोगे कि उन एरियाज में जाकर के आप प्रॉपर्टी बाई नहीं कर सकते, आप अपनी मर्जी से बिजनेस नहीं कर सकते। बिजनेस और प्रॉपर्टी बाई करने की बात तो छोड़िए, आप जा भी नहीं सकते, फ्रीली ट्रेवल भी नहीं कर सकते। फिर आप में से कई बार ये मामला, ये इशू रेज कर सकते हैं, ये डिबेट उठ सकता है, कोई आर्टिकल नाइनटीन तो आपको राइट टू फ्री मूवमेंट है ना, इंडिया में किसी भी पार्ट में रिजाइड बसने का अधिकार देता है, तो फिर ये why I L P, inner line permit, why क्यों क्यों कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर हमें एंट्री करने के लिए भी परमिट लेनी पड़ती है, वो भी इंडिया के अंदर, not outside India, inside India, वहां पर भी जाने के लिए। ठीक है, तो उसका रीजन सिंपल सा है कि इसको हम शेड्यूल्ड ट्राइब्स के जो इंटरेस्ट है, ठीक है, उनको सेफ गार्ड करने के लिए, उनको प्रोटेक्शन देने के लिए, उनके जो ट्रेडिशनल वैल्यूज हैं, उनकी जो प्रॉपर्टी है, उनको सेव करने के लिए, एक्सप्लॉइटेशन से बचाने के लिए ये किया जाता है। इसका रीजन है, समझिए, जो ट्राइबल एरियाज हैं वहां पर देखोगे तो वो थोड़े से प्राकृतिक पसंद वाले इंसान हैं, नेचुरल नेचुरलिटी के साथ ज्यादा रहते हैं। वो अभी भी इतने मॉडर्नाइज नहीं हुए। उनका जो, अगर हम बात करते हैं ना कि मॉडर्नाइजेशन के साथ इतना ज्यादा उनके साथ फैमिलियर वो लोग नहीं हुए हैं। जैसे आज आप हो, वो अभी भी उसमें देखोगे तो ट्रेडिशनल कपड़े, ट्रेडिशनल फूड, ट्रेडिशनल उनके हाउस, उसी तरीके की कल्चर, वो चीजें, लैंग्वेज वो उनकी मिलेगी। वो धीरे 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 ग्रो कर रहे हैं, धीरे धीरे चीजों को अडोप्ट कर रहे हैं, उसमें टाइम लगता है, एकदम से नहीं होता है। तो ऐसे में उनके इंटरेस्ट को और उनको बाकी सारी चीजों को भी सेफ गार्ड करना जरूरी है। एल पी का सिस्टम नहीं रखते तो जितने भी बड़े बड़े जो ये बिलियनर हैं, मल्टी बिलियनर, जो करोड़पति, अरबपति, उद्योगपति हैं इंडिया के जितने भी, वो सब लोग जाकर के पूरा का पूरा स्टेट खरीद मारते, ठीक है, इतनी ज्यादा, और वहां के लोकल लोगों को बाहर जाना पड़ता, माइग्रेशन करना पड़ता, उनका पूरा ट्रेडिशन खत्म हो जाता, उनकी प्रॉपर्टी छिन जाती, उनके राइट्स छिन जाते। Article thirty nine twenty nine thirty का फिर क्या होता, राइट टू इक्वालिटी उसका क्या होता है ना, वो सब डिस्ट्रॉय हो जाता। तो उनके इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करने के लिए हमने ये सारी की सारी चीजें जो है वो यहां पर की है। ठीक है, क्लियर? ठीक है, इन चीज को लेकर के ऑफेंड नहीं होना है कि ऐसा बोल दे, वो एक रियलिटी है, जो चीजें हैं वो ऐसा ही होता ही है, ठीक है, है ना। ये डायलॉग होता है ना हर चीज में, ठीक है। हमारे जो शायद खेसारी लाल यादव हैं, कौन है, है ना, उनका गाना है, हर एक गाना आ गया, गाना भी ऐसे आ गया, ठीक है, नून रोटी खाएंगे जिंदगी संग ही बिताएंगे, हैं, ठीक है। <laughs> तो ऐसा ठीक है हर जगह आपको मिलेगा सब कुछ करते हुए, ठीक। तो ये एक रीजन रहा कि वहां पर हमने इस तरीके की चीजें थोड़ा सा उनके लिए स्पेशल प्रोविजन यहां पर कर दिया गया, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। अब ये वर्ड भी ऐसा है कि हम उसको छोड़ ही नहीं सकते, हमारे तो बात बात पर समझाने में यही वर्ड आता है बार बार, ठीक है। <laughs> वही चीजें रहता है, और उसको उन्होंने गाना ही बना दिया, अब क्या ही बोले। Till two thousand nineteen the legislature of जो हमारा जो जम्मू कश्मीर है उसके पास कुछ स्पेशल पावर्स थी, कुछ स्पेशल प्रोविजन थे उसके पास, क्या कि define the persons who are permanent resident of state, अपने राज्य के परमानेंट नागरिकों का निर्धारण करना, confer any special right and privileges on such permanent residents as respect, ठीक है, employment under the state government, acquisition of immovable property in the state, settlement in the state, है ना, right to scholarship and such other form to aid provided by the state government. तो बहुत सारे ऐसे अधिकार जो जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट के पास थे, वो एक एक्सेप्शन था कि उनके पास ये अधिकार थे, है ना, कि कौन स्थायी निवासी है जम्मू कश्मीर का, किसको गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, किसको स्कॉलरशिप मिलेगी, किसको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। अब ये क्योंकि रिमूव हो गया, वो स्पेशल प्रोविजन खत्म हो गया, आर्टिकल तीन सौ सेवेंटी और जो थर्टी फाइव ए जो था, इन दोनों को ही हमने क्या कर दिया, खत्म कर दिया। तो ये स्पेशल स्टेटस अब नहीं रहा। तो Citizenship के मामले में जो एक्सेप्शन था वो एक्सेप्शन यहां से हट गया है, ठीक है। अब थर्टी फाइव ए और थ्री सेवेंटी वो हमने कर दिया है, अबोलिश कर दिया, तो अब ये सारा का सारा प्रोविजन जो है खत्म हो गया है, ठीक है। अब सिंगल Citizenship होगी इंडिया में, ठीक। तो वो कुछ एक्सेप्शंस थे, और भी कई सारे एक्सेप्शंस अगर आप देखोगे तो इंडिया में आपको देखने को मिल जाते हैं, लेकिन वो फिर Citizenship के एक्सेप्शंस नहीं होते, वो अदर चीजों के लिए एक्सेप्शन होते हैं, ठीक है। ये बेसिकली Citizenship को लेकर के, निवास आपका जो रेजिडेंस है ना उसको लेकर के हैं। तो अब इंडिया में और कोई एक्सेप्शन नहीं है, अब केवल यही है कि स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहे तो अपने कुछ जॉब्स में, अपने कुछ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में अपने स्टेट के रेजिडेंट्स को कुछ स्पेशल फैसिलिटीज दे सकती है, लेकिन कंप्लीटली बाकी सभी लोगों को अलग नहीं कर सकती है। अब विदेशी भारतीय नागरिकता देख लेते हैं, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, ये ज्यादा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, ठीक है। इसको बेसिकली बस सिर्फ सिंपल सा एक चीज है जो आपको समझ लेना है।
और स्किप कर देना है। एक बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग बना लेनी है कि ओवरसीज Citizenship ऑफ इंडिया वो क्या होती है। अब होता क्या है कि भारत के नागरिक जो है ना, या भारत के मूल के लोग, इंडियन ओरिजिन के जो पर्सन हैं, वो पूरे वर्ल्ड में फैले हुए हैं। ऐसा तो है नहीं कि किसी एक ही जगह पर होंगे, ठीक, अलग अलग कंट्रीज में है और बहुत अच्छी अच्छी पोजीशन में है। आप देखो अमेरिका में तो अभी तो वो एक बहुत बड़ी सुपर पावर पोजीशन पर एक विमेन गई है और वो इंडियन ओरिजिन की है। और वो कौन सी पावर है, वो कौन सी पोजीशन है, वो आप लोग कमेंट बॉक्स में क्लास कंप्लीट होने के बाद बताएंगे कि इंडियन ओरिजिन की एक विमेन ने अमेरिका में एक बहुत बड़ी पोस्ट, हिस्टोरिकली फर्स्ट टाइम वो पोस्ट पर वो पहुंची है। कमला हैरिस नाम है शायद उनका, है ना। कमेंट बॉक्स में बताना, और वीडियो खत्म होने के बाद ये भी होमवर्क है आपका, ठीक है। तो इंडिया के लोग बहुत पावरफुल पोजीशन में है, डोमिनेंट पोजीशन में है, बिजनेस है, पैसा है, तो इंडिया उनके साथ कनेक्शन बना करके रखना चाहता है। वो लोग भी इंडिया के साथ अपना कनेक्शन बनाए रखना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि भाई अभी भी हम जुड़े हुए हैं, कहीं पर भी आ गए हो लेकिन मिट्टी की खुशबू अभी भी वही है, है ना, दिल अभी भी हिंदुस्तानी। वो गाने ना, हम लोगों को समझ सको तो समझो दिल भर जानी, है ना, जितना भी समझोगे उतनी पता नहीं क्या है, फिर फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, एक गाना है, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। कहीं पर भी चले जाओ दिल तो हिंदुस्तानी है, हिंदुस्तान के साथ जुड़ा रहना चाहता है। और उनके जुड़ने से इंडिया को भी इंटरेस्ट है। रीजन क्या है कि हम उन प्रवासियों को, उन जो डायस्पोरा है उसका यूज करते हुए हम अदर कंट्रीज के साथ हमारे रिलेशन बड़े अच्छे बना सकते हैं, है ना। बाइलेटरल रिलेशंस जब बनाते हैं ना, तब आप देखोगे अगर इंडिया ऑस्ट्रेलिया के साथ कोई ट्रीटी साइन करने वाला है या कोई समझौता करने वाला है, तो उस दौरान आप देखना कि वहां पर ऐसे लोगों को मीडिएटर बनाया जाता है कि जो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों के साथ हो, है ना, जो इंडियन ओरिजिन के हैं और इंडिया के ऑस्ट्रेलिया के सिटीजन हो, तो उन दोनों को कनेक्ट करने के लिए वो इन डायस्पोरा का इंडिया में यूज किया जाता है, प्रवासी भारतीयों का यूज किया जाता है। इसीलिए आप देखोगे कि करंट टाइम में इंडिया में प्रवासी भारतीय दिवस अलग से बनाया जाता है, प्रवासी भारतीय सम्मेलन, ठीक है, वो अलग से सेलिब्रेट किया जाता है, अलग से इसके लिए सारा का सारा स्ट्रक्चर बना रखा है और बहुत ज्यादा उनको वैल्यू दी जाती है। रीजन क्या है कि उसके कारण इंडिया में मनी का फ्लो भी आता है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट आती है इंडिया के अंदर, बहुत बड़ा पैसा आता है, ठीक है, टैक्स इंडिया को बहुत अच्छा मिलता है, तो वो रिलेशनशिप बना रहता है। अब मामला क्या है कि वो कनेक्टेड तो रहना चाहते हैं इंडिया के साथ और इंडिया भी उनके साथ कनेक्टेड रहना चाहते हैं, लेकिन इशू ये है कि वो किसी अदर कंट्री के सिटीजन है और इंडिया में आप दूसरे कंट्री के सिटीजन हैं तो इंडिया के सिटीजन नहीं बन सकते।
तो इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए हमने ये आई ओ सी जो बोलते हैं, ओ सी आई ओ सी आई सी कर दिया गया, overseas citizen, overseas card holder citizen of India, ठीक है, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया का इंडियन कार्ड होल्डर इस नाम से हमने बना दिया है, overseas citizen of Indian card holder, अभी रिसेंट में हमने इसको चेंज किया। तो उसके थ्रू हम उनको इंडिया की सिटीजन तो नहीं प्रोवाइड करते, इंडिया की Citizenship तो नहीं प्रोवाइड करते, लेकिन कुछ फैसिलिटीज एक्स्ट्रा हम उनको दे देते हैं। कौन कौन सी फैसिलिटीज? फॉर एग्जाम्पल कि उनको सिंगल टाइम मल्टीपल यूज के लिए वीजा मिल जाता है, life time long life long visa मिल जाता है कि भाई आप एक काम करो, वीजा की रिक्वायरमेंट जरूर रहेगी, वीजा जरूर लगेगा, लेकिन एक बार ले लो, आपको बार बार इंडिया में जब भी आओ तो बार बार आपको वीजा के लिए अप्लाई करने की, रिक्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आप एक ही बार वीजा लो, लाइफ टाइम आओ, तो वो कुछ फैसिलिटी दे दी। इंडिया में प्रॉपर्टी बाई कर सकते हो, वो फैसिलिटी दे दी, ठीक है। बहुत सारी फैसिलिटीज उनको दी। बस ये नहीं है कि आप राइट टू वोट नहीं होगा आपके पास, वोटिंग नहीं कर सकते आप, इलेक्शन नहीं कंटेस्ट कर सकते, ठीक है। और अगर आप बात करो तो जो पब्लिक और जो प्रॉपर्टी है, जो अगर एग्रीकल्चर लैंड है है ना, उन सब के अगर एक्वायर करने की बात आती है तो उसमें आपके राइट्स नॉर्मल सिटीजन के राइट के इक्विवेलेंट नहीं रहेंगे। बाकी सभी मामलों में उनको थोड़े से फीचर्स, स्पेशल फीचर्स जो है वो दे दिए जाते हैं, ठीक है। तो यही चीज है, इसी को हम ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया बोलते हैं, या पहले ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया बोला जाता था, पाकिस्तान के नागरिकों को छोड़ करके बाकी सबको हम इसमें रखते हैं, ठीक है। अब इसको बाद में चेंज करके इसको हमने बना दिया overseas citizen of Indian card holder, ठीक है। इसको हम ओ सी आई सी अब बोलते हैं, ठीक, ओ सी आई सी अब इसको बोला जाता है। यही इंपॉर्टेंट है और बाकी ज्यादा चीजें नहीं देखना है आपको, इसमें नहीं जाना है कि कैसे कैसे क्या क्या चीजें हैं, किस तरीके से चीजें हैं, ठीक है। इसमें बस आप ये देख लेना है कि इनमें फीचर्स क्या क्या हैं, क्या क्या इनको फैसिलिटीज मिलती हैं। फैसिलिटीज को देख लीजिए, बाकी आपके काम की नहीं है, बाकी सब सेम ही चीज है कि कोई भी जो इंडियन ओरिजिन का रहो, इंडियन ओरिजिन का पर्सन रहो, कहीं से भी कोई भी लिंक रहा हो, चाहे मम्मी पापा रहा हो, खुद रहा हो या और उनके वंश में परंपरा में रहो, उन सबको इस तरीके की Citizenship दी जा सकती है, ठीक है। स्किप कर दीजिए इन सभी को, ये आपको यूज के नहीं है। राइट्स आपको देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है। जो वो चीज थी वो स्किप कर देना है, वो आपके काम का नहीं है।
क्वेश्चंस तो मैं आपके लिए लेकर के आया हूं और क्वेश्चन आज मैं रिटर्न लेकर के आया हूं आपसे कि इसमें कैसे क्वेश्चन आएंगे, टेस्ट हो जाएगा अभी क्लास के बाद ही, ठीक है। कंप्लीट रिटर्न में क्वेश्चंस हैं आपके पास, तो चिंता मत करिए। अभी बस आप वो चीज स्किप कर दी, वो काम की नहीं था, वो बिना बात का था, आप उसमें देखोगे बिना बात के फंसोगे। सिर्फ इंपॉर्टेंट सी सिंपल सी लाइन लिख लीजिए कि overseas citizen of Indian card holder, ये फैसिलिटीज दी जाती है उन पर्सन्स को जो इंडिया के ओरिजिन के हैं और वो इंडिया के साथ कनेक्शन रखना चाहते हैं, उनको इंडिया में कुछ स्पेशल राइट्स जो हैं वो प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, ठीक है। जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट उनके लिए कुछ स्पेशल, कुछ अलग से कुछ स्पेसिफाई कर सकती है, राइट्स उनको मिल सकती हैं, ठीक है। और उसके पास कुछ राइट्स नहीं होंगे, जैसे कि अगर हम बात करते हैं तो equal equality of opportunity public employment में ये उसके पास नहीं रहेगी, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना, ठीक है, कि इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी उनके पास नहीं होती है, बाकी सबके पास होती है, ठीक। प्रेसिडेंट नहीं बन सकता है, सेम वही चीज जो मैंने इससे पहले थोड़ा बताया आपको कि इलेक्शन में, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं बन सकता है, ठीक। और अगर हम बात करते हैं जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सेम वो सारी की सारी चीजें एप्लीकेबल है जो फॉरेनर्स के ऊपर एप्लीकेबल होती है, जो उनको नहीं मिलती है, तो यही चीजें उसको भी नहीं मिलेंगी, ठीक है। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का जज नहीं है, वोटर नहीं बन सकता, इलेक्शन नहीं लड़ सकता, सेम ही सारी की सारी चीजें हैं। लोकसभा राज्यसभा का मेंबर नहीं बन सकता, क्योंकि ओ सी आई सी जो है ना वो इंडिया के सिटीजन नहीं है। ओ सी आई सी आई ओ सी आई सी जो है वो फॉरेनर है, उनको बस हमने इंडियन कनेक्शन के लिए, इंडिया के साथ, इंडियननेस के साथ जोड़े रखने के लिए, ठीक है, फिर उनको वो कार्ड प्रोवाइड किया, उसके साथ उनको कुछ स्पेशल फीचर्स जो है वो हमने एक्स्ट्रा दिए हैं, ठीक है। और वो कौन कौन से एक्स्ट्रा है उनको देख लेते हैं, इसको छोड़ दीजिए। पंजीकरण रद्द होना, यहां से क्वेश्चंस नहीं आते हैं, ठीक है, इधर क्वेश्चंस आते नहीं है, ये आपके लिए स्किप कर देना। इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो स्किपेबल हैं, जो आपके काम की नहीं है, इनको देखने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, ठीक है, बस यही है। तो उनको स्पेशल राइट्स जो हैं वो राइट्स क्या मिलते हैं वो समझना। देखिए ये यहां से समझना, ओ सी आई सी, ठीक है, और एक होता है N R I, N R I non resident Indians. तो अगर हम यहां पर बात करते हैं तो ये ओ सी आई सी जो है वो अगर हम बात करें कि क्या ये इंडियन सिटीजन है, इंडियन, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा कंपैरिजन इसको समझ लीजिएगा, ये बहुत ज्यादा आता है, वो जरूरी है आपके लिए समझना।
ठीक, तो अगर हम बात करते हैं तो ओसीआईसी जो है ना वो इंडियन सिटीजन नहीं होते हैं, ठीक है। एनआरआई जो है वो इंडियन सिटीजन होते हैं, ठीक, इसको समझ लीजिएगा, क्लियर रखना इसको। अब अगली चीज की अगर हम बात करते हैं तो वीजा की requirement of visa, requirement of visa इनको ओसीआईसी जो है उनमें और एनआरआई में होती है, तो इनको रिक्वायर होती है, यस, इनको वीजा की रिक्वायरमेंट होती है। एनआरआई को वीजा की रिक्वायरमेंट नहीं होती, क्यों? क्योंकि वो इंडियन सिटीजन है, ठीक है। एनआरआई जो है वो नहीं, सिविल सर्वेंट भी नहीं बन सकते भाई। ओसीआईसी जो है वो इंडिया के सिटीजन नहीं है, ठीक है। उनको केवल हम एक, क्योंकि वो मूल इंडिया के साथ जुड़े हुए हैं ना, प्रवासी भारतीय हैं, डायस्पोरा जुड़ा हुआ है, तो इसलिए उनको हम कुछ स्पेशल फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं, Citizenship नहीं, ठीक है, Citizenship वाले राइट नहीं देते हैं। एनआरआई कौन होता है? जो इंडिया का सिटीजन है लेकिन किसी अदर कंट्री में जाकर के बिजनेस कर रहा है, पढ़ रहा है, जॉब कर रहा है, उसने वो दूसरी कंट्री की Citizenship नहीं ली है, है ना, सिटीजन इंडिया का ही है लेकिन अदर कंट्री में कुछ काम कर रहा है, रह रहा है, ठीक है, परमिशन लेकर के जा रखा है। ओसीआईसी जो है वो अदर कंट्री के सिटीजन है, वो इंडिया के सिटीजन नहीं है, वो उनके सिटीजन है, लेकिन क्योंकि वो इंडियन ओरिजिन के हैं, भारतीय मूल के हैं, इंडिया के साथ कोई ना कोई कनेक्शन है, तो उनको हमने ये राइट दे रखा है, कुछ स्पेशल फीचर्स दे रखे हैं, ठीक है। जैसे इनको वीजा मिलता है, यस, तो इनको लाइफ टाइम वीजा मिल जाता है, लाइफ टाइम वीजा, ये इनको वीजा प्रोवाइड हो जाता है, एक इनके पास फैसिलिटी है, लेकिन इनको वीजा की जरूरत पड़ती है। अब अगर हम बात करें वोट की, क्या वोट कर सकते हैं? तो ओसीआईसी वाले हैं ये वोट नहीं कर सकते, एनआरआई जो है वो यस कर सक कर सकते हैं, ठीक है, वोट। और अगर हम बात करते हैं तो एमपी एमएलए बन सकते हैं कि नहीं, एमपी एमएलए, ठीक है। इसी के साथ साथ प्रॉपर्टी, जब हम प्रॉपर्टी की बात करें, सॉरी प्रॉपर्टी नहीं, प्रॉपर्टी में ये बाई कर सकते हैं, प्रॉपर्टी में इनके साथ कुछ नहीं है, प्रॉपर्टी बाई कर सकते हैं। लेकिन अगर हम यहां पर बात करते हैं government jobs, government jobs, government jobs कर सकते हैं यस, लेकिन एक एक्सेप्शन है कि इक्वल नहीं है, इक्वल अपॉर्चुनिटी, इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं है इनके पास, ये राइट नहीं है, डिमांड नहीं कर सकते कि भाई हमारा फंडामेंटल राइट है आर्टिकल सोलह के अंडर गवर्नमेंट जॉब्स में, इंडिया की गवर्नमेंट चाहे तो इनको किनारे कर सकती है, लेकिन कुछ मामलों में इनको परमिट कर सकती है कि ठीक है भाई इंडिया की कुछ गवर्नमेंट जॉब्स में आप आ सकते हो, ठीक है। इक्वालिटी नहीं है इनके, करते भी नहीं है, ये बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। एनआरआई तो यही होते हैं, इक्वल अपॉर्चुनिटी जो है वो इसमें नहीं होती है। क्लियर, समझ गए?
इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं होती है। हम क्या बात कर रहे हैं? इक्वल अपॉर्चुनिटी की, बराबर अधिकार नहीं है। हम फिक्स कर सकते हैं कि भैया ये वाली पोस्ट जो केवल इंडियन सिटीजन के लिए, हाँ अदर देन इस पोस्ट के अलावा जो आप जाओगे तो वो आप हो सकते हो, ठीक है, क्लियर। चलिए, तो ये आपको एक कंपैरिजन याद रखना है, ओ सी आई सी और एन आर आई जो है इंडिया में, उनके बीच के कंपैरिजन को देखते हुए रहना है, ठीक है। चलिए, अब कुछ अनुच्छेद हैं, क्वेश्चंस ले लेते हैं आपसे, ठीक है। ये कुछ आर्टिकल्स है Citizenship के लिए, तो आर्टिकल फाइव आपके लिए एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ठीक है। और बाकी के जो आर्टिकल्स हैं अगर आप इसको अगर स्किप भी करना चाहते हो तो आर्टिकल इलेवन को जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। आर्टिकल इलेवन और फाइव ये दो इंपॉर्टेंट हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रहने चाहिए। बाकी को अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं six seven eight nine ten को, वो इतने खास नहीं है, वो इतने इंपॉर्टेंट भी नहीं है, वहां से क्वेश्चंस भी नहीं आते हैं, ठीक है। लेकिन आर्टिकल फाइव और इलेवन ये आपको पता होना चाहिए। इलेवन जो है वो पार्लियामेंट को पावर देता है Citizenship जो है उसको डिसाइड करने के लिए। चलिए, तो अब आपके क्वेश्चन हैं, इसको समझ लेना है, ठीक है। इसको क्वेश्चन आपके सामने आ रहे हैं, इसको देखिएगा। पहला क्वेश्चन आपका, which of the following rights are available to both the citizens and non-citizens in our constitutional framework? First, right to life and liberty. Second, right to religious freedom. Third, right to freedom of speech and expression. And fourth, right to protection in respect of conviction of the offences. Correct answer आपको देना है, आपके सामने आपका टाइम है, इसको ध्यान से पढ़िए और आंसर दीजिए। चलिए चलिए सभी लोग आंसर दीजिए। इजी है, आप अगर इसका थोड़ा सा भी दिमाग लगाएंगे तो आप इसका आंसर दे सकेंगे। जितने भी हमारे फ्रेंड्स हैं, कोशिश करना है आंसर देने की सभी को, कि आंसर सभी लोग दें। जल्दी से आंसर दीजिए। तो केवल दो ही लोगों ने आंसर दिए हैं, आरजू, काजल, सोनिया। बाकी सबको बिल्कुल आइडिया नहीं है, या तो क्लास नहीं दिया या अंगूठे को घिसने से बचा रहे हैं कि चलो क्या ही आंसर देकर के करेंगे सर को, है ना। Vishu, minute to India, Niharika, Risa, Pallab, Rahul, Vaishnav, Vaishnavi, Karjuna, Ekta, ह्यूमर्सिफाइड, निजामुद्दीन, सूर्य देव, पुखराम्भम पुखरम्भम, सरफराज, ममता, अंकिता, अजय, किरणदीप, मधु, मलिक, अंकित। चलो सभी ने आंसर दिया तो करेक्ट आंसर देख लेते हैं इसका, ठीक है। जितने भी हमारे दोस्त हैं वन टू एंड फोर। यहां पर ये जो आर्टिकल है ना, ये आर्टिकल नाइनटीन में आता है, तो ये वाला राइट जो है दोनों को नहीं मिलेगा, ठीक है। आर्टिकल नाइनटीन जो है वो किसके लिए है? केवल और केवल इंडियन सिटीजन्स के लिए। हम किसके लिए पूछ रहे हैं? बोथ के लिए, तो बोथ के लिए नहीं है। तो इंडियन सिटीजन्स के लिए कौन कौन से? Article nineteen plus fifteen plus sixteen plus twenty nine plus thirty, तो ये पांच आर्टिकल्स आते हैं। बाकी तो इसमें है ही नहीं। Right to life and liberty article twenty one सभी के लिए है, रिलीजियस फ्रीडम आर्टिकल ट्वेंटी five सभी के लिए है, protection of in respect of conviction for offences सभी के लिए है, ऑल के लिए है। केवल थर्ड स्टेटमेंट जो था वो नहीं था, ठीक है। थर्ड राइट जो है वो इंडियन सिटीजन्स के लिए ही है, बोथ के लिए नहीं है। हम बात कर रहे हैं बोथ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो आपसे यहां पर पूछा जा सकता है इसके अंदर। With reference to the provisions of citizenship under the Indian Constitution, consider the following statements. First, at the time of the Constitution coming into force, it had determined who would be an Indian citizen on twenty-sixth January nineteen fifty. Second, Parliament has the authority to make laws for matters related to citizenship. Which of the correct statement है? Correct statement पर आंसर देना है आपको, जल्दी से आंसर दीजिए, इजी है। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए सभी लोग इसका कि करेक्ट आंसर है। अब ये बोल्ड देख करके आंसर मत देना कि पता चले कि बोल्ड देख करके यहां पर बोल्ड बना हुआ है दे दें। सभी लोग यूनैनिमसली सी दे रहे हैं, तो मेरे से थोड़ी गलती क्या होगी हमारे टाइपिस्ट से कि उन्होंने ऑलरेडी इसको थोड़ा सा बोल्ड कर दिया, और अब बोल्ड कर लिया तो आप लोग सब माहिर हैं चीटिंग करने में, तो सब लोग उस्ताद हैं, और हम इंडियंस तो चीटिंग करने में, जुगाड़ करने में वैसे ही नंबर वन है। <laughs> तो, तो सबने तुक्का मार दिया वहां पर, ठीक है। चलिए तो ये आप इसको कर सकते हैं, दोनों ही स्टेटमेंट ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है, है ना। आर्टिकल ग्यारह आपने देखा पार्लियामेंट के पास पावर है, और आर्टिकल फाइव जो मैंने आपको अभी इंपॉर्टेंट कराया था, जिसमें बताया था कि कौन कौन सिटीजन होगा नाइनटीन फिफ्टीज में, छब्बीस हमारा संविधान लागू होने पर, तो ये सारे के सारे प्रोविजन उसमें है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं।
Consider the following statements. Citizens of Pakistan और Bangladesh are eligible to apply for citizen foreign citizenship of India, ठीक है, या ओवरसीज Citizenship जिसको बोलते हैं, ओवरसीज ओ सी आई बोल देते हैं इसको। Second, overseas citizen of India can buy property in India. Foreign citizen वो ट्रांसलेशन में गलत है, इसको ओ सी आई कर लीजिए, ओ सी आई। थर्ड, इसमें भी foreign nationals of India are entitled to visit India even without a visa, तो इनको भी ओ सी आई कर लीजिए, ठीक है, ओ सी आई, ओ सी आई, ओ सी आई सी कर लीजिए, ओ सी आई सी, ओ सी आई सी। चलिए आंसर दीजिए आप लोगों को। अभी जस्ट थोड़ी देर पहले मैंने इन दोनों के बीच में डिफरेंस समझाया था, ओ सी आई सी और एन आर आई के बीच में। इजी है, अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो इजीली हो जाएगा और आपका पूरा कंप्लीट चैप्टर इसके साथ रिवीजन हो जाएगा। देखो आपके लिए अभी थोड़ा सा स्पेशल एफर्ट ये ले रहा हूं कि जैसे टॉपिक कंप्लीट होता है तो टॉपिक कंप्लीट होने के साथ मैं आपको एम सी क्यूज भी करवा देता हूं ताकि आपको नेचर पता रहे कि किस टाइप से एम सी क्यूज जो है आ सकते हैं। मेंस का क्वेश्चन मैं आपको इस इनके एंड होने के बाद आपको बताऊंगा कि मेंस में कैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है और ऑप्शनल में किस तरीके से इसका यूज होगा। तो करेक्ट आंसर जो है अगर हम बात करते हैं तो इसमें तो थोड़ा सा गलत गड़बड़ है, ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, वीजा लगता है, इसको थोड़ा सा स्टेटमेंट को देख लेना है। इसमें हमें आपको यहां से करना है कि कौन से स्टेटमेंट गलत हैं, तो ऑप्शंस गड़बड़ थे, इन ऑप्शंस को गड़बड़ हो गए हैं, थोड़ा सा देख लेना है। पाकिस्तान और बांग्लादेश के जितने भी लोग हैं ना, वो उनको इंडिया की ओवरसीज Citizenship नहीं मिलती है, बिल्कुल ठीक है। ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया उनको प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, ठीक। और जो ओवरसीज सिटीजन है इंडिया के, वो इंडिया में आ सकते हैं, दौरा कर सकते हैं, लेकिन एक बार उनको वीजा जरूर लेना पड़ेगा, ठीक है। थर्ड स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग था, इसका ऑप्शन ही नहीं है यहां पर ओनली टू का, ठीक है। उनको लेना पड़ेगा, वीजा लेना पड़ेगा, एक बार वीजा लेना पड़ता है और एक बार वीजा लेकर के फिर वो मल्टीपल टाइम किसी भी टाइम कभी भी इंडिया में आ सकते हैं। ओ सी आई की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, ओ सी आई सी की बात कर रहे हैं, विदाउट वीजा वो एंट्री नहीं कर सकते हैं। तो ओनली सेकंड जो है ना वो इसका करेक्ट था, ठीक है। तो हम यहां पर ओ सी आई सी की बात करते हैं तो इनके पास एक बार वीजा जरूर लेना पड़ेगा, विदाउट वीजा के आ जाएंगे वो गलत है, ठीक है। तो पहली और थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, ये ऑप्शंस गलत है, इन ऑप्शंस को छोड़ दीजिए, ये मिसलीडिंग ऑप्शंस है। सेकंड स्टेटमेंट ठीक है, ठीक है, इसको करेक्ट कर लेना है। ये टाइपिंग एरर हो गया होगा, जो हमारे जिसने भी पी पी टी बनाई है तो उनसे टाइपिंग एरर हो गया। सेकंड स्टेटमेंट इसका करेक्ट है।
चलिए अगला question, which of the following office holders is required to be an Indian citizen? First prime minister, second union finance minister, third chief justice of India. Correct answer select कीजिए जल्दी से, बहुत इजी सा आंसर है, जल्दी दीजिए। चलिए आंसर दीजिए सब लोग। फोर्थ क्वेश्चन लिखिए और फोर्थ क्वेश्चन का आंसर दीजिए, बहुत इजी है, इससे इजी कुछ है ही नहीं, बड़ा आसान सा है। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर डी इसका करेक्ट है। तीनों के तीनों जो हैं, इन तीनों के लिए आपको इंडिया का सिटीजन होना चाहिए। इंडिया के सिटीजन नहीं होगे तो आप ये पोस्ट पर नहीं जा सकते, प्रेसिडेंट भी इसमें आ जाता है, ठीक है। इसको छोड़ दीजिए, इसको भी छोड़ दीजिए, ये छोड़ दीजिए आप। एक मिनट, यहां पर थोड़ा सा गड़बड़ है, पीपीटी में थोड़ी सी गड़बड़ थी। इस क्वेश्चन को पढ़िए। Which one of the following characteristics is common in Indian Union and American Union? A single citizenship, ठीक है, single citizenship, three list of constitution, dual judiciary, a federal supreme court to interpret the constitution. चलिए आंसर दीजिए सर। कॉन्सेप्ट पर आ जाइए, कॉन्सेप्ट खत्म हो गया भाई, तुम आए लेट, तुम ही लेट हो। कॉन्सेप्ट तो तीन घंटे से कॉन्सेप्ट ही चल रहा है, आते ही भाषणबाजी करने में माहिर है, ये कर लो वो कर लो, इस पे आ जाइए उस पे आ जाइए। इजी है, कौन कौन से सेम है, तो करेक्ट आंसर इसका डी है, ठीक है, डी इसका करेक्ट आंसर है, डी इसका करेक्ट आंसर था, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट को लेकर के जब हम बात करते हैं तो ये सही था। अगला क्वेश्चन आप पर चलते हैं।
इसको पढ़िए। With reference to the non-resident Indians N R I and overseas citizens of India card holder, consider the following statements. First, both require entry visa for visiting India for any purpose. Second, both are at par in term of matters relating to the acquisition of agriculture or plantation properties. Correct statement आपको सेलेक्ट करनी है, ध्यान से पढ़िए। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए। इजी है, अगर आप कर लेंगे, अगर आप इसको पढ़ा होगा। चलिए सारे लोग आंसर दीजिए, बड़ा इजी है, आप कर लेंगे इसको। और जितने भी ऑप्शनल के स्टूडेंट है ना, पीएसआईआर ऑप्शनल के या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के ऑप्शनल वाले स्टूडेंट, उनके लिए मैंडेटरी है ये क्लासेस ज्वाइन करना, बहुत जरूरी है, क्योंकि यहां से आपका बहुत बड़ा एरिया इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन का और इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स का एरिया कवर होता है। तो वो क्लासेस रेगुलर करते रहे ना, ऑप्शनल वाले स्टूडेंट जो नहीं कर रहे हैं ना, वो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, तो उनको बाद में जाकर के इससे बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। तो ऑप्शनल के सारे स्टूडेंट्स जरूर रहना है, पीएसआईआर और पब्लिक एड के जो भी हैं। चलिए तो करेक्ट आंसर इसका दिखा देते हैं आपको, डी है। दोनों की दोनों स्टेटमेंट गलत है, कोई सी भी स्टेटमेंट सही नहीं है। कैसे इसको समझिएगा, जब भी हम बात करते हैं यहां पर लिखा है कि बोथ रिक्वायर्ड एंट्री वीजा, तो जो एनआरआई है इनके लिए वीजा की रिक्वायरमेंट नहीं है, ओसीआईसी जो है इनके लिए वीजा की रिक्वायरमेंट होती है। एनआरआई इंडियन सिटीजन है तो उनको वीजा नहीं लेना पड़ता। ओसीआईसीआई ओसीआईसी जो है वो इंडियन सिटीजन नहीं है तो उनको वीजा की रिक्वायरमेंट रहेगी, एक बार लगेगा, बार बार नहीं लेना पड़ता, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं एग्रीकल्चर और प्लांटेशन प्रॉपर्टी के एक्विजिशन की, एक्वायरमेंट की, उनके अधिग्रहण की, तो ऐसे में एनआरआई को इंडियन सिटीजन है क्योंकि, तो उसके राइट ज्यादा होते हैं। जो ओसीआईसी है उसको उसके इक्विवेलेंट राइट नहीं मिलते हैं, ठीक है, उसको इसमें बराबर राइट नहीं मिलता है, ठीक है। दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो गलत थी। तो वो एनआरआई को सबसे सही ये इस तरीके से परिभाषित करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, consider the following statements. The children of foreign diplomats posted in India can not acquire Indian citizenship by birth. Second, an alien upon acquiring Indian citizen by naturalization continues to hold citizenship of his her parent country. Correct answer आपको देना है, करेक्ट आंसर सेलेक्ट कीजिए और जल्दी से दीजिए। चलिए ये भी इसी है, इजी है।
क्लासेस का टाइम नोट कर लीजिए, one P M and nine P M. Nine P M पर hindi मीडियम की क्लास होती है, वन पी एम पर ये क्लास होती है। बीच बीच में दो दो दिन दो दिन कंटिन्यू रहती है, एक दिन थोड़ा सा बीच में ब्रेक जरूर होता है इसमें। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए सभी लोग। तो चलो आपको आंसर दिखा दिया जाए। केवल ए इसका अगर हम बात करते हैं करेक्ट है, ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक। कोई भी अगर फॉरेन डिप्लोमेट है, मान लीजिए विदेशी राजदूत हैं, वो भारत में आए, ठीक, और वो भारत में आए, या फॉर एक एग्जांपल से ले लेते हैं कि अभी तो डोनाल्ड ट्रंप रहे ही नहीं, जो बिडेन वहां के प्रेसिडेंट बन गए। मान लेते हैं कि वहां से कोई दो लोग आए, डोनाल्ड ट्रंप अपनी पत्नी के साथ आए, ठीक है, अमेरिकन एम्बेसडर बन करके आए, यंग वाइफ है उनकी, और यहां पर आकर के उनका बच्चा हो जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि उसको इंडिया की सिटीजन मिल जाएगी। इंडिया की Citizenship बाई बर्थ लेने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए? मम्मी और पापा, मदर और फादर, दोनों में से एक इंडियन होना चाहिए, इंडियन सिटीजन, और सेकंड इलीगल माइग्रेंट नहीं होना चाहिए तो मिलेगी। दोनों फॉरेनर है तो उसको नहीं मिलेगी। सेकंड स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग है, क्योंकि इंडिया में सिंगल Citizenship का कॉन्सेप्ट काम करता है, एकल नागरिकता। आपने अगर इंडिया की नागरिकता ली, Citizenship ली, तो दूसरे देश की नागरिकता तो खत्म, दूसरे देश की नागरिकता ली तो इंडिया की नागरिकता खत्म। एक ही हो सकते हो, दो नागरिकता कंटिन्यूअस नहीं होगी कभी भी, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो आप कंटिन्यूअस नहीं रख सकते हो, चाहे कैसे भी आओ, Citizenship सिंगल रहेगी। तो इसका मेन कॉन्सेप्ट ये था। ये भी रिवीजन हो गया आपका क्लास का, पूछ भी लिया था, लास्ट क्लास यही थी। ये भी यूनियन और टेरिटरीज वाले से क्वेश्चन है, तो ये भी आपके काम का नहीं है, इस क्लास से रिलेवेंट नहीं है। क्वेश्चन अच्छा है, लेकिन ये पिछली क्लास का क्वेश्चन था, वो जो शायद मैं लास्ट क्लास में डालना भूल गया तो मैंने यहां पर लगा दिया था। तो अगर इसमें आप देखना चाहो तो आंसर दे सकते हो कि which of the following states were was a union territory before attaining statehood, A Manipur, B second Sikkim और थर्ड हिमाचल प्रदेश। करेक्ट आंसर देना है। प्रीवियस जो चैप्टर अगर आपने देखा होगा union state and union territory वाला, तो उससे रिलेटेड है। आंसर दीजिए सर। एस लक्ष्मीकांत दो बुक जो है ना, केवल बुक मेंस के लिए काम की नहीं है, बुक्स तो केवल प्रीलिम्स के लिए भी काम की, एनालिसिस आपके काम का है, ठीक है।
जो क्लास जो है, क्लास में जो आपको एनालिसिस दे रहे हैं ना, प्रोवाइड कर रहे हैं, वो प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए कंप्लीट है, कंप्लीट। इसके अलावा आपको कुछ भी करने की जो रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आपने क्लासेस देखी है, मेन चीज एनालिसिस होता है कि क्या वो एनालिसिस ओनली प्रीलिम्स ओरिएंटेड है या वो एनालिसिस जो है प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए ओरिएंटेड है, क्या उन दोनों से रिलेटेड इश्यूज भी आपको डिस्कस किए, डिटेल में उनको चीजें बताई कि नहीं। तो एनालिसिस के ऊपर डिपेंड करता है। तो अपना एनालिसिस तो बहुत डिटेल में जाता है, बहुत डीप जाता है भाई। तो प्री मेंस ऑप्शनल हर कहीं काम देगा, मेंस में आपको जी एस और ऑप्शनल दोनों में काम देगा। तो इसका करेक्ट आंसर देख लीजिए जी, सी है। मैक्सिमम लोगों ने बी लगाया है ना। सिक्किम कभी भी भाई यूनियन टेरिटरी रहा ही नहीं, ठीक है। मणिपुर और हिमाचल प्रदेश यूनियन टेरिटरी थे पहले। इसका मतलब last chapter chapter number five आपने ढंग से पढ़ा नहीं, मैंने आपको पढ़ाया है बहुत अच्छे से, मेगा मैराथन क्लासेस जरा देख लेना जाकर के, सारे लोग रिपीट कर लेना। सिक्किम जो है वो पहले इंडिया का प्रोटेक्टोरेट स्टेट था, यानी कि संरक्षित राज्य था। चोग्याल शासन वंश से जब राजवंश से हमने इसको लिया तो इसको हमने नाइनटीन फोर्टी सेवन में जब ये हमारे पास आया ना, तो हम इसको प्रो, प्रोटेक्टोरेट स्टेट का दर्जा हमने दिया। फिर नाइनटीन सेवेंटी फाइव में क्या होता है, थर्टी फिफ्थ अमेंडमेंट होता है, उससे हम इसको क्या स्टेटस देते हैं, एसोसिएट स्टेट का। फिर नाइनटीन सॉरी नाइनटीन सेवेंटी फाइव में एक आ, और अमेंडमेंट होता है, थर्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट, उससे हम इसको कंप्लीट स्टेटहुड का दर, दर्जा देते हैं। तो कभी भी यूनियन टेरिटरी सिक्किम रहा ही नहीं हमारा देश में, ठीक है। सिक्किम कभी भी यूनियन टेरिटरी रहा ही नहीं, मणिपुर और हिमाचल प्रदेश रहा है, ठीक है। ये देखिए प्रोटेक्टोरेट स्टेट जो था इसको स्टेटस दिया था सिक्किम को, ठीक है। इंडिया का जो है वो प्रोटेक्टोरेट बन गया था सिक्किम, संरक्षित राज्य बना था नाइनटीन फोर्टी सेवन में। और फिर उसके बाद नाइनटीन सेवेंटी फोर में थर्टी फिफ्थ अमेंडमेंट एक्ट हुआ नाइनटीन सेवेंटी फोर में, तो उसमें हमने एसोसिएट स्टेट का स्टेटस दिया इसको। और फिर उसके बाद नाइनटीन सेवेंटी फाइव में रेफरेंडम हुआ और उसके बाद थर्टी सिक्स अमेंडमेंट हुआ और उसको हमने full fledged twenty second state का दर्जा दिया छत्तीसवें संविधान संशोधन से, ठीक है। ये है इसका, ये लास्ट क्लास से रिलेटेड था ये क्वेश्चन। अगले पर चल लेते हैं, इसको छोड़ दीजिए, काम का नहीं है ये आपका।
चलिए इसको आंसर दीजिए। Which of the following may result in loss of citizenship of an Indian citizen. May लिखा है, इसको ध्यान से समझना, हम यहां पर बात कर रहे हैं may, may result of in loss, ठीक है। हम बात कर रहे हैं हो सकती है समाप्त, नागरिकता समाप्त हो सकती है। हम ये बात नहीं कर रहे कि नागरिकता समाप्त हो ही जाएगी, है ना, हम मे की बात कर रहे हैं। First, if the citizen voluntarily acquire citizenship of another country. Second, if the citizen has been ordinarily resident out of India for seven years continuously. Third, if the citizen has shown disloyalty to the Constitution of India. Correct answer select कीजिए, आपके सामने ऑप्शंस हैं। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर जी है डी, तीनों की तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है। इन तीनों के बेस पर इनकी Citizenship का जो है लॉस हो सकता है, Citizenship हटाई जा सकती है। सिंगल Citizenship है तो अगर किसी अदर कंट्री की जाओगे तो आपकी इंडिया की Citizenship चली जाएगी, ठीक है। अगर आप बिना किसी काम के, बिना किसी वर्क के, है ना, बिना किसी जॉब के अगर अदर कंट्री में कंटिन्यूस सेवन ईयर के लिए रह रहे हो तो आपकी Citizenship जो है वो खत्म की जा सकती है, ठीक है। अगर आपने कॉन्स्टिट्यूशन के साथ डिसलॉयल्टी की तो भी आपकी Citizenship जो है उसको खत्म किया जा सकता है। ये सारे प्रोविजंस हैं Citizenship के। तो ये तो हो गया आपके प्रीलिम्स के क्वेश्चंस जी Citizenship को लेकर के, ठीक। एन पी आर और एन आर सी इन सब के बारे में हम अगले उसमें डिस्कस करेंगे, इसमें नहीं करेंगे क्योंकि अगले चैप्टर में मैं आपको कल जो होगा ना वो मेंस बेस्ड जो चैप्टर है वो कल होगा। आज का जो चैप्टर था वो बेसिकली प्रीलिम्स ओरिएंटेड था, लेकिन इसके जो मेंस के इश्यूज हैं, ऑप्शनल में कैसे क्वेश्चन आएंगे, Citizenship अमेंडमेंट को कैसे इंडिया की सेक्युलरिटी के साथ जोड़ा जाएगा, भारत के धर्मनिरपेक्षता के साथ जोड़ा जाएगा, कैसे कनेक्ट करेंगे, इंडिया की राइट टू इक्वालिटी के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे, रिलीजियस फ्रीडम के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे, और उसके कारण जो प्रोटेस्ट हो रहा है उससे लॉ एंड ऑर्डर जो हुआ खराब हुआ उसको कैसे जोड़ेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी संवैधानिकता उन Citizenship अमेंडमेंट एक्ट की वो कैसे प्रूव करेंगे, ठीक है, क्या उसका रिव्यू होगा कि नहीं होगा, इन सब चीजों वो मेंस का एरिया है, तो उसको हम अपडेट करेंगे कल की क्लास में। ये बेसिकली प्रीलिम्स ओरिएंटेड क्लास थी आज की, जहां पर मैंने आपको प्रीलिम्स के सारे के सारे मेन चीजें करवा दी हैं। प्रीलिम्स में अगर इसकी क्लास ढंग से कर लोगे तो Citizenship से आपका कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा।
ठीक है। तो अनअकैडमी का अगर कभी कोर्स आपको ज्वाइन करना है, प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस चाहिए, तो ये L Y live code apply कीजिएगा बिल्कुल, ठीक है। इससे आपको प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी और हमारा आ, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी हो जाएगा। कभी भी अनअकैडमी पर कोई भी कोर्स ज्वाइन करें तो ये रेफरल कोड यूज कीजिएगा। कल वन पी एम पर याद रखिएगा, वन पी एम पर वन पी एम पर जो है बाइलिंगुअल क्लास होती है डेली, टेलीग्राम चैनल देख लेना है। और अगली जो है वो नाइन पी एम पर होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, hindi माध्यम, वो hindi मीडियम के लिए क्लास होती है, hindi माध्यम के लिए क्लास है। तो आज M Laxmikanth के चैप्टर नंबर तिहत्तर को हम hindi मीडियम में करेंगे, चुनाव सुधार, इलेक्शन रिफॉर्म्स दो हज़ार दस के बाद के जो इलेक्शन रिफॉर्म है उनके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। तो वन पी एम और नाइन पी एम ये दो टाइम आप याद रख लीजिए, ठीक है, इसको हमेशा याद रखिएगा। और कल Citizenship का ही करंट अफेयर्स का अपडेट इशू करेंगे। कल अगला चैप्टर नहीं होगा, Citizenship से रिलेटेड जो इश्यूज है ना, जो Citizenship अमेंडमेंट एक्ट आया, जो बार बार नाइनटीन फिफ्टी फाइव के एक्ट को जितनी बार भी अमेंड किया गया, उन सारे अमेंडमेंट्स को हम देखेंगे, ठीक है, क्यों प्रोटेस्ट हुआ उसको देखेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को देखेंगे, सेक्युलरिज्म के साथ जोड़ करके देखेंगे, right to equality, freedom of religion है ना, रिलीजियस फ्रीडम के राइट उसके साथ जोड़ करके कनेक्ट करके देखेंगे, माइनॉरिटी राइट्स के साथ कनेक्ट करके देखेंगे, इंडियन प्रियम्बल के साथ कनेक्ट करके देखेंगे। वो मेंस का इशू रहेगा, तो वो थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे और वो फ्री हैंड क्लास रहेगी। फ्री हैंड क्लास का मतलब होता है कि आपको स्लाइड्स में यहां पर पी पी टी नहीं मिलेगी, मैं समझाऊंगा, मैं यहीं आपके सामने ही राइट डाउन करूंगा, लिखूंगा, बताऊंगा कि कौन कौन सी चीज कब कब कैसे कैसे आई, तो वो आपको ईजी रहेगी वो समझने के लिए, समझ बनाने के लिए, ठीक है। तो वो मेंस का एरिया रहेगा, ठीक। तो इसको लाइक शेयर हमेशा करते जाना है। अगर आप लाइक शेयर नहीं करते तो फिर हमारा भी मोटिवेशन डाउन होता है, हमें लगता है यार कि हम इतना एफर्ट करते हैं, इतनी लंबी लंबी मैराथन क्लास लेते हैं, कोई नहीं लेगा इतनी लंबी लंबी मैराथन क्लासेस रेगुलरली आपके लिए, और इतना डिटेल में कि एक एक चीज को एक्सप्लेन कर दिया जाए जो इंपॉर्टेंट चीज है, है ना, कोई भी नहीं करवाएगा। तो अगर इस तरीके की चीजें कंटिन्यूअस चाहिए तो आप शेयर करा करें इसको, क्लास को शेयर करना बहुत जरूरी है। लाइक शेयर करें, कमेंट करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और क्लास नोटिफिकेशन बाकी सब के लिए अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। अनअकैडमी का चैनल है वो, अनअकैडमी का ऑफिशियल चैनल है हमारा, अनअकैडमी ने ही बना करके दिया है। और ये रेफरल कोड है, इसको यूज कीजिएगा एल वाई लाइव। जब भी अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन करें तो एल वाई लाइव कोड ही अप्लाई करें, ठीक है। तो आपको डिस्काउंट भी होगा, पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी, one on one personal guidance मिलेगी, डायरेक्ट मेरे से बात कर सकोगे, सीधा डायरेक्ट मेरे से बातचीत आपकी होगी, कभी भी कोई प्रॉब्लम होगी सीधा बात कर सकते हैं, ठीक है। तो वो आपको रहेगी प्रॉपर गाइडेंस, आपको एग्जाम पास करा सकती है। चलिए, तो आप सबको बेस्ट विशेष शुभकामनाएं। आपका कोई क्लास है तो बता सकते हैं, आपका कोई क्वेश्चन है तो मेरे से पूछ सकते हैं इस चैप्टर से रिलेटेड।
Chapter three part one, तो वो लाइव क्लास देखोगे ना तो आपका हो जाएगा। मैं तो ट्राई कर रहा हूं, उनको बोल रहा है अभी मैंने कई बार कि भाई आप लोग इसको करो, इसको प्राइवेट कर रखा है, उसको पब्लिक कर दो। अब वो देखो क्या ही करते हैं भाई, अब उसको जबरदस्ती जानबूझ करके उसको पब्लिक नहीं कर रहे तो उनका भी नुकसान ही है, उन बिलीफ सिस्टम भी हटता है। तो उस ऑडिट टीम दस पाँच सेकंड के चक्कर में उसको ट्रिम करके तुम सही कर सकते थे। चलो आप लोग पढ़ते रहिए अच्छे से और ईमानदारी से आगे बढ़िए, ठीक है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ही है ये, ये ध्यान रखिएगा। देखो अपनी गलती स्वीकार करने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इंटरव्यू दे रहे हैं और इंटरव्यू में आपको नहीं आती कोई चीज तो माफी मांग लीजिए। देखो इंटरव्यू आपकी नॉलेज का टेस्ट नहीं है, आप ये गलत फहमी दूर कीजिए। सबसे पहले तो सबको लगता है कि यार इंटरव्यू वो तुम्हारी नॉलेज का टेस्ट है। नहीं भाई, नॉलेज का नहीं है। तुम्हारी नॉलेज प्रीलिम्स में टेस्ट हो गई, प्री में हो गई टेस्ट, जो नॉलेज टेस्ट होनी थी। इंटरव्यू तुम्हारी पर्सनैलिटी का टेस्ट है, तुम्हारी मेंटलिटी का टेस्ट है, तुम्हारे थॉट प्रोसेस का टेस्ट है कि तुम एडमिनिस्ट्रेशन करने लायक हो कि नहीं। क्या तुम अगर कलेक्टर बनते हो तो तुम क्या प्रशासन संभाल सकते हो कि नहीं, प्रेशर झेल सकते हो कि नहीं, सिचुएशन हैंडल कर सकते हो कि नहीं, उसका टेस्ट है, ठीक है। पी एस I R और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन दोनों के लिए, अरे यार देखो मैं आपको फिर से समझा देता हूं। पी एस I R जो है ना, इस पी एस I R के अंदर पेपर वन होता है, पेपर पेपर वन, इस वन का पार्ट बी, पार्ट बी जिसको बोलते हैं I G P, Indian government and politics, उसकी जितनी भी यूनिट है बारह, कंप्लीट यूनिट यहां से कवर होगी, इसी से कवर करवा रहा हूं मैं, बहुत डिटेल से एक्सप्लेन करता हुआ पढ़ा रहा हूं, तो कंप्लीट कवर होगा। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन, इसका पेपर टू, पेपर टू उसकी फर्स्ट टू यूनिट छोड़ देनी है बस, उसके बाद की लास्ट की दस यूनिट कंप्लीट यहीं से ही कवर होगी, ठीक है। सब कुछ यहीं से कवर है, केवल थ्योरेटिकल एरिया और I R का एरिया वो अलग से होगा, वो मैं आपको स्पेशल क्लास या यूट्यूब पर ही अलग से सेपरेट उनकी क्लासेस लॉन्च कर दूंगा, उन्हीं ऑप्शनल के नाम से सेपरेट आ जाएंगी। लेकिन ये एरिया भी ऑप्शनल के लिए ही पढ़ा रहा हूं, ये भी ध्यान रखिए। जी एस में तो काम आएगा ही आएगा, सेकंड पेपर में वर्क करेगा ही करेगा, लेकिन ऑप्शनल को ही टारगेट करके पढ़ा रहा हूं मैं, ये ध्यान रखो। तभी बहुत ज्यादा डिटेल में जा रहे हैं, जी एस और ऑप्शनल दोनों कवर हो जाएं, तो इसको रखना है, ठीक है। चलिए, तो आप सबको thank you, best wishes हमारी तरफ से। जरा एक बार रेफरल कोड बताइएगा कि कौन सी रेफरल कोड है। जब भी आप अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन करेंगे तो किस रेफरल कोड से ज्वाइन करेंगे भाई, रेफरल कोड बताइए लिख करके। कोड टू सक्सेस, आपका कोड टू सक्सेस क्या है?
जिससे आपको डिस्काउंट और पर्सनल गाइडेंस दोनों ही मिलेगी मेरे दोस्त। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। L Y live, L Y live code to success, उसको यूज कीजिए और हमेशा आपके साथ हम रहेंगे। टेन परसेंट डिस्काउंट भी रहेगा, प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी आपको, ठीक है। कोई भी किसी भी चीज में कभी भी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। चलिए, तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, जो क्वेश्चंस मैंने क्लास में पूछे उनको बताइएगा। मेंस ओरिएंटेड क्लास जो है वो कल वन पी एम पर होगी। आज की क्लास जो थी वो प्रीलिम्स ओरिएंटेड थी ओनली, कल मेंस ओरिएंटेड रहेगी, ठीक है, क्योंकि Citizenship जो है वो प्री मेंस दोनों में आता है, तो मेंस ओरिएंटेड इश्यूज को एक साथ इकट्ठा कर लिया, करंट से अपडेट करके, वो मैं आपको कल करा दूंगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। लाइक शेयर कमेंट करना है, सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है, और बने रहना है। अनअकैडमी के पर कोर्स ज्वाइन करते टाइम एल वाई लाइव जरूर अप्लाई करना है, ठीक। चलिए, तो आप सबसे मिलते हैं जल्दी अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सबको हमारी तरफ से जय हिंद, जय भारत, let's crack it.